तो आज कुछ नया करने वाले हैं। JNU में आए हैं और यहाँ पे एक व्लॉग बना रहे हैं। आइडिया क्या है JNU का वो समझने की कोशिश करेंगे कुछ लोगों से। ये हमारे मित्र बैठे हैं यहाँ पे, प्रियांक चौहान। प्रियांक जी क्या पढ़ रहे हैं? चित्रलेखा।
चित्रलेखा पढ़ रहे हैं। सबसे पहले तो JNU की पवित्र भूमि पर स्वागत है आपका।
<laughs> तो बताइए क्या है इसमें चित्रलेखा में क्या है इसमें नया क्या है?
देखिए, ये एक उपन्यास है, भगवती चरण वर्मा ने लिखा था, काफ़ी समय हो गया इसको लिखे हुए। इसकी संक्षिप्त में कहानी ये है कि इसमें दो लोग आ, समाज में पाप जानने के लिए समाज में मतलब प्रवृत्त होते हैं। तो आप शायद यहाँ पाप और पुण्य दोनों जानने आज JNU आए हैं, तो आपके लिए काफ़ी रेलिवेंट है। काफ़ी रेलिवेंट है।
और इसमें कुछ इंटरेस्टिंग मैंने ट्वीट भी देखा था आपका इसमें कुछ लिखा हुआ था।
जी। तो इसमें इंटरेस्टिंग सबसे चीज़ ये है कि क्लासिकल इंडिया का जो एक आइडिया है थोड़ा एकदम लोग रिलीजियस तरीके से देखते हैं, तो इसके अंदर वो क्लासिकल इंडिया जो है आपको प्रेजेंट किया जाता है काफ़ी खुल के कि वो खाली मतलब एक रिलीजियस स्पिरिचुअल जगह नहीं थी, उसके अंदर काफ़ी और चीज़ें हो रही थी।
हम्म।
तो इसमें जो मेन, जैसे ये टाइटल इसका चित्रलेखा नाम से है, तो चित्रलेखा इसमें एक नर्तकी है, अपने शहर की सबसे सुंदर नर्तकी, जो किसी एक व्यक्ति से प्यार करती है और इसी उपन्यास के अंदर फिर किसी और से प्यार करने लगती है, फिर अपने ओरिजिनल प्यार पे वापस आ जाती है। तो इसमें मतलब संसार के अंदर की सारी जो मतलब विसंगतियाँ हैं जो भी हैं, तो वो सब इसमें काफ़ी खुल के आ, समझ में आती हैं। और मुझे लगता है क्लासिकल इंडिया को समझने के लिए अच्छे से उसकी जड़ जड़ से ज़्यादा उसकी एक चैतन्य समझ बनाने के लिए ये काफ़ी अच्छा उपन्यास है।
अच्छा। और ये हम अभी गंगा ढाबा पे हैं है ना?
हाँ, गंगा ढाबा है ये।
तो इसका क्या काफ़ी कंट्रोवर्सीज का भी पार्ट रहा है क्या इतिहास है इसका?
JNU की हिस्ट्री में मुझे लगता है गंगा ढाबा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जगह है। आप देख सकते हैं कि यहाँ का आर्किटेक्चर अपने आप में मतलब काफ़ी डेमोक्रेटिक है। ये पूरी जगह मतलब बैठ के बात करने के लिए ही बनी है।
हम्म,
काफ़ी सारे जो उपद्रव वगैरह JNU में हुए हैं उनका जन्म स्थान जन्म स्थान शायद यहीं पे है।
हाँ
और इसका टाइमिंग थोड़ा अजीब सा तो नहीं बोलेंगे, ये अभी देखिए बंद है।
हाँ।
ये दोपहर के तीन से रात के तीन बजे तक, it is suppose to be like that कि उस समय तक चलना चाहिए, बट अभी कोविड की कोविड के कारण ये ग्यारह बजे शायद बारह बजे बंद हो जाता है।
अच्छा।
तो यहाँ पे काफ़ी लोग आते हैं एक्चुअली JNU, मेरे दोस्त वगैरह, उनका मैं टूर यहीं से शुरू करता हूँ JNU का। एक साइकोजोग्राफिकल टूर बोलता हूँ मैं उसको। मैं उनको दिखाता हूँ कि देखिए JNU यहाँ से शुरू होता है, यहीं से मतलब डेमोक्रेटिक जगह को देखिए यहाँ की। और यहाँ पे आप थोड़ा आगे जाएंगे तो आपको दिखेंगे सारे पोस्टर वगैरह काफ़ी पार्टियों के।
हाँ।
और आ, वही है सामने उसके,
क्या है ये कौन सी पार्टी का है?
ये शायद आइसा का होगा सामने जो लगा हुआ है।
सीपीआई है क्या? अच्छा।
सभी पार्टी अपने पोस्टर लगाती हैं यहाँ पे, और उन सब चीज़ों पे मतलब यहाँ पे रात में अगर आते हैं आप तो आपको सब चीज़ों पे बात होती हुई यहाँ पे दिखती।
स्वास्थ्य का भी बना हुआ है।
हाँ, कुछ लोग बोलेंगे नाज़ी चिन्ह है वो, बट वो भारतीय स्वास्तिक है। <laughs> गंगा ढाबा के सामने।
अच्छा। तो प्रियांक भाई बिजनौर से हैं तो आपका यहाँ पे पीएचडी चल रहा है अभी।
जी।
आ, कौन सा स्कूल है?
अ, मैं भी स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ में चाइनीज़ स्टडीज़ में पीएचडी कर रहा हूँ। उसके पहले मैंने मास्टर्स किया है यहीं पे।
क्या कारण कि चाइनीज़ स्टडीज़ को आपने एक टॉपिक के लिए लिया?
एक्चुअली जब मैं मास्टर्स कर रहा था यहाँ पे तो मेरा मास्टर्स था पॉलिटिक्स एंड इंटरनेशनल रिलेशंस में। उसमें जब मैं दो साल पढ़ा उसमें मुझे लगा कि सबसे ज़्यादा एक देश जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, इम्पोर्टेंट ऑलरेडी है और जिसके बारे में हम सबसे कम जानते हैं, वो चीन है। तो चीन के ऊपर भारत के अंदर सामरिक ही नहीं, एक सांस्कृतिक और एक सामाजिक समझ भी होनी चाहिए। उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने उसको चीन को पढ़ना शुरू किया। उसमें इतना इंटरेस्ट आया मुझे फिर कि मैंने सोचा इस पर ही थोड़ा पीएचडी करना चाहिए, स्पेशल टाइम देना चाहिए इसको, स्पेशल एफर्ट लगाना चाहिए।
हम्म। आपका बैकग्राउंड वैसे इंजीनियरिंग का है ना? बिट्स पिलानी से आपने बीटेक किया है तो बिट्स के बाद JNU कैसे?
एक्चुअली बिट्स में मैंने इंजीनियरिंग भी किया है और मास्टर्स भी किया है साइंस में। बट जब मैं वहाँ पे पढ़ रहा था तब मुझे ऐसा लगा कि ये जो प्रश्न हैं, इन प्रश्नों में मेरी इतनी रुचि नहीं है। मतलब इंपॉर्टेंट है प्रश्न अपने आप में, कोई और इन पे काम करेगा, अच्छा काम करेगा हो सकता है, बट वो मैं नहीं होऊँगा। मुझे जिन प्रश्नों से सरोकार है वो मुझे शायद कहीं और मिलेंगे। और उस समय ही मतलब JNU सबसे ज़्यादा चर्चा में आया हुआ था, तो मैंने सोचा चलो JNU ट्राई करते हैं एक बार। तो उस लिए मैंने मतलब JNU का थोड़ा प्रिपेयर करना शुरू किया और फिर JNU में मास्टर्स में हुआ। फिर मैंने यहाँ पे दो साल आनंद लिया। हमारा मतलब का <laughs> मतलब मैं तो यहाँ पे इंटेलेक्चुअल आनंद की बात कर रहा हूँ।
आनंद किस तरीके से? अच्छा।
वैसे एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप मतलब यहाँ पे एपिसोड करने के लिए आपका नॉर्मल फॉर्मेट मैंने देखा है, आप मतलब काइंड ऑफ मुझे लगता है मेरी फेवरेट पॉडकास्ट है यूट्यूब पे, तो आपका नॉर्मल होता है मतलब बातचीत वाला आपका संवाद वाला तरीका है, तो आप यहाँ पे आने का मतलब क्या आइडिया है आपको?
हमने सोचा थोड़ा JNU में कभी से ही था कि जाने लोगों से, क्योंकि बहुत कुछ है JNU में जो दिखता नहीं है। The JNU the good JNU also exist. तो जब भी कोई भी अच्छा काम करता है JNU में तो एक सरप्राइज़ होता है कि ये लोग यहाँ से कैसे अच्छा काम निकल के आ रहा है। तो मुझे लगा कि कोई बहुत सारे लोग होंगे जो अच्छा काम कर रहे होंगे, जिनके विचार लोगों तक जाने चाहिए, क्योंकि जब भी JNU की बात होती है मीडिया में तो सारा कंट्रोवर्सी से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ होता है। तो एक वही परसेप्शन थोड़ा अलग भी निकल के आए, एक अच्छा सा पिक्चर बने जिसमें लोगों को पता चले कि JNU में ये भी होता है। तो उसी उसी के मुहिम में हम ये कर रहे हैं।
तो ये आपके मित्र हैं?
जी।
आइए सर। यहाँ पे ही बैठ जाइए प्रियंक भाई आप भी आ जाओ। आपका नाम?
मेरा नाम हर्षित राज चौधरी हुआ। मैं यहाँ पे M A politics and international relation में फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट हूँ।
अच्छा आप कहाँ से बिलोंग करते हैं?
मैं दरभंगा से आता हूँ, Bihar, दरभंगा Bihar से।
दरभंगा। इतनी दूर से आप JNU में पढ़ने आए हैं क्या कारण?
नहीं एक्चुअली ये प्रोसेस ऐसा नहीं रहा कि मैं डायरेक्ट दरभंगा से यहाँ पे पहुँच गया।
जी।
मैंने बीच बीच में एक स्टेप और तय किया, वो है मेरा बैचलर्स जो रहा है वो बी एच यू से रहा है।
अच्छा।
तो फिर मैं पहले बी एच यू आया, तो फिर ये तो पहले से ही पता था कि सोशल साइंस पढ़ना, क्योंकि मैं एलेवेंथ में ह्यूमैनिटीज़ में आ गया था। तो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है, लेकिन जैसे ही आप जैसे ही आप ह्यूमैनिटीज लेते हैं एलेवेंथ में, तो आप ये सोचते हैं कि जैसे कि अगर कोई साइंस लेता है तो वो सोचता है कि इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट में जाए, आई में जाए, आई में जाए।
हम्म।
वैसे ही अगर आप ह्यूमैनिटीज लेते हैं तो आप भी सोचते हैं कि इंडिया के टॉप इंस्टीट्यूट में जाए। तो आप जब सर्च रिसर्च करना शुरू करते हैं कि कौन सा इंडिया का टॉप इंस्टीट्यूट है, कहाँ के लोग इंटेलेक्चुअल एरेना में सोशल साइंस में हैं, अगर आप बेसिकली एन सी आर टीज़ की बुक भी उठाएँ तो उस पर भी जो एडवाइज़र वेडवाइज़र ज़्यादातर लोग थे वो भी JNU के थे, या प्रोमिनेंट सोशल साइंस के ऑथर्स की बात करें तो फिर आप ऑब्वियसली समझ जाते हैं यही है इंडिया का सबसे टॉप इंस्टीट्यूट। तो फिर आपको वहाँ पे आ, तो फिर मेरा वो एकदम आपका वो ड्रीम सा बन जाता है।
हम्म।
लेकिन चूँकि यहाँ पे बैचलर्स है नहीं, तो मैं बैच है बैचलर्स लैंग्वेज में, बट लैंग्वेज में मेरा कुछ खास इंटरेस्ट था नहीं, तो फिर मैं बैचलर्स मेरा इकोनॉमिक्स में बी एच यू से हुआ और फिर बी एच यू के बाद मैं यहाँ पे बी एच यू मेरा एक वैसे इकोनॉमिक्स से हुआ है। तो फिर मैं इकोनॉमिक्स के बाद ये सोच रहा था, मेरा ये नहीं था कि मुझे प्योर इकोनॉमिक्स में काम कर रहा है, मेरा कुछ ऐसा था कि मे बी इकोनॉमिक्स एक जो इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स कैसे काम करता है उसको इंटरनेशनल रिलेशन से जोड़ के कैसे देखा जाए वर्ल्ड में, क्योंकि अभी भी जैसे ही आप देख रहे हैं कि यूक्रेन में जब क्राइसिस हुई है, उस क्राइसिस के साथ साथ पूरी दुनिया में एक इकोनॉमिक रिसेशन भी आने की संभावना है, तो दोनों चीज़ों को अलग नहीं किया जा सकता है। तो इस इंटरेस्ट के कारण मैं JNU में इंटरनेशनल रिलेशन में आया।
तो आपका JNU का आइडिया क्या है? क्योंकि आप अभी फ़र्स्ट ईयर में हो और स्कूल ऑफ़ इंटरनेशनल स्टडीज़ में पढ़ रहे हो तो JNU का एक तो ये है कि ये बेस्ट इंस्टीट्यूट है उस सेंस में सोशल साइंसेस में तो ये एक आपका आइडिया था लेकिन एक अलग जो विचार है JNU का क्या उसने भी आपको अट्रैक्ट किया?
हम्म। हम्म। देखिए
क्योंकि मैं ये क्वेश्चन इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि 2015 के बाद अभी बहुत समय बीत गया है जब ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी और हर साल होती रहती है किसी न किसी मुद्दे पर तो क्या वो एक आपके पेरेंट्स में या आप में क्या वो एक कहीं था कि ऐसा कुछ इस चीज़ों में ना फंस जाएँ कहीं पढ़ेंगे या इन सब में होगा?
हम्म हम्म।
माता पिता का तो रहता ही है कि बच्चा जाके पढ़े वहाँ पे।
देखिए एक चीज़ तो मतलब हमको लग रहा है क्योंकि आ, मेरा मेरे साथ एक सी मतलब एक बोल सकते हैं कि एक सेरेंडिपिटी हुआ लाइफ में कि जब मैं दरभंगा में रहता था मैं एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए, तो एक JNU से ही मेरे एक मेंटर बोल सकते हैं उनको पढ़े, वो 1994 में JNU से पढ़े हैं।
हम्म।
उस समय में जब कंट्रोवर्सीज हो रही थी तो वो दरभंगा में ही थे उस समय में। और जैसे जैसे चीज़ कंट्रोवर्सीज़ के बारे में बोले जा रहे हैं वो उसके विपरीत बिल्कुल अलग थे। जैसे कि बोला जा रहा था कि JNU लेफ़्ट के गढ़ हैं, वो बिल्कुल लिबरल हुआ करते थे। बोला जा रहा था कि JNU में हमेशा बेसिकली सोशलिस्टिक इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को किया जाता है, तो मैं उनके साथ तब बैठा था, वो बिल्कुल सोशलिस्टिक इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को, वो न्यू लिबरलिज्म के सपोर्टर थे। और वो बोल रहे थे कि मैं 1991 में भी जब गंगा ढाबा ढाबा पे था तो मैं उसको डिफेंस कर रहा था न्यू लिबरलिज्म को। तो वो इस बात से हमको इतना तो पता चल जा रहा था कि JNU एक प्रकार का स्पेस आपको देता है।
हम्म।
और चूँकि वो जिनके साथ जिनके साथ मेरा बातचीत होता था वो रिस्पेक्टेड थे, तो मेरे फैमिली तक मैं उनको बोला कि देखिए ये है, आप इनसे बात करके देखिए, आपके पास कुछ ऐसा बिल्कुल नहीं लगेगा जो JNU के बारे में परसेप्शन आया। और मेरे फैमिली बिल्कुल कन्विंस थी। बस इशू ये आया कि मेरे गांव के लोग कुछ, जैसे कि मेरा एक दोस्त बोला कि सब कुछ तो ठीक है JNU के बारे में, लेकिन JNU में एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ होता है। तो मैंने उससे पूछा कि तुम तुम हमको जानते हो, हम्म, तुमको लगता है कि मैं क्या मैं एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में संलग्न होऊंगा? तो बोला वो तो नहीं होगा, तुम्हारा तो हमेशा से तुम चाहते हो कि इस देश के लिए हम कुछ करें। तो मैं बोला कि ट्रस्ट करो हमको। और दुनिया के हर एक यूनिवर्सिटी में कुछ न कुछ रेडिकलिज्म की चीज़ आए हैं, अगर आप यूनिवर्सिटीज़ की हिस्ट्री पढ़े हैं। और एक पॉइंट है कि कभी कभी क्या होता है ना कि आप जब students में रहते हैं, आपके अंदर एक आइडियलिज्म होता है, तो आप इन सब चीज़ों में आपका थोड़ा सा इंटरेस्ट जग जाता है। तो ये है, लेकिन मैं उनको अल्टीमेटली कन्विंस कर पाया। और एक है लोगों के बीच में भी इमेज की, JNU है नंबर वन इंडिया का, ऐसा नहीं है। आप अगर उनको समझाएं और उनके जो उनके विचार है उसको अगर काउंटर कीजिए तो समझ में आ जाता है। और उसका आप रिसेंट एग्जाम्पल है, क्योंकि मैं इस बार जब मैं गाँव जाऊँगा तो हमको उनको समझाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि अभी दो बड़ी न्यूज़ आई है, एक बुकर प्राइज आया है हिंदी में, हिंदी के जो किसी फर्स्ट नॉवेल को मिला वो भी JNU के एलुमनाई हैं, एलुमनस हैं। और अभी जो कान फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड मिले वो भी JNU के एलुमनस।
तो ये तारीफ़ कुछ ज़्यादा ही होगी कुछ थोड़ा नॉर्मल करें उसको। <laughs> एक आधा कुछ क्रिटिसिज्म जो अभी भी परसिस्टेंट है। मतलब बहुत नेगेटिव बातें होती है इसलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे उसके बारे में पॉजिटिव बात आज ज़्यादा करेंगे। लेकिन फिर भी कोई ऐसी बात है जो खलती है?
JNU के बारे में नेगेटिव कुछ कहें तो ये कह सकते हैं, एक्चुअली ये थोड़ी न्यूट्रल बात ही हो जाएगी कि इंडिया का जो हायर एजुकेशन लैंडस्केप है उसमें अगर JNU की बात करें तो उसका शायद decline में है अभी। ये यूनिवर्सिटी मतलब इस समय राइज़ में तो नहीं है और अपना वो जो एकेडमिक स्टैंडर्ड बहुत ज़्यादा हाई इसका हुआ करता था उससे थोड़ा decline में ही है। बट आई थिंक वो मोस्टली इंडिया का जो थोड़ा मतलब एजुकेशन लैंडस्केप है और सोशल साइंस का स्पेशली उसके ही कारण से है कि यूनिवर्सिटी इज़ नॉट मतलब अप टू दी मार्क। अब देखिए जैसे मैं स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ से आता हूँ तो उसका जो गोल्डन पीरियड है वो मुझे लगता नहीं कि अभी चल रहा होगा। उसका जो गोल्डन पीरियड था वो कुछ समय पहले था। मुझे लगता है वो यहाँ पे काफ़ी चीज़ों के साथ है कि उनका जो मतलब गोल्डन एज था हर एक सब्जेक्ट की एक्सपर्टीज़ का, स्टडी का, वो शायद कभी भूतकाल में है, वर्तमान में नहीं है। बट मुझे काफ़ी ज़्यादा आशा है कि जो यहाँ पे अभी बैच हैं, जो अभी मतलब पढ़ रहे हैं यहाँ पे, वो शायद यहाँ पे वापस आएंगे तो चीज़ें सुधरेंगी, ऐसा मुझे लगता है।
प्रियांक भाई आप तो ऐसे बात कर रहे हो जैसे भारत की बात कर रहे हो कि सब कुछ पास्ट में है <laughs> करंट अभी इतना अच्छा नहीं है लेकिन भविष्य में कुछ हो सकता है।
एक्चुअली मुझे ये दोनों चीज़ जुड़ी हुई ही लगती हैं। जैसे एक हायर एजुकेशन का मामला है, हायर एजुकेशन का सब्जेक्ट जो है एक्चुअली समाज से अलग तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि शिक्षा जो है वो समाज की ही अंदरूनी एक बात है। तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे ये दिखती है, जैसे यहाँ पे कोई मान लीजिए कोई पीएचडी कर रहा है, तो पीएचडी का वैल्यू क्या है, ये समाज में सीधा सीधा इसकी कोई कल्चरल सिग्निफिकेशन नहीं है। मतलब ऐसा कोई सीधा सीधा ट्रांसलेट नहीं किया जा सकता समाज में कि कोई पीएचडी अगर यहाँ पे कर रहा है तो उसकी वैल्यू क्या है।
हम्म,
ये मुझे लगता है अभी तक यहाँ पे लोग नहीं बना पाए हैं, अपनी बात ठीक से समाज को समझा नहीं पाए हैं, तो उस वजह से शायद समाज को थोड़ा सा मतलब परेशानी होती है। एक अदराइजेशन वाली बात भी है और एक एलियनेशन वाली बात भी है कि ठीक है यहाँ पे कुछ काम हो रहा है बट उसका सीधा सरोकार क्या है समाज से।
हम्म।
ये संवाद मुझे लगता है थोड़ा अलग है। ये अभी आप एंटर किए होंगे JNU तो आपने देखा होगा कि जैसे ही आप एंटर होते हैं तो थोड़ा एकदम अलग हो जाता है। तो बाहर की दुनिया और अंदर की दुनिया इतनी अलग क्यों है? यहाँ पे मान लीजिए अंदर ढपली बज रही है तो यहाँ पे काफ़ी मतलब उसका म्यूज़िक टाइप का माना जाएगा, उसके अराउंड लोग थोड़ा मतलब मोबिलाइज होंगे, बट बाहर कोई ढपली बजाएगा तो लोग उसको मतलब बेवकूफ़ समझेंगे। <laughs> तो इस तरीके से मतलब मेमेटिक्स के मामले में भी आ, अंदर की और बाहर की दुनिया में काफ़ी अंतर है। मुझे लगता है इसको थोड़ा मतलब ब्रिज बना के पाटना पड़ेगा, तभी जाके मतलब इंडिया में हायर एजुकेशन थोड़ा सफल हो पाएगा।
आप एग्री करते हैं?
हाँ, इनका तो एक पॉइंट और उसमें थोड़ा सा मैं ऐड करना चाहता हूँ, उसके पीछे में रीज़न रहा है। जैसे कि मैं अभी आपसे बात कर रहा था JNU का, मेरा ये पहले JNU से पहले आने का क्या आइडिया था, अब मैं JNU में आया हूँ उसके बाद मेरे क्या विचार हैं।
हम्म,
एक चीज़ तो आप जैसे ही मेरे जैसे लोग, जैसे कि मैं जिस कोर्स में हूँ उसके फर्स्ट सेमेस्टर में आप जाएंगे तो कुछ चीज़ आपको क्लियरली पता चल जाएगा। जैसे हम लोग ने पांच कोर्सेज चूज़ किए थे फर्स्ट सेमेस्टर में, तो उसमें से सिर्फ दो ही टीचर थे जो एक तो स्टैंडर्ड भी था उनका, इंटर लेवल भी ऐसा था, वो पढ़ाते भी अच्छा थे। बाकी दो तीन टीचर बिल्कुल अच्छे नहीं थे। उसके पीछे ये रीज़न है कि कि फैकल्टी कमज़ोर होती जा रही। कोई भी इंस्टीट्यूशन जो बनती है उसका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट वो होता है कि फैकल्टी और students वहाँ के कैसे हैं। और मे बी फैकल्टी के decline में कुछ यहाँ पे आप तो जानते हैं कि इंडिया में हमेशा एकेडमिक पॉलिटिक्स रही है और जिसको बोलते हैं कि एकेडमिक ब्रीडिंग ब्रीदिंग, जैसे कि आप जिस यूनिवर्सिटी से पीएचडी किए हैं वहीं पर प्रोफेसर बन जाते हैं, आपके प्रोफेसर फेवर करते हैं। तो ये सब चीज़ तो यहाँ पर भी है, इससे कोई डिसएग्रीमेंट नहीं हो सकता। और इट्स मतलब एकेडमिकली आप जैसा आ, समझेंगे, मैं वो मेरा बाहर का आइडिया था। यहाँ पे आने के बाद इतना भी नहीं लगता है कि क्लास मतलब चीज़ें उतना रिगोरस है। और एक चीज़ मैं एक्चुअली और मैं बता भी नहीं सकता क्योंकि हम लोग जब से आए तब से सब सारी चीज़ें ऑनलाइन ही चल रही है। अभी हम लोग कैंपस में आ गए हैं बट क्लासेज ऑनलाइन ही चल रही है।
हम्म, हम्म।
तो एक रियल जो इंटरेक्शन होता है students के बीच में, उतना उसको डिटेल में बताना भी थोड़ा सा मुश्किल है मेरे लिए।
कोविड बैच यहाँ पे भीड़ बहुत कम है। क्या कारण है? आज संडे तो है बट क्या ये उठने का टाइम नहीं है क्या JNU वालों के लिए?
एक्चुअली यहाँ पे मुझे लगता है हाईएस्ट एक्टिविटी का टाइम होता है शाम के समय। एक तो यहाँ पे गर्मी भी है और हाँ लोग थोड़ा देर से उठते हैं। इन सब कारणों से मुझे लगता है यहाँ पे रात ज़्यादा रंगीन होती है, <laughs> दिन में थोड़ा रंग कम रहता है।
तो अभी और लोगों से बात करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा?
आ, अभी तो आप मतलब लिटरली उसके एंट्रेंस पे बैठे हैं JNU के। आप थोड़ा सा अंदर जाएँगे तो थोड़ा अंदर जाके एकेडमिक एरिया शुरू होता है, हॉस्टल एरिया सब अंदर है। मुझे लगता है वहाँ पे इंटरेस्टिंग लोग मिलेंगे।
चलिए तो थोड़ी देर में पहुँचते हैं वहाँ पे और कोई मिलेगा तो बात करेंगे। तो ये कौन सा एरिया है प्रियांक भाई?
ये केसी है, यहाँ का मेन मार्केट है। बच्चे सब यहीं से अपना सामान खरीदते हैं। सामने फलों की दुकान है।
अच्छा।
यहाँ सामने ख्याति जी बैठी हुई हैं, इनसे बात की जा सकती है।
ये क्या कर रहे हैं?
ये यहाँ पे मेरे साथ ही मास्टर की पढ़ाई की थी, उसके बाद पीएचडी की छात्रा हैं, American Studies में अभी पीएचडी कर रही हैं।
आगे आ जाओ। सॉरी। यहाँ पे ये क्या ऐसे रॉक्स पूरे JNU में है।
ये एक्चुअली अरावली की पहाड़ी है। ये सब अरावली की चट्टानें हैं। जहाँ जहाँ रैंडम पत्थर दिख रहा है वो सब अरावली चट्टान है।
एक वो बड़ी सी चट्टान भी है ना जहाँ पे लोग मनोरंजन करते हैं रात में।
वो पार्थ सारथी रॉक्स है वो। मुझे लगता है अरावली का शायद वो लास्ट पॉइंट है शायद दिल्ली में, हाईएस्ट पॉइंट।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा। तो आपका नाम ख्याति है?
जी।
अच्छा चलिए बैठ जाइए कोई नहीं आराम से बैठते हैं बात। हाँ ख्याति जी आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं?
अ, मैं अपना पीएचडी कर रही हूँ अभी American Studies से।
जी। तो इसमें क्या होता है कौन से स्कूल है ये American Studies?
ये स्कूल ऑफ इंटरनेशनल स्टडीज़ है, उसके अंडर एक सेंटर है जिसका नाम है centre for United States studies, तो मैं उसमें पीएचडी कर रही हूँ।
तो उसमें कितने students होंगे?
अभी तो उसमें आठ एडमिशन हुए हैं और कुछ पहले एमफिल वाले students थे, तो लगभग पंद्रह students.
पंद्रह। अच्छा तो आप कहाँ से हैं वैसे?
मैं दिल्ली से ही हूँ।
दिल्ली से हैं। तो JNU का जो आने का यहाँ पे एडमिशन लेने का आपका क्या तात्पर्य था? क्यों आपने यहाँ पे ही चुना JNU को ही?
जब मैं ड्यू में थी तो एक वहाँ पे लहर होती है JNU की कि अगर अब आपको लाइफ में आगे बढ़ना है, कुछ करना है, तो नेक्स्ट स्टेप या जो आपको अब करना है वो JNU होना चाहिए या आपको देखना चाहिए कि आप अपनी पढ़ाई कहाँ बेस्ट कर सकते हैं।
या सरकारी नौकरी?
या तो JNU <laughs> इसलिए लोगों को सबको लगता था कि JNU एक अच्छी जगह है अपना पढ़ाई लिखाई को आगे ले जाने के लिए, तो मैंने भी सोचा कि अब JNU ही डेस्टिनेशन है, तो बस मेहनत की और आ गए।
हम्म। तो इसमें American Studies में कोई स्पेसिफिक टॉपिक है जिस पे आप काम कर रहे हैं?
हाँ, मैं वहाँ के नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी चैलेंजेस के बारे में पढ़ रही हूँ, उसको डील कर रही हूँ और कैसे नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी चैलेंजेस धीरे धीरे एक ऑल्टरनेटिव है हमारे ट्रेडिशनल डिस्कोर्स का, उसके बारे में।
अच्छा तो नॉन ट्रेडिशनल जैसे?
जैसे आपका साइबर सिक्योरिटी, वॉरफेयर और आप यस ये इनको जैसे water challenges, environmental challenges, pollution, तो जिनको हम ट्रेडिशनली सोचते नहीं थे कि इससे हमारी ह्यूमन लाइफ पे अफेक्ट हो सकता है, बट अब ये न्यू चैलेंजेस है हमारी सिक्योरिटी के लिए, तो इसको स्टडी करना है।
नए जो चैलेंजेस हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपका जो JNU का आइडिया है वो मैं जानना चाहता हूँ कि आप ठीक है डीयू में थे एक एक्सीलेंस का माना जाता है सेंटर वहाँ पे एटलीस्ट सोशल साइंसेज में। तो एक नेचुरल बात है कि आप JNU में और दिल्ली में भी हैं आप भी दिल्ली से हैं तो समझ में आता है कि JNU क्यों चुना। लेकिन आपका आइडिया क्या है JNU का? क्योंकि काफ़ी कंट्रोवर्सीज भी होती रहती हैं। तो उस तरीके से घर वालों ने भी कहा होगा कि अरे कहाँ जाओगे JNU में? शायद कहा होगा मुझे नहीं पता। <laughs> तो वो आपके मन में भी रहा होगा कि कहीं वहाँ जाएँ और पढ़ाई ऐसे ना हो। तो क्या ऐसा है जो बाहर से दिखता है?
जो बाहर से दिखता है वो हमेशा I guess सच नहीं होता। JNU को बहुत कभी कभार बुरी लाइट में दिखाया जाता है कि यहाँ सब कुछ खराब ही हो रहा है या बहुत एंटी नेशनल एलिमेंट्स हैं या लोग पढ़ नहीं रहे हैं, सिर्फ नारे लगा रहे हैं। ऐसा नहीं होता। JNU में आ, आज भी लोग पढ़ रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं। सिक्सटी परसेंट ब्यूरोक्रेसी अगर JNU दे रहा है तो इसका मतलब बच्चे अपनी मेहनत कर रहे हैं।
हाँ यूपीएससी की तैयारी काफ़ी चल रही है यहाँ पे।
हाँ, कह सकते हैं, बट अच्छा काम कर रहे हैं तो ठीक है, उस चीज़ को हम लोग अलाउ कर सकते हैं।
जी जी।
बट इसलिए मुझे लगता है कि JNU का जो बाहर का आइडिया है वो बहुत बुरा है। लोग समझते हैं कि ये लोग कुछ कर नहीं रहे हैं, पैसा बर्बाद कर रहे हैं या ये देश विरोधी लोग हैं। बट उन्हें मैं सब ऐसे सब लोगों को JNU आना चाहिए, एक बार देखना चाहिए, समझना चाहिए कि एक्चुअल में जो JNU की लाइफ है वो क्या है। बच्चा मेहनत कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, उठता है, लाइब्रेरी में सीट के लिए स्ट्रगल कर रहा है, पढ़ना चाहता है और वो अपनी लाइफ को और अपने देश की लाइफ को अच्छा बनाना चाहता है। इस मोटो के साथ वो लोग यहाँ पे आते हैं।
हम्म, तो क्या जब ये इस तरीके की घटनाएँ होती हैं जब तीन तीन महीने तक जैसे पिछले साल या 2019 में था शायद जब क्लासेस नहीं चली थी और वो वो उससे कोविड से पहले था फिर कोविड की वजह से भी ऐसा तो डिसरप्शन ऐसे होता है तो जो आम लोग हैं जो यहाँ पे सिर्फ पढ़ने के लिए आए हैं उनका डिस्टरबेंस तो होता होगा उनको लगता होगा कि बिना बात में टाइम वेस्ट हो रहा है इन सब चीज़ों में।
हाँ जी। हाँ, ये बात तो है कि जैसे-जैसे कुछ-कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे जैसे क्लासेस ब्रेक हो रही है, बट इस मामले में हमारे students और फैकल्टी इस चीज़ के लिए काफ़ी हेल्पफुल है कि अगर क्लासेस क्लासरूम में ऑफलाइन मोड में नहीं हो रही हैं या रेगुलर मोड में नहीं हो रही हैं। फॉर एग्जांपल जब आपने बोला तीन महीने का वो जो था लॉकडाउन हम लोगों को खुद का इम्पोज था फ़ी हाइक की वजह से, तब हम लोग कोशिश कर रहे थे क्लासरूम के बाहर क्लासेस हों, तो बहुत सी क्लासेस हमने ऐसे ही ओपन में बैठ के ली कि जो करिकुलम है वो चलता रहे, ऐसा ना हो कि उसके चक्कर में वो जो नारेबाजी धरने हैं या जो प्रोटेस्ट है उसके चक्कर में हमारा जो एक्चुअल मोटिव है पढ़ाई लिखाई का वो पूरी तरह से रुक जाए। कुछ अफेक्ट तो उस पर होगा नो डाउट, क्योंकि सब कुछ इतना प्रॉपर नहीं चल सकता, बट अपनी तरफ से अपने एंड से सबने कोशिश करी कि वो चलता रहे चलता रहे, एंड then suddenly lockdown पूरे देश में ही लग गया। तो वो एक बहुत बड़ा वो था कि हम लोगों को एकदम से ब्रेक मिल गया कि एकदम से अब हम क्या करें क्या ना करें। वो थोड़ा था ड्रॉबैक कि एकदम से स्टडीज़ का ग्लिच आया जहाँ पे।
अच्छा तो वैसे चल रही थी जो अच्छे बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं वो टीचर्स के साथ मिलके पढ़ रहे थे।
जी, वो तो पढ़ेंगे। जी, वो तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि आप सारी क्लास को एक साथ कन्विंस कर लो कि मत पढ़ो। जिनको पढ़ना है वो कुछ भी हो जाए वो पढ़ेंगे ही। और बहुत से लोग ये भी है कि वो प्रोटेस्ट में जा रहे हैं तब भी पढ़ना चाहते हैं। तो वो बैलेंस करना, वो बैलेंस अप्रोच आपको JNU में आके धीरे धीरे सीखने को मिल जाएगी।
<laughs> और क्या बैलेंस्ड है यहाँ पे?
सब कुछ ही बैलेंस्ड है, लाइफ बैलेंस्ड है, कुछ भी एक्सट्रीम होने से पहले ही उसको वापस स्तर पे ला दिया जाता है।
आप एक वुमेन भी हैं तो उस तरीके से अगर आपको देखा जाए किस तरीके से डी डी से या और यूनिवर्सिटीज़ से बेहतर है या ख़राब है JNU की स्थिति फॉर वुमेन students?
Women students के लिए मैं बोलूँगी JNU बहुत ज़्यादा ओपन स्पेस है, सिक्योर स्पेस है और ज़्यादा एम्पावरिंग स्पेस है। बिकॉज़ ड्यू एक तो क्लोज कैंपस नहीं है, तो वहाँ पे after end of the day आपको अपने पीजी वापस जाना है, हॉस्टल सबको वहाँ मिलता नहीं है और वो जो सिक्योरिटी होती है, sense of security within Delhi, वो नहीं मिल पाती है। लेकिन दिल्ली में अगर कोई विमेन के लिए सबसे स्पेस जगह है वो JNU है। यहाँ पे आप समझती हो कि सब आप ही के क्लासमेट्स हैं, आप ही के कैंपस वाले लोग हैं, तो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी है, इंस्टीट्यूशन है ऐसा एस्टैब्लिश कि सिक्योरिटी आपको फील होती है और आपको पता है कि अगर आप कुछ बोलेंगे तो आपकी बात सुनी जाएगी। ऐसा नहीं है कि आपको लोग हटा देंगे, नहीं आपको आप इरेलीवेंट हो। तो वो एक स्पेस और सेंस ऑफ सिक्योरिटी, एम्पावरमेंट वो विमेन में JNU इंस्टिल करता है।
आपकी आइडियोलॉजी थोड़ी बाहर निकल के नहीं आ रही है। तो यहाँ पे लेफ़्ट और राइट का काफ़ी गेम चलता रहता है। तो आप लोग क्या देखते हैं जो आपके दोस्त हैं क्या वो लेफ़्ट लेनिंग ज़्यादा रहते हैं या राइट के या थोड़ा बैलेंस ही है?
मुझे नहीं लगता कि कोई इतना एक्सट्रीम लाइट राइट या लेफ्ट जाता है अनलेस उसे इलेक्शन लड़ना हो। बहुत सिंपल शब्दों में कि जब तक किसी को इलेक्शन नहीं लड़ना है या उसको पता है कि आग, आगे मुझे पॉलिटिकली ही अपना करियर बनाना है, तब तक सब लोग सोचते हैं कि ठीक है अगर हम उस चीज़ से रिलेट भी करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप राइट के आइडियोलॉजी से रिलेट करते हैं तो वो उस चीज़ को लार्जर गोल पे सपोर्ट करेंगे कि हाँ ये चीज़ सही है, वोकल होंगे उस चीज़ के लिए।
हम्म
बट ऐसा नहीं है कि अब वो लड़ने मरने को तैयार हैं इस चीज़ के लिए या लेफ्ट वाले भी। फॉर जब तक उनको लगता है कि इस चीज़ में मेरा आगे पॉलिटिकल करियर है या यही मेरी लाइफ है तो तो वो उसको जी जान दे सकते हैं।
हम्म
बट अगर एक पॉइंट पे आके उन्हें लगता है कि ठीक है at the end of the day मुझे अपनी लाइफ सिक्योर करनी है, मुझे अपना करियर बनाना है, तो वो उस चीज़ को बस वोकल हो सकते हैं कि ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है, मैं लेफ्ट वालों से अग्री नहीं कर रहा या राइट वालों से। बट जब दिन ख़त्म होता है सबको पता है कि अब लाइफ में आगे क्या करना है, तो वो उस चीज़ पे जुड़ जाते हैं।
हम्म। तो ये प्रियांक भाई यहाँ से आपका एस आई एस कितना दूर होगा?
एस आई एस होगा यहाँ से एक किलोमीटर के आसपास होगा।
हम्म।
रास्ते में काफ़ी एकेडमिक एरिया है, हॉस्टल एरिया है,
चल चलना काफ़ी पड़ता है इधर।
चलना पड़ता है। ये चलने के लिए माकूल जगह है, <laughs> आदमी चलता ही रहता है यहाँ पे। इनफैक्ट आई थिंक यहाँ पे जैसे और यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा होता है कोई सेंट्रल लैंडमार्क होता है, यहाँ पे सेंट्रल लैंडमार्क नहीं है।
हम्म।
यहाँ पे मतलब आदमी एक जगह से दूसरी जगह जाएगा फिर आता रहता है। काफ़ी मतलब चक्र है यहाँ पे चलने का।
कोई नहीं नहीं कांग्रेस तो इरेलीवेंट शायद हो गई है यहाँ पे तो।
कांग्रेस।
आ, लेकिन एक दलित इश्यूज भी हैं जो ना लेफ़्ट में आता है जैसे ना राइट में। तो उसमें वहाँ पे क्या सीन है? जैसे बाप्स वगैरह है यहाँ पे अभी बन रहा है।
हाँ JNU में एक नई पार्टी उभरी बापसा जिसका नाम वो जो दलित ओरिएंटेड पार्टी है और उसका बहुत रेलिवेंस बढ़ा है क्योंकि पहले ऐसे बहुत से लोग होते थे जैसे फॉर एग्जांपल राइट वाले हैं वो एक ही चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं या लेफ्टिस्ट है उनका एक टिपिकल आइडियोलॉजी है जिसको वो आगे ले जाना चाहते हैं।
हम्म।
तो ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स थे जो इन दोनों में कहीं फिक्स नहीं हो रहे थे या फिट नहीं हो रहे थे। उन्हें लगता था कि ये हमारी वॉइसेस को सही से आगे नहीं ले जा रहे हैं या जो हमारा जेन्युइन कंसर्न है वो यहाँ नहीं आ रहा है। तो एक ऑल्टरनेटिव सामने आया बापसा जैसे आपने बोला तो दलित हो या माइनॉरिटीज़ हो ऐसी पार्टी ऐसे लोगों को आगे लाने के लिए वो पार्टी बनी। और पिछले कुछ सालों में उस पार्टी ने काफ़ी अच्छा किया है, उनको काफ़ी अच्छा वोट मिल रहा है, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है। तो धीरे धीरे विद इन JNU भी जो ये गढ़ थे, राइट हो या लेफ़्ट हो, ये ब्रेक होते जा रहे हैं और नए नए ऑल्टरनेटिव बाहर आ रहे हैं नए नए लोग सामने आ रहे हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो अब किसी पार्टी से ही संबंध नहीं रखना चाहते, तो वो सिर्फ इस टाइटल के नीचे अपना बोल देते हैं कि we are concern student of JNU.
अच्छा।
तो अगर वो कुछ भी पर्चा निकाल रहे हैं तो आप उसमें देखेंगे नीचे कंसर्न स्टूडेंट ऑफ JNU. ना वो चाहते हैं कि हम इस पार्टी से बिलोंग करें ना उस पार्टी से, बट वो JNU से बिलोंग करते हैं। तो वो JNU वाली आइडेंटिटी को अब लोग आगे लाना चाहते हैं, ना कि पार्टी आइडेंटिटी को।
वैसे ये JNU में मैंने देखा है प्रियंक भाई कि जो लैंग्वेज का है ना बहुत अच्छा यूज़ करते हैं। जैसे पीएफआई है ना तो वो पीपल्स फ्रंट ऑफ इंडिया मतलब वो है सिमी का ही एक दूसरा रूप लेकिन अच्छी लैंग्वेज में उसको दिखाते हैं है ना? तो वो ये क्या किक गेम है?
ये एक्चुअली सोशल साइंस को जो अच्छे समझता है, उसमें अच्छे से इमर्स किया हुआ है, वही ये कर सकता है। इंजीनियर आदमी ये समझ नहीं पाता।
हाँ क्योंकि क्योंकि हिंदू ऑर्गेनाइजेशन में तो हिंदू होता ही है है ना? जो ओपनली हिंदू होगी लेकिन ये जो लेफ़्ट वाले हैं वो इनको पीपल्स डेमोक्रेटिक और ये सब डाल देते हैं उसमें।
Fancy words.
वही भारत का हिंदू एक्चुअली सोशल साइंस अच्छे से पढ़ नहीं रहा है अभी। <laughs> यही दिक्कत है। सोशल साइंस में अच्छे से इमर्शन होगा तो पता चलेगा कि जो कंसेप्ट्स होते हैं, वर्ड्स होते हैं, उनका कोई फिक्स्ड मीनिंग नहीं है। उनका मतलब एक कंस्ट्रक्टेड मीनिंग होता है, जो जो एक्टर्स उनको यूज़ कर रहे हैं वही बनाते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि जो भी इसमें पारंगत है सोशल साइंस में, वो वर्ड्स के अंदर जो उनकी डेप्थ है वो खोजते हैं और उनको नया मीनिंग देने का भी प्रयास करते हैं।
तो यहाँ से अ, कौन सा ढाबा नज़दीक है सबसे?
यहाँ से हम चलते हैं पेरियार चलते हैं।
पेरियार चलेंगे वहाँ पे कौन मिलेगा हमको?
पेरियार हमें दो चार मतलब एस I S के भी हैं और शायद सोशल साइंस के लोग भी मिलेंगे।
चलिए वहाँ पे चलते हैं। ख्याति जी बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you.
आप पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए।
थैंक यू, आपसे भी बात करके अच्छा लगा। आते रहिए JNU में भी आपका भी थोड़ा और एनलाइटनमेंट हो जाए।
हाँ हमारा आइडिया यही था कि थोड़ा जो JNU में अच्छा काम हो रहा है उसको दिखाएँ थोड़े अच्छे लोग हैं उनसे बात करें।
थोड़े नहीं, बहुत ज़्यादा है। अपना आइडिया बदली तभी मैंने कहा JNU आते रहिए, आपका आइडिया बदलेगा।
बहुत अच्छे हैं। हाँ तो थोड़ा थोड़ा बदला है तो बदलेगा साथ में और लोगों का भी बदले यही चाहते हैं।
आगे मिलते चलेगा।
Thank you so much.
Thank you.
प्रियंक भाई ने हमको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ये conspiracy theory का पेपर दिया है। क्या है प्रियंक भाई इसमें अंग्रेज़ों के ज़माने का जेलर, वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन का रिश्तेदारी का सिद्धांत, रिश्तेदारी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और गांधी से लेकर मोदी तक की दलाली। क्या है ये?
ये एक्चुअली एक JNU के अराउंड एक ये पेट conspiracy theory है किसी की। काफ़ी इंटरेस्टिंग है मतलब इसमें जो है ये सब कुछ कवर कर लेते हैं मतलब पूरा ब्रह्मांड कवर हो जाता है इसमें। और देखिए सबसे ऊपर यूट्यूब लिंक दी हुई है तो उसका मतलब है ये आपके कॉम्पिटिटर है। <laughs> इसमें एक्चुअली ये है कि मुझे नहीं पता कि इसका मतलब बेसिक आइडिया क्या है। एक कोई पर्सनल किसी व्यक्ति का ग्रीवेंस है जिसको उसने पूरे मतलब संसार में फैला दिया है। तो आपको मैं थोड़ा सैंपल दिखाता हूँ। ये वैसे इसका थर्ड वर्जन है मतलब this is like the third edition of this conspiracy theory.
इसमें क्या है ये मिस्टर इंडिया वगैरह कुछ अनिल कपूर भी लिखा हुआ है क्या है?
ये एक्चुअली इंडिया की पूरी हिस्ट्री, पूरी वर्ल्ड हिस्ट्री और कुछ इसमें जानवर भी आ जाते हैं कहीं कहीं पे, काफ़ी कुछ कवर हो जाता है। बट बेसिकली इसमें गेम लैंग्वेज का है। जैसे एग्जांपल देता हूँ आपको, जैसे अमेरिका के प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी को 1963 में सीआईए द्वारा मारा जाता है। कैनेडी में एन डी ई वाई शब्द है, मेरे परिवार का उपनाम पांडे है, तो ये कैनेडी में जो एन ई डी वाई है उसको ये पांडे से कनेक्ट करते हैं। और ये पूरे इसमें ये अपने जो नाम हैं राकेश शर्मा जैसे है और रवीश मल्होत्रा, ये सब नाम जो हैं अपने गाँव से अपने घर वालों से कनेक्ट करते रहते हैं। तो ये अगर आप थोड़ा मतलब इसका विवेचना करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये सबसे ज़्यादा ग्रैंड conspiracy theory है, ये अपने आप में एक अचीवमेंट माना जाना चाहिए।
इसने मतलब अपने मोहल्ले से लेके हम अमेरिका तक पहुँच गया है ये बंदा।
अमेरिका नहीं है उसके ऊपर चले गए हैं, पूरा ब्रह्मांड कवर कर लिया है, पूरा सोलर यूनिवर्स कवर हो जाता है।
मतलब मिस्टर इंडिया अनिल कपूर के साथ टेस्ला माइक्रोचिप न्यूरालिंक भी कनेक्ट कर दिया है किसी तरीके से।
हाँ,
चलिए
आदमी सोशल साइंस ज़्यादा पढ़ लेता है तो यही होता है।
आ, आपका नाम?
मेरा नाम चंदन ठाकुर है और मैं यहाँ पीएचडी कर रहा हूँ American Studies में।
तो आप क्या इसमें आ, कौन सा पेरियार हॉस्टल में रहते हैं?
जी, हॉस्टल में रहता हूँ।
अच्छा, क्या काम कर रहे हैं आप किस पे स्पेसिफिकली?
मैं इंडो यूएस का रिलेशनशिप ट्रेजेक्ट्री मैप कर रहा हूँ कि कैसे म्यूचुअल मिसट्रस्ट जो है वो पार्टनरशिप में कन्वर्ट हुआ है through a lens of diplomatic history.
अच्छा, तो इसमें एक वो बुक भी है ना, कौन सी आ, आ, पाकिस्तानी ऑथर की,
कौन सी बुक की बात कर रहे हैं?
आ, जो पूरा हिस्ट्री ट्रेस करते हैं ना इंडिया और या यूएस ऑथर है कोई।
डेनिस कक्स की किताब है वो डेनिस कक्स स्ट्रेंज डेमोक्रेसी बोलता है कि कैसे we both were democracy but हमारा पार्टनरशिप उस तरह का बिल्ड नहीं हुआ।
हाँ हाँ, यस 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 यस।
उस पर एक उनको की, उनकी किताब है, वो असिस्टेंट सेक्रेटरी भी रहे हैं और काफ़ी अच्छी किताब लिखी। उसके बाद काफ़ी सारी किताबें उस पर लिखी गई है। उसके बाद वर्गीस जॉर्ज ने लिखी है, यशवंत सिंह ने जो किताब लिखी है एंगेजिंग इंडिया, उस पर भी स्टॉलवर्ट की किताब है। तो काफ़ी सारी किताबें तो इस पर बहुत सारी है। एकेडमिक काम बहुत नहीं है, जो भी आपको काम दिखेगा वो जर्नलिस्टिक काम दिखेगा। और ये शायद जब मैं लिटरेचर रिव्यू कर रहा था या लिटरेचर सर्वे कर रहा था तो मुझे यही बात लगी थी, जो रिसर्च गैप मैंने देखा कि एकेडमिक्स की तरफ से, एकेडमिशियन की तरफ से कोई एफर्ट नहीं था इस रिलेशनशिप को देखने का। और शायद इसीलिए हुआ कि जो भी काम हुआ था वो जर्नलिस्टिक काम है, आपको जो दिखे पीस दिख जाएंगे, ओपिनियन पीस न्यूज़पेपर्स में दिख जाएंगे, जर्नल्स में एक आध प्रोफेसर्स के आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, लेकिन बहुत कोई मेजर काम इस पर आपको एकेडमिशियन के थ्रू नहीं दिखेगा। इसलिए मुझे लगता है कि और इंडिया में यूनिक है, इंडिया में JNU एकमात्र यूनिवर्सिटी है जो American Studies जहाँ सेंटर है वो इंडिया में एकमात्र ही है। और इंडिया यूएस का रिलेशन इतना फ्लोरिश हो रहा है तो उस पर कुछ इस तरह के रिलेशनशिप को देखे तो शायद मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है कि मैं इसको एकेडमिशियन जर्नलिस्टिक पॉइंट से नहीं, एकेडमिशियन लगता है कि ज़्यादा सोर्सेज के साथ, रेफरेंसेस के साथ बात करते हैं, ज़्यादा ऑथेंटिसिटी होती है उसमें, तो वो काम मैं देख रहा हूँ। कितना हो पाएगा वो तो बात का बात है, लेकिन मेरे ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं इसको थोड़ा इस्टेब्लिश करूँ।
मैंने वो बुक पढ़ी है स्ट्रेंज डेमोक्रेसीज वाली, तो उसमें और आपके जो काम में उसमें कितना अंतर आप दिख
अच्छा। देखिए, पहला अंतर तो यही हो जाएगा कि स्ट्रेंज डेमोक्रेसी किताब जो है वो नाइन्टीज़, अर्ली नाइन्टीज़ में आई थी, तो उसके बाद तीस साल हो गए हैं। और मेजर शिफ्ट जो आया है रिलेशनशिप का वो 2005 ऑनवर्ड्स है, जब वो मनमोहन सिंह और जॉर्ज बुश जूनियर का जो जॉइंट स्टेटमेंट था, और उसके बाद फिर सिविल न्यूक्लियर कोऑपरेशन डील होता है, फिर बहुत सारे लॉजिस्टिक इंटेलिजेंस शेयरिंग बहुत सारी चीज़ें हो रही है। And moreover the important part is कि पहले इंडिया एक अमेरिका के लेंस में एक प्रॉब्लम था, now they have realised कि अमेरिका सॉल्यूशन, इंडिया जो है वो एक सॉल्यूशन है। ये एक मेजर शिफ्ट है from American point of view. और इसीलिए रिलेशनशिप में जो आपको जब भी जो क्वाड समिट हुआ है टोक्यो में, तो क्या बोला कि जो प्रेसिडेंट बाइडन ने कहा है कि मोस्ट वैल्यूएबल रिलेशनशिप है ऑन द अर्थ, ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है अपने आप में। इस तरह के स्टेटमेंट्स आप पहले नहीं देखेंगे किसी प्रेसिडेंट के द्वारा। तो इस तरह के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, ये सिर्फ स्टेटमेंट्स नहीं है, इसके पीछे ग्राउंडिंग भी है। उसमें आप ये भी कह सकते हैं कि इंडिया इंडिया पैसिफिक का या साउथ एशिया में जो शिफ्ट हो रहा है जियो पॉलिटिक्स में, उसका भी एक कंट्रीब्यूशन है, वो भी होगा। क्योंकि आप अगर अगर ओबामा से देखें या उससे पहले बुश भी और उसके बाद भी जो पाइवट टू एशिया आया और उसमें इंडिया को एक मेजर पार्टनर बताया, और फिर जो ट्रंप ने, हालांकि ट्रंप ने बहुत बड़ा, ट्रंप का थोड़ा आइसोलेशनिज्म वाला था फॉरेन पॉलिसी, लेकिन फिर भी ट्रंप उससे आगे भी अपने एक तरह से एक तरह से उन्होंने रिलेशनशिप को बहुत टच नहीं किया, जैसा था होने दिया। उनका ध्यान मोस्टली ये था कि हम अपने यूएस के कॉमर्स को कैसे बढ़ाना है, तो वो कर रहे थे। लेकिन बाइडेन के बाद आपको पहले था कुछ इंडियन माइंडसेट में कि भाई क्या है क्योंकि उन्होंने पहले जो स्टेटमेंट्स दिए थे, खास करके ह्यूमन राइट्स पे और कश्मीर पे, इस तरह के कुछ कमला हैरिस का स्टेटमेंट वगैरह आया था तो थोड़ा सा स्केप्टिसिज्म था लोगों के मन में। लेकिन अब लग रहा है कि वो भी एक एक्सेप्टिसिज्म ही था। बस उसमें एक ही प्रॉब्लम जो मेरे तरफ़ जो मुझे लगता है रियलाइज हो रहा है, वो ये कि अभी तक यूएस ने इंडिया में परमानेंट एम्बेसडर नहीं दिया है। ये एक मुझे थोड़ा सा, क्योंकि जो भी चार्ज डी अफेयर्स आए थे अतुल कश्यप, फिर उनको भी विड्रॉ कर लिया। उसके बाद उन्होंने किसी को डिप्यूट नहीं किया वो एक फैक्ट है, लेकिन अदरवाइज़ अगर आप देखेंगे तो दोनों तरफ़ से है। दूसरी बात, इंडियन डाइस्पोरा बहुत है यूएस में, उनकी लॉबिंग बहुत है। अगर आप अभी रिसेंट जो बाइडेन का जो प्रेसिडेंसी है उसमें अगर लोग देखेंगे तो एकदम अभी तो हम लोग के एज का ही एक लड़का जो वहाँ प्रेस का काम देख रहा है, पटेल, वीर पटेल और समथिंग नाम है, गुजराती ओरिजिन का है, और बहुत सारे लोग उसमें आप इन बाकी तो छोड़िए, जब वाइस प्रेसिडेंट ही इंडियन ओरिजिन्स की हैं तो वो भी हमें लगता है कि चेरिश करना चाहिए इस चीज़ को, तो वो रियलाइजेशन है मोर ओवर। तो मैं मतलब इस तरह से इसको समअप करूँगा कि हमेशा इंडिया जो है, यूएस जो है वो इंडिया को प्रॉब्लम देखता था, अब वो सॉल्यूशन देख रहा है, और ये बहुत बड़ा शिफ्ट है। अगर हम इसी को स्टिक करें और इसको अगर थियराइज कर लें, एक पर्सपेक्टिव में रख दें, तो हम उसको शायद ज़्यादा समझ पाएँगे कि कैसे रिलेशनशिप बिल्ड कर रहा है और आगे कैसे जाएगा।
इसमें इंडियन एकेडमिया का क्या रोल हो सकता है इस तरह की शिफ्ट में?
आ, इस तरह के शिफ्ट में एक इंडियन एकेडमिया का पहला रोल तो है, पहले तो ये है कि पहला बात जो बेसिक से शुरू होती है कि हमारे पास हम लोग एक्सपर्ट पे बहुत ध्यान नहीं देते हैं। तो उसका ये है कि अगर आप अभी खोजेंगे कि अमेरिका पे कितना लोग एक्सपर्ट है, एक्सपर्ट मतलब जर्नलिस्टिक राइटिंग के थ्रू एक्सपर्ट नहीं, एक्सपर्ट मतलब जो एकेडमिकली एक्सपर्ट है। तो मैंने जैसा बताया आपको कि इंडिया में एक ही सेंटर है, उसमें चार प्रोफेसर्स हैं, उसमें भी जो दो नाम जिनको कि आप न्यूज़पेपर में और टेलीविज़न में अपियर होते हुए देख रहे थे, प्रोफेसर महापात्रा एंड अदर्स, तो वो लोग रिटायर हो रहे हैं, तो अब कुल मिला के एक दो लोग बच जाएंगे वहाँ पे। तो पहले तो ये है कि एकेडमिया में आपको स्ट्रेंथ बनाना पड़ेगा, स्कॉलरशिप डेवलप करनी पड़ेगी, उसके लिए आपको लोग ज़्यादा चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा रिलेशन है, आप खुद ही सोचिए कि इतना बड़ा रिलेशन है। गवर्नमेंट एमईए के पास अमेरिकन डिवीज़न नाम का एक डिवीज़न ही है, प्रॉपर डिवीज़न है, जैसे और डिवीज़न है, पाई डिवीज़न है जिसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ईरान है, और भी डिवीज़न है, इंडो पैसिफिक है। वैसे अमेरिका एक बड़ा डिवीज़न है और अमेरिका के साथ आपका इंपॉर्टेंट, इतना इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, इतना बड़ा ट्रेड है आपका, वो भी सरप्लस ट्रेड है। इतने सब चीज़ के बाद आपके पास स्कॉलरशिप नहीं है तो वो एक बड़ा चैलेंज है। मुझे लगता है ये गवर्नमेंट को इस बात पे ध्यान देना चाहिए कि और जगह आप अमेरिकन सेंटर खोल पाएँ और रिसर्च स्कॉलर को आप मोटिवेट कर पाएँ। दूसरी बात कि कैप हो गया है, प्रोफेसर्स भी ज़्यादा स्कॉलर्स नहीं ले सकते हैं। तो अगर हम देखें कि अमेरिका में कितने लोग अभी अमेरिकन सेंटर में पीएचडी कर रहे हैं JNU में, तो मुश्किल से दस लोग आपको मिलेंगे। दस लोग और दो तीन प्रोफेसर से अमेरिका के रिलेशनशिप को मैप करना मुश्किल है, आपको ज़्यादा रिसर्च स्कॉलर चाहिए। तो पहला तो ये है कि आपको ह्यूमन रिसोर्स उसमें ज़्यादा पुल करना पड़ेगा, उसमें रखिए। फिर फिर उसके बाद एकेडमिशियंस का, क्योंकि academician basically track to diplomacy के पार्ट होते हैं, वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं, पब्लिक ओपिनियन मोबिलाइज करते हैं, तो आपको ज़्यादा लोग चाहिए। जितने ज़्यादा लोग होंगे, of course point of view होगा, उसमें कुछ एग्रीमेंट होंगे, कुछ डिसएग्रीमेंट होंगे, लेकिन उससे निकल के कुछ आएगा। वो जो क्रिटिकल थिंकिंग बोलते हैं ना, सारे एस्पेक्ट्स को देखते हुए, तो उसका अपना एक मेजर मुझे लगता है कि अपना एक कंट्रीब्यूशन होगा अपने तरीके से। या इसका मैं एक एग्जांपल ये दे सकता हूँ कि जब रशियन, रशिया के साथ हमारा रिलेशनशिप बहुत अच्छा था, दो वी वर वी क्लेम कि हम लोग नॉन अलाइंड थे, लेकिन हमारा एक टिल्ट था रशिया के थ्रू। तो उसमें आपको बहुत बड़ा रशियन स्कॉलरशिप दिखेगा, बहुत जगह रशियन लैंग्वेज पढ़ाई होती थी, ना केवल JNU में, ऑफकोर्स JNU में पहले स्टार्ट हुआ था, लेकिन इंडिया बाकी यूनिवर्सिटी में भी। इनफैक्ट कि अगर आप जाएँ तो Bihar के भी एक दो यूनिवर्सिटी में आपको रशियन लैंग्वेज की पढ़ाई मिल जाएगी और किसी यूनिवर्सिटी में मिल जाएगी, रशियन स्कॉलरशिप भी मिलेगा। लेकिन यूएस का स्कॉलरशिप आप अगर अमेरिकन सेंटर कहीं और नहीं देखते, तो अब हमारा ये शिफ्ट हुआ है, तो जब ये लिबरलाइजेशन के बाद ये इतना बड़ा शिफ्ट है तो हमें उस हिसाब से उस पर ह्यूमन रिसोर्स मोबिलाइज करना पड़ेगा, उसमें इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, एक पब्लिक ओपिनियन मोबिलाइज करना है तो उसमें सबसे बड़ा काम जो है एकेडमिशियन का ही हो, होता है। जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दूं, Condoleezza Rice secretary of state थी, एनएसए भी थी। इंडिया के साथ रिलेशनशिप जो इतना बड़ा शिफ्ट है उसमें जो पहला मेजर पीस माना जाता है वो कॉन्डोलीजा राइस का ही है। वो प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस थी स्टैनफोर्ड में, उन्होंने फॉरेन अफेयर्स में प्रमोटिंग नेशनल इंटरेस्ट के नाम से एक पीस लिखा था, जिस पीस को काफ़ी डिस्कस किया था स्टेट डिपार्टमेंट में। वो उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और एनएसए बनने से पहले का वो पीस था। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि एकेडमिशियन का अपना एक रोल है। जब वो कोई कोई चीज़ की तरफ हिंट कर रहे होते हैं या कोई ओपिनियन को पुश कर रहे होते हैं तो उसके पीछे एक साउंड फैक्ट्स होता है, एक बैकिंग होती है लॉजिक का, और उसके बाद स्टेट जो है वो रियलाइज़ करता है या नॉन रियलाइज, जैसा उसको लगे कि भाई इसके साथ जाना है या नहीं जाना है। मुझे लगता है कि उसमें एकेडमिशियन का बहुत बड़ा रोल है। हमें भी सिमिलरली जैसे यूएस में होता है, ऑफकोर्स हम लोग उसको फॉलो कर सकते हैं, हम लोग फॉलो तो करते नहीं हैं। एकेडमिशियन को कितना पॉलिसी मेकिंग में रखते हैं। अब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। मुझे लगता है कि दो तीन लोग के अलावा, क्योंकि मेजरली इंडिया में आईआर जो है वो JNU में होता है, दो तीन लोग के अलावा आज तक कोई गया नहीं उस बोर्ड में। कौन उस लोग उस बोर्ड में जा रहे हैं? क्या केवल ब्यूरोक्रेट्स उस बोर्ड को चलाएंगे या हमें एक एडमिशन की ज़रूरत है? तो ये एक मेजर रियलाइजेशन की ज़रूरत है फ्रॉम द गवर्नमेंट पार्ट हमें एकेडमिशियंस को इन्वॉल्व करना है पॉलिसी मेकिंग में। और जब तक ये नहीं करेंगे, ये केवल ये नहीं है कि America, India, this field, that field, her field में एकेडमिशियन की ज़रूरत है, क्योंकि एकेडमिशियन अपना एफर्ट लगा के कुछ रिसर्च करते हैं लंबा समय लेकर के, और उसका एक कंट्रीब्यूशन हो सकता है, प्रोवाइडेड कि आप इस बात को रियलाइज़ करें कि उनकी ज़रूरत है। केवल ब्यूरोक्रेटिक सेटअप रख के, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ कि ब्यूरोक्रेट लोग काम नहीं करते हैं, लेकिन एकेडमिशियन का भी अपना एक योगदान है, उनको आपको स्पेस देना पड़ेगा। अगर आप उनको स्पेस देंगे, आपके पास ज़्यादा स्पेशलाइज चीज़ें होंगी, ज़्यादा सक्सेसफुल तरीके से चीज़ें आगे बढ़ सकती है। ये बात रियलाइज़ करने की और स्पेस देने का है एकेडमिया के लिए इन जनरल।
अच्छा, इसमें चैलेंजेस क्या हैं? जैसे इसराइल में भी ये हो रहा है कि उनके जो अमेरिकन जूज़ हैं उनका एक जो ओपिनियन जो पहले सिंक में था इसराइल जूज़ के साथ, वो थोड़ा सा अभी पार्ट हो रहा है बिकॉज ऑफ लिबरल पॉलिटिक्स।
हम्म। हम्म।
अभी हम भारत के जो लोग वहाँ पे गए हुए हैं भारतीय ओरिजिन के, उनमें भी हमको ये देखने को मिल रहा है, और ज़्यादातर ये लोग डेमोक्रेटिक पार्टी में हैं।
हम्म। हम्म।
अब ये एक चैलेंज है डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से कि वहाँ पे जो लॉबिंग हो रही है वो एक काउंटर हो रही है, इंडिया का जो इंटरेस्ट है उसके काउंटर हो रही है। दूसरा, रिपब्लिकन पार्टी की अगर बात करें तो वो उनकी जो लीडरशिप है वो तो ठीक है, आ, लेकिन वहाँ पे एक रिलीजियस एंगल भी आ जाता है, क्योंकि वो चाहते हैं कि जो भारत है वो इस तरीके की पॉलिसीज़ ना लाए, क्रिश्चियन पे जो प्रोसेलेटाइजेशन है उस पर कोई ज़्यादा ना हो, तो क्योंकि वो ऐसे इश्यूज़ उठाते रहते हैं। तो ये दोनों चैलेंजेस को आप कैसे देखते हैं? एकेडमिया के आपने रिसर्च किया हुआ है, तो ये कितना बड़ा चैलेंज है आने वाले टाइम में?
देखिए, इसका आंसर्स मैं आपको तीन फोल्ड में देता हूँ। पहला फोल्ड ये है कि पहला तो मैं इस थियरी को नहीं मानता हूँ कि डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन का पॉलिटिक्स, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स उनका जो भी हो, इंटरनेशनल रिलेशन पे उनका पॉलिटिक्स मोर और लेस सेम ही होता है, वो continuity ही है, एकदम continuity है। चेंज आपको लिटिल बिट दिखेंगे, वो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का जो थोड़ा बहुत रिफ्लेक्शन फॉरेन पॉलिसी में आएगा वो थोड़ा सा। दूसरी बात, जैसे आपने बोला कि रिपब्लिकन पार्टी में इंडियंस नहीं है और डेमोक्रेटिक में बहुत है, ऐसा भी नहीं है। इनफैक्ट जो इंडियन डायस्पोरा वहाँ रहती है उसमें जो इन्फ्लुएंशियल डायस्पोरा है, इन्फ्लुएंशियल कहने का जो रिच लोग हैं वो मोस्टली रिपब्लिकन पार्टी के साथ है, पहला बात। दूसरा बात, अगर आप पार्टी में भी देखें, किसी ज़माने में अमेरिकन पॉलिटिक्स का सबसे ब्लू वाइट बॉय जो है वो बॉबी जिंदल ही हुआ करते थे, जो लुसियाना के गवर्नर थे। इनफैक्ट इस समय बात हो रही थी एक समय पे कि उनको प्रेसिडेंट का कैंडिडेट बनाया जाएगा, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट होंगे वो, उनका अपना एक करिश्मा था। खैर वो एक अलग डिबेट है कि कैसे वो जाके सेटल कर गया और चीज़ें आगे नहीं बढ़ी। तो पहला बात तो ये है कि आप वहाँ के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में अगर आपको कुछ फाइंड करना है निटी तो वो ठीक है। फॉरेन पॉलिसी के फ्रंट पे आपको बहुत रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी में बहुत चेंजेस आपको नहीं दिखेंगे। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात हो गई कि ओपिनियंस का जो डाइवर्जेंस होता है वो किसी भी जगह पे होता है। अगर कोई भी डेमोक्रेटिक पार्टी है, डेमोक्रेटिक सेटअप है, जैसा आप सोचेंगे, जैसा मैं सोचूंगा, जैसा ये सोचेंगे, इसमें डिफरेंसेस होंगे। पॉइंट ये है कि आप अपने नेशनल इंटरेस्ट को कैसे आगे बढ़ाते हैं, आपके नेशनल इंटरेस्ट में क्या चीज़ है, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, आपका नेशनल इंटरेस्ट। किसी भी नेशन के लिए, इंडिया के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हमारा नेशनल इंटरेस्ट कैसे आगे बढ़ेगा। उसमें डाइवर्स व्यूज आ सकते हैं। पॉइंट क्या है कि आपको उस सारे डाइवर्जेंस को एक जगह कन्वर्ज कराना है। वो कन्वर्जेंस का पॉइंट क्या होता है, हमारा नेशनल इंटरेस्ट, वहाँ से हम आगे पुश कर सकते हैं। तो उस नेशनल इंटरेस्ट को के लेंस से अगर आप चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे तो वो उसका जवाब वहीं पे है। वो पॉलिटिक्स आपको दिखेगा, कहीं एक दो स्टेटमेंट्स भी आपको दिख जाएंगे, कभी कई बार सीनियर लेवल से भी दिख जाता है, जैसे कमला हैरिस ने ही एक स्टेटमेंट दे दिए थे, आते नहीं आते के साथ ही उनका स्टेटमेंट था। तो बहुत सारे हम लोग को भी लगा कि भाई ये क्या है, इंडियन ओरिजिन की है, हमारा क्लेम रहा है, एक तरह का कहें कि सिंपैथी भी था जब वो कैंपेन में थी। इनफैक्ट आप देखिए पॉलिटिक्स तो यही होता है कि बाइडेन के लिए उनके क्या वर्ड्स थे, अगर आप प्राइमरी में देखें, यूएस प्राइमरी का जब इलेक्शन शुरू हुआ था तो उन्होंने बाइडेन को बहुत सारा क्रिटिसाइज़ किया था, लेकिन उसी की प्रेसिडेंटशिप में दोनों कैंडिडेट हो गए। तो पॉलिटिक्स में ये सब चलता है। पॉइंट ये है कि पॉलिटिक्स होंगे अपने तरीके से, आप अपने नेशन के इंटरेस्ट को, मैं फॉरेन पॉलिसी पॉइंट से बोल रहा हूँ, कैसे बढ़ाते हैं, मुझे लगता है। और वो सिर्फ यूएस में ही नहीं, वहाँ डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन पार्टी का बात नहीं है, वो इंडिया में भी अगर आप देखें, बीजेपी या लार्जली कांग्रेस, दोनों ही पार्टी मेनली क्या करेगी, नेशनल इंटरेस्ट के लिए ही मूव करेगी।
तरीका में डिफरेंस हो सकता है, मेथड अलग हो सकते हैं। कांग्रेस पार्टी हो सकता है किसी और पॉइंट से उसको टच कर रहा हो, बीजेपी किसी और पॉइंट से टच करेगी, लेकिन अल्टीमेटली होना क्या है कि कन्वर्ज होना है जाकर के। तो वो स्पेस है कि नहीं है, वो डिबेट का स्पेस है जहां इस बात को हम रियलाइज कर पा रहे हैं, उस स्पेस को स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है और उसको इनलार्ज करने की ज़रूरत है। अगर आप वो करते जाएंगे, आपको पॉलिटिक्स सामने प्रॉपर पॉलिटिक्स जो इंटरेस्ट नेशनल इंटरेस्ट में होगा वो आपको दिख जाएगी।
चंदन जी, आप Bihar से हैं?
बिल्कुल हूँ।
Bihar में कहाँ से?
मैं मधुबनी मिथिला रीजन का एक क्षेत्र डिस्ट्रिक्ट है, मधुबनी डिस्ट्रिक्ट, मैं वहाँ का हूँ।
तो आपका वैसे बैकग्राउंड क्या है, इससे पहले आपने क्या किया?
देखिए, मैं पहले ऐसे तो इनिशियली साइंस का छात्र था, प्लस टू में जैसे लोग साइंस मैथ पढ़ते हैं, फिर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स ग्रेजुएशन किया। कुछ दिन तक सिविल सर्विसेज एग्जाम दे रहा था, तो उधर सफलता नहीं मिली, तो अब मैं यहीं JNU में मास्टर्स किया इंटरनेशनल रिलेशंस में और अब पीएचडी कर रहा हूँ American Studies में।
आ, ये JNU में वैसे बहुत लोग यूपीएससी की तैयारी करते रहते हैं या करके आते हैं, इसका क्या कनेक्शन है? ये एक अलग ही मतलब डीयू से
इसका कनेक्शन इसका कनेक्शन इसका connection it has nothing to do with JNU first. वो ऐसा है कि हमारा जो सोसाइटल वैल्यू है उसमें आज भी हम ब्यूरोक्रेट को बहुत स्पेस देते हैं और हम ये मानते हैं कि एक बार ब्यूरोक्रेसी में आप आ गए तो आप सेमी गॉड हैं, ठीक है, या है बहुत काफ़ी उनका पोजीशन जो है काफ़ी ऊपर है। तो जब आपका बेस्ट माइंड को आपने ये ट्रेंड ऐसे किया है कि भाई ब्यूरोक्रेसी ही टॉप है, तो लोग आएंगे जो अच्छे होंगे पढ़ने में, उनका पहला ध्यान जो है वो ब्यूरोक्रेसी की तरफ होगा, उसके बाद हाँ एस्पिरेशन उनका ब्यूरोक्रेसी की तरफ होगा, उसके बाद फिर वो बाकी चीज़ के बारे में सोचेंगे जो आपका अच्छा क्राउड है।
एस्पिरेशन हो गया।
तो वो इस इसका JNU और डीयू से मतलब नहीं है। हम JNU आने से पहले ही यूपीएससी दे रहे थे, दिल्ली यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट हुए, वहाँ किरोड़ीमल में एडमिशन लिया था, मास्टर्स में विड्रॉ करके मैं यूपीएससी का तैयारी करने लगा था। तो इसका इससे JNU से कोई मतलब नहीं है। हाँ ऑफकोर्स चूंकि JNU में भी अच्छा क्राउड पढ़ने के लिए आता है और ब्यूरोक्रेसी एक अच्छा ऐसा फील्ड है जो आपको बड़ा जंप देता है आपके करियर वाइज। अगर आप देखें, बेसिकली करियर को कैसे देखते हैं आप? करियर को ऐसे ही देखते हैं ना कि आपके पास अच्छा रहने का घर हो, अच्छा पैसा हो, सोसाइटल प्रेस्टीज हो, ये तीनों चीज़ ही ब्यूरोक्रेसी एक बार में आपको देती है। एक दिन आपका पीडीएफ में कंट्रोल फाइंड कीजिए और आपका नाम दिख गया तो आपके उसके बाद से आपका लाइफ चेंज हो जाएगा। तो वो बस उसका है, JNU का ऐसा कोई कनेक्शन। हाँ ये बात ज़रूर है कि JNU बहुत ब्यूरोक्रेट प्रोड्यूस करती है और ये आज से नहीं कर रही है, ये थ्रू एंड थ्रू जब से JNU आया है, जो अगर आप आज भी ब्यूरोक्रेटिक लॉबी देखें तो आपको सब लोग, मतलब मोस्टली लोग, अगर आप हम ऐसे देखिए ना, यूएस के एम्बेसडर हमें JNU के हैं तरनजीत संधू, उससे पहले जाए आप जयशंकर जी यहाँ वो फॉरेन सर्विस में थे, फॉरेन सेक्रेटरी रहे, यहीं के हैं। रशियन एम्बेसडर देव देश दीपक वर्मा अब जस्ट रिटायर हुए हैं, वो भी यहीं के थे। मतलब ऐसा कुछ अभी तो एक दो कुछ लोग उसमें रिटायर हुए हैं, तो ऐसा देखते हैं कि टॉप टेन जो पोजीशन है डिप्लोमेसी फील्ड का, मैं फॉरेन सर्विस का केवल बात करूँ, सब लोग JNU के ही देखेंगे। तो JNU through and through लोगों को सिंस बिगनिंग जो है वो ब्यूरोक्रेसी में क्राउड का बात है, वो सोसाइटल वैल्यू का बात है, इसमें JNU डीयू का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। सोसाइटी हमारा उस वैल्यू के साथ खड़ा है, इसीलिए वो जे उसका रिफ्लेक्शन आपको JNU और डीयू में भी दिखता है, और कोई बात नहीं है इसमें।
आपका JNU का आइडिया क्या है? क्यों आप Bihar से आए, डीयू में पढ़े, उसके बाद ये JNU ही क्यों चुना? और ये कब कब हुआ था आपका एडमिशन यहाँ पे?
देखिए, मैं अभी तो मैंने एडमिशन मतलब मैं एग्ज़ाम दे रहा था तब तक तो मैं JNU आता जाता रहता था। मैंने जब मैं ग्रेजुएशन वहाँ कर रहा था तो मैंने कुछ लोग यहाँ ग्रेजुएशन कर रहे थे, तो बातचीत थी, JNU आता था, देखता था, लाइब्रेरी का एक्सेस था। फिर JNU आ भी गए पहले से, हमेशा JNU हायर एजुकेशन के लिए एक तो ये है कि बेस्ट इंस्टीट्यूट है, लेकिन बेस्ट इंस्टीट्यूट कैसे बनता है उसके पीछे की एक सोच होती है। तो JNU क्यों बेस्ट था या बेस्ट है, अब कितना है, क्या डिबेट्स हैं, उसमें यह है कि JNU एक डेमोक्रेटिक स्पेस है। JNU आपको इस चार दीवारी के अंदर घुसते ही आपको एक अलग फील देता है। वो फील क्या है? इक्वालिटी का। वो फील है फ्रीडम का। वो फील क्या है? जस्टिस का। और ये तीन चीज़ जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन भी इस बात को कहती है, वो आपको JNU में दिखेगा प्रैक्टिस में।
कुछ एग्जांपल देंगे?
एग्जाम्पल इस तरह का है कि जो नॉर्मली हम लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी में थे तो एक हायरार्की थी, सीनियर्स हैं और ये हैं। यहाँ उस तरह का सीनियर जूनियर्स का आपको अगर आप लोकेट करेंगे, हालांकि ऑफकोर्स एक रिस्पेक्ट होता है कि हमसे बड़े हैं, लेकिन वो सीनियर जूनियर का आप देखेंगे कि बीए फर्स्ट ईयर के बच्चे के साथ भी पीएचडी का लोग जो है वो बैठ के बात कर रहा होता है और बहुत कंफर्टेबली बात कर रहा होता है। तो मुझे लगता है कि वो प्रैक्टिस में इक्वालिटी होती है, वो कि आप, आप उसको वो स्पेस दिए हैं कि जिस स्पेस में वो आपसे वो बहुत कंफर्टेबली बात कर रहा है। और फ्रीडम तो है कि आपके पास जो थॉट्स हैं, जो भी थॉट्स हैं, इधर का हो उधर का हो बीच का हो, कोई भी थॉट हो आपके पास, आप उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, डिबेट कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं। ये सब चीज़ JNU आपको फर्स्ट, आप पहली बार ही आएंगे और आपको ये सब चीज़ दिखेगा तो लगेगा भाई कुछ तो अलग है इसमें। फिर ऑफ कोर्स एकेडमिया अगर देखें तो एकेडमिया अपना पढ़ाई लिखाई का जो क्वालिटी है वो तो है ही, इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा ही है, जो इंडिया का हमारा जो स्टैंडर्ड है, वर्ल्ड स्टैंडर्ड का भले ना हो लेकिन इंडिया में जो स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, सुविधा है, लाइब्रेरी अच्छी है, आप एक्सेस कर सकते हैं। तो कुल मिला के एक इन्वायरमेंट जो हॉलिस्टिक तरीके से एक बार में अगर बोलें एक पैकेज में, तो जो इन्वायरमेंट है टोटल JNU का वो ऐसा है जो आपको स्पेस देता है कि आप फ्लरिश करें और आगे जाएं। और, और मोरओवर एक बात और इम्पॉर्टेंट है कि बाकी जगह आप जाएंगे तो आपको एक डर लगेगा। जैसे मैं Bihar से दिल्ली यूनिवर्सिटी गया था तो एक लगा था कि भाई कैसे क्या है। JNU आपको डराता नहीं है, ये JNU का बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कहीं से भी आ रहे हो, किसी भी बैकग्राउंड से आ रहे हो, और अगर आपको पता हो कि JNU के पॉलिसी में डिप्राइवेशन का प्रोविज़न है कि अलग अगर आ, लोग अगर बैकवर्ड रीजन से आएंगे तो उनको पॉइंट दिया जाएगा, उनको एडमिशन में वो सब हेल्प चीज़ें हेल्प करती है। लेकिन वो किसी भी बैकग्राउंड से आ रहा हो, किसी भी कम्युनिटी से आ रहा हो, JNU कभी डराता नहीं है। ये मेरा अपना मानना है कि JNU डराएगा नहीं आपको। ऐसा नहीं है कि ये बिल्डिंग है और इतना बड़ा लाइब्रेरी है तो आप जाके डर जाएंगे, पता नहीं, ये मेरा अपना है कि डराता नहीं है और आपको वो स्पेस दे देता है जहां आप कंफर्टेबली किसी के साथ बात कर सकते हैं, किसी से मिल सकते हैं। प्रोफेसर बहुत आसानी से एक्सेसिबल है, कोई भी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर हो। और JNU के इस्टेब्लिशमेंट से ही JNU का इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच रहा है। तो अगर आपको पता हो कि JNU में फॉरेन लैंग्वेज में केवल बीए होता है, लेकिन उनको ये फ्रीडम है कि वो किसी भी सेंटर में, be it social science, school of international studies, किसी में जाकर भी वो अपना ऑप्शनल कोर्स पढ़ लेते हैं। तो भले वो जापानीज़ लैंग्वेज पढ़ रहे हो, चाइनीज़ लैंग्वेज पढ़ रहे हो या कोई और लैंग्वेज फ्रेंच पढ़ रहे हो, लेकिन उनके पास अपॉर्चुनिटी है कि वो हिस्ट्री भी पढ़ सकते हैं, इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हैं, ज्योग्राफी भी पढ़ सकते हैं, आईआर भी पढ़ सकते हैं। तो ये जो आपके होराइजन को बड़ा करता है वो शायद वो शायद एक तरह का इंसाइट आपको क्रिएट करता है इनिशियल लेवल से ही। ये बीए के लिए बोल रहा हूँ मैं, मास्टर्स के लिए भी सेम बात जाती है। हम आईआर में पढ़ रहे हैं, हम हिस्ट्री भी पढ़ सकते हैं, हम पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ सकते हैं, हम ज्योग्राफी भी पढ़ सकते हैं, हम इकोनॉमिक्स भी पढ़ सकते हैं। तो क्या होता है, ये जो इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच से JNU को जो बनाया गया वो शायद आपके थिंकिंग प्रोसेस को मैच्योर करती है, आपको लेंस देती है, डिफरेंट लेंस कि आप डिफरेंट तरीके से एक ही चीज़ को देख सकते हैं। आपका हिस्टोरिकल पॉइंट हो सकता है देखने का, आपका दूसरा कोई पर्सपेक्टिव हो सकता है, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव हो, सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। सोशियोलॉजी का जो डिपार्टमेंट है JNU का वो काफ़ी वाइब्रेंट डिपार्टमेंट रहा है। तो वो सब चीज़ आपको अलग अलग लेंस देता है और वो लेंस जो है वो आदमी के पर्सनैलिटी को ग्रो, स्टूडेंट के पर्सनैलिटी को ग्रो करता है। आप अलग तरीके से सोच सकते हैं, आपका क्रिटिकल थिंकिंग होता है। दूसरा एक और चीज़ बोलूँगा, एक तो मैंने बोला कि JNU डराता नहीं है और दूसरा ये बोलूँगा कि JNU क्वेश्चन करना आपको सिखाता है। आप एज इट इज़ किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं और ये बहुत ज़रूरी है। वो होता है ना, इंक्वायरिंग माइंड चाहिए स्टूडेंट के बीच में। हम स्टूडेंट स्कूल लेवल से बोल रहे होते हैं, इंक्वायर्ड करना सीखिए। वो JNU जितना आप सीख के आए होंगे उसको प्लस करेगा, आपको इंक्वायरी करना सिखाएगा, आपको बताएगा कि भाई इस सवाल को पूछना है। और जब आप सवाल पूछेंगे तो उसमें आपको कुछ कुछ सवाल मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। वो फिर आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है, वो ओनस स्टूडेंट के ऊपर होती है। वो उस क्वेश्चंस के साथ कैसे डील करता है, उसको कितना एक्सप्लोर करता है, उसके उसका उसको उसके कितने पीछे जाता है उस पर्टिकुलर क्वेश्चंस के, और फिर उसके रिजल्ट में उसको क्या मिलता है। और मुझे लगता है जब आप इतना सारा प्रोसेस करेंगे तो ये आपको एक मैच्योर्ड पर्सनैलिटी के रूप में लेकर के आएगा, जहां आप सोच सकते हैं, जहां आप बोल सकते हैं और एक्सप्रेशन के थ्रू आप आगे आ सकते हैं। वो एक्सप्रेशन किसी भी फॉर्म में हो सकता है, आप लिख के वो एक्सप्रेस कर रहे हो या कहीं खड़ा होकर के बोल रहे हो, किसी को इंगेज कर रहे हो तब आप बोल रहे हो, आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो तब बोल रहे हो। इसीलिए ऐसा देखिएगा आप तो थोड़ा सा खैर उस पर क्वेश्चंस है, लेकिन जब आप जा रहे होते हैं और अगर मान लीजिए आप JNU का टी शर्ट पहन के ट्रेन में हैं तो लोग बोलेगा अच्छा आप JNU से हैं। हालांकि उसका कुछ एक दूसरा साइड भी आया है, उस पर मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन लेकिन हैविंग सेड दिस मैं ये अवश्य बोलूँगा कि जब आप वो टी शर्ट देखता है तो पहला इमेज उसका ये आता है कि अच्छा JNU का है, मतलब ही मस्ट बी गुड, इतना तो है JNU का।
आपको लगता है ऐसा सोचते हैं आम जनता?
मेरा मानना है कि लार्जली अगर
ये तो नहीं सोचते कि पाँच साल में जो पिछले सात साल में घटनाएं घटी हैं उसकी वजह से कुछ कलर्ड हुआ है परसेप्शन JNU का?
आ, इस पर मेरी राय ये है इस पर मेरी राय ये है कि हाँ, इमेज थोड़ा सा JNU का उसमें एक सवाल उठा है, कम हुआ है ये मैं नहीं कह रहा हूँ। एक सवाल आया कि क्या भाई जो JNU का इतना बड़ा ऑरा बना हुआ है क्या वो सही में एग्जिस्ट करता है, उसको लेकर के लोगों ने क्वेश्चन किया। और मुझे लगता है कि ये सवाल ठीक है, क्वेश्चंस होने चाहिए। क्यों क्वेश्चन होने चाहिए? कई बार क्या होता है कि हम जिस, हम मान लीजिए जहाँ रह रहे हैं, यहाँ रह रहे हैं तो हमको सब कुछ यहीं बेस्ट दिख रहा है। तो हमारे ऊपर जो क्रिटिसिज्म है, हम कई बार उसको कैच नहीं करते हैं। और हम या उसको ऐसे मोड में रहते हैं कि चलो भाई इसको नेग्लेक्ट करना है या उसका आंसर उसको रिस्पॉन्ड नहीं करना है। लेकिन जब सवाल हैवी हो जाए, जब सवाल सिस्टम से भी आ रहा हो, जब सवाल नॉर्मली जनरली सोसाइटी से आ रहा हो तो ये जे के ऊपर, और जब ये जे बोल रहा हूँ तो J N includes student teachers and non teaching staff ये तीनों लोग, ये सवाल तीनों लोग के ऊपर ही जाता है कि लोग ने आपसे सवाल पूछा है। बहुत दिन तक आप अनक्वेश्चन रहे JNU बेस्ट है JNU का ये अच्छा है JNU का गंगा ढाबा बहुत अच्छा है, वहाँ रात को तीन बजे खुला रहता है, दो रुपये में पराठा मिलता है, तीन रुपये में सब्जी मिलती है, ये सब ठीक है JNU बहुत अच्छा रिसर्च प्रोड्यूस करता है, ये सब चीज़ ठीक है। लेकिन जब आपके ऊपर क्वेश्चंस होने लगे, तब JNU कम्युनिटी के ऊपर एक बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गया कि अब क्या आपकी हेजेमनी ब्रेक हो रही है या ब्रेक करने की कोशिश की जा रही है, दोनों बात है। ब्रेक हो रही है, ब्रेक तब हो रही होगी जब आप जो आपसे एक्सपेक्टेड था वो आप करने में ढिलाई कर रहे हो, आप अच्छा काम नहीं कर रहे हो।
अच्छा ये ये बताइए इससे इसके बाद जो सवाल उठे उसके बाद कुछ इंट्रोस्पेक्शन हुआ या उसको इग्नोर किया जा रहा है?
हाँ। वही उसी की तरफ, उसी की तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ। इसका आंसर्स बाहर से नहीं आएगा, वो मैं वही बोल रहा हूँ। ये इंटरेस्ट, इसीलिए मैं बोला कि वो इंट्रोस्पेक्शन जो है वो JNU कम्युनिटी के ऊपर वो ओनस है, वो इंट्रोस्पेक्ट करे। और मैंने बोला कि वो तीनों के लिए है, वो जो तीनों स्टेक होल्डर हैं, student, teachers as well as the non teaching staff, वो तीनों के ऊपर अटैक है ना भाई। अगर JNU के ऊपर अटैक है तो किसी JNU के बिल्डिंग के ऊपर थोड़ी अटैक, कोई बुलडोजर लेके आ रहा है और बिल्डिंग तोड़ रहा है, ऐसा नहीं है। वो स्टूडेंट के ऊपर है कि भाई आप, आपके क्रेडिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन उठाया जा रहा है, तो उस क्रेडिबिलिटी अगर क्वेश्चन उठाया जा रहा है तो आप कैसे उसको प्रूफ करेंगे? प्रूफ करने का तरीका वही है जो JNU करती रही है कि आप कुछ प्रूफ दें। जैसे मैं एक एग्जांपल के तौर पे दे सकता हूँ कि जब आपने बड़ा क्वेश्चन उठाया तो किसी अभिजीत विनायक बनर्जी को नोबेल मिल जाता है, तो वो यहाँ के पढ़े हुए थे, तो वो एक वैल्यू एडिशन था। या कल परसों गीतांजलि श्री को बुकर मिला है, तो वो एक एडिशन है। तो आपको बड़ा शिफ्ट, ऐसा नहीं है कि JNU पे सवाल नहीं उठ रहे हैं, और JNU पे पहले भी सवाल उठते रहे हैं, क्योंकि उसका एक लार्जली रीज़न था कि JNU एक आइडियोलॉजी की तरफ टिल्ट रहा है JNU का, मतलब कम से कम स्टूडेंट पॉलिटिक्स में तो रहा है, एकेडमिया में भी रहा है। तो वो, वो टिल्ट जो है उसको जब दूसरी तरह की सरकार आई तो उसने उसको क्वेश्चंस करना शुरू किया, और ये बहुत बट ऑब्वियस सा था, मतलब इसमें कोई आपको अगर लग रहा है कि रॉकेट साइंस है तो ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सरकार तब दूसरी थी या कांग्रेस की भी सरकार थी तो उन्होंने लेफ्ट के लिए एक स्पेस छोड़ा हुआ था, उसकी अपनी मेरिट में आर्ग्यूमेंट या जो भी मेरिट है या नहीं है उस आर्ग्यूमेंट को आप देख लीजिए। लेकिन जब राइट की गवर्नमेंट आ गई, जब नरेंद्र मोदी की सरकार आ गई, तो उन्होंने इसको ऑब्वियसली अब वो सब कुछ पॉलिटिकल ओपिनियन मतलब मास से जीत के आ रहे हैं, और एक यूनिवर्सिटी है दिल्ली में बैठी हुई जो उनकी बात को नहीं सुन रही है, तो नेचुरल सी बात है कि वो सवाल उठाएंगे। वो सवाल कैसे आ रहा है, पहले तो ये है कि वो सवाल पूछने का तरीका क्या है, दूसरा उस सवाल को JNU कम्युनिटी कैसे ले रही है, दूसरी बात, और तीसरा इसका स्टेज आता है कि उस सवाल को कैसे रिस्पॉन्ड कर रही है। मुझे लगता है कि JNU को सॉरी JNU को जितना करना चाहिए था उतना JNU ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं अपने लिए भी बोल रहा हूँ और मैं अपने कलीग के लिए भी बोल रहा हूँ कि हम लोग को जितना रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है उस चीज़ को चेक करने का चेक ये नहीं कि इस आइडियोलॉजी और दिस आइडियोलॉजी और दैट आइडियोलॉजी आइडियोलॉजी ये कि जब हम बेस्ट कहते हैं ना तो बेस्ट होते हैं वो, फिर आइडियोलॉजी बेस्ट नहीं होती है। आइडियोलॉजी की सबकी अपनी प्रॉब्लम्स हैं या सबका अपना मेरिट्स है डिमेरिट्स है। बेस्ट मतलब आप सोसाइटी, आपके ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है as a society, as a institutions का सोसाइटी होने का जो आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप उसको कैसे देख रहे हैं। और मेरा मानना है कि हम लोग कुछ हद तक सक्सेसफुल हैं, लेकिन हमें लगता है कि वो हमारे एलुमनाई के थ्रू हमने जवाब दिया है। गीतांजलि श्री को बुकर मिल गया, इट्स फाइन, वो हमारे एलुमनाई रही हैं, हम उसको चेरिश करते हैं। हमने भी एक स्टेटस लिखा, एक पोस्ट लिख दिया कि भाई JNU की हैं और ये वो, लेकिन जब आपके ऊपर अटैक हो रहा है तो उस प्रेजेंट में आप क्या कर रहे हैं, ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। मुझे लगता है कि वो सवाल एड्रेस हो रहा है और, और उसमें आंसर्स आने हैं।
कुछ कह रहे थे आप?
मैं बोल रहा था कि ये जो क्वेश्चन है कि JNU के ऊपर जब सवाल लगे तो यहाँ की कम्युनिटी ने कैसे रिस्पॉन्ड किया, उस पर मुझे लगता है दो तीन तरह के रिस्पॉन्स आए। पहला रिस्पॉन्स थोड़ा एक जड़ टाइप का रिस्पॉन्स था, वो ये था कि लोगों ने कहा कि JNU का एक आइडिया है जिसके ऊपर बाहर से अटैक हो रहा है, तो now we have to preserve that idea. उन्होंने एक्चुअली उसके अंदर कोई मतलब गतिशीलता या फिर रचनात्मकता नहीं दिखाई। उन्होंने एक JNU का बहुत ज़्यादा रोमांटिसाइज कर लिया और उसको एक इमेज लेके बैठ गए कि इसको प्रिजर्व करना है। इस तरह की बातें बहुत आपको JNU के थ्रू देखने को मिलेंगी। उसके बाद एक दूसरा आइडिया था, यहाँ अंदर भी एक रियलाइजेशन हुआ, मतलब this is politically divided actually obviously. So एक दूसरा रिस्पॉन्स ये हुआ कि JNU अभी तक ऐसा था तो अब इसको बदलना है, तो बदलना है तो पूरा ही बदल देना है इसको, मतलब एक एक छोर पे था तो इसकी पॉलिटिक्स को दूसरे छोर पे जाना चाहिए, ये दूसरा रिस्पॉन्स था। मुझे लगता है ये भी मतलब उतना क्रियान्वित नहीं हो पाया जितना मतलब सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। बट तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्स ये था कि यहाँ की कम्युनिटी में कुछ लोगों ने देखा कि अभी तक एक आइलैंड बना हुआ था JNU, तो now we have to build bridges with the with the world outside. तो ये मुझे लगता है सबसे इंपॉर्टेंट काम ये होना है, ना तो JNU को रोमांटिसाइज किया जाए कि इसका एक इमेज है जिसके ऊपर समाज कोई मतलब अटैक कर रहा है और इसको मतलब एक रीफाई कर दो, उसका इमेज बना के उसको प्रिजर्व करने लगो, ना ही ऐसा कि उसको पूरा मतलब ख़त्म ही कर दो, क्योंकि ये भी अंदर रिस्पॉन्स था कि सब कुछ चेंज करना चाहिए, अब सब कुछ उल्टा होना चाहिए। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है वो यही है कि जो अभी शायद मतलब मैंने भी करने की कोशिश की है और काफ़ी और लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि rather than becoming an island inside, मतलब एक द्वीप बनने की जगह बाहर तक मतलब अपनी बात पहुंचाओ कि हम ये कर रहे हैं, ऐसा मतलब हम चाहते हैं करना, एंड वी मतलब यहाँ की जो अंदर की कम्युनिटी है वो बाहर से एलियन नहीं है, वहीं से आई है और वहीं वापस जाना चाहती है। तो इसके लिए ऑब्वियसली सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि सबसे पहले तो अपना यहाँ पे जो रिसर्च वगैरह एकेडमिक काम है उसको सबसे सुदृढ़ तरीके से किया जाए, सबसे अच्छे तरीके से किया जाए, और सबसे ज़्यादा कम्युनिकेशन की जो गैप थी बाहर में और अंदर में, जो कम्युनिकेशन का सबसे बड़ा गैप था उसको ब्रिज करने की कोशिश है जो है, मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉमिस उसमें दिखता है, जो तीसरी मतलब द थर्ड वे जो है ब्रिजिंग।
कुछ जोड़ना चाहेंगे?
मैं तो अभी यही बोलना चाहता था कि मैं तो एक्चुअली न्यू आया फिर भी लेकिन ऑब्जर्व कर रहा हूँ चीज़ें कि ये जो रिस्पॉन्स हुआ मतलब ये जो जैसे कि बता रहे थे अभी कि जो ये जो अटैक हुआ तो फिर अंदर से भी एक लोगों को रियलाइजेशन जैसे कि अभी ये प्रियांक भाई बताएँ, ये अभी यहाँ पे आईआर सोसाइटी कुछ लोगों ने स्टेबलाइज किया और उनका डिस्कशन काफ़ी में काफ़ी अच्छा होता है। अगर आप आईआर सोसाइटी के ब्लॉग को चेक करेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ यहाँ पे कुछ अच्छा डिस्कशन हो रहा है और कुछ एडिशन हो रहा है, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी का डिस्कशन हो, चाहे वो इंटरनेशनल पॉलिटिकल थ्योरी के बारे में चर्चा हो। तो ये है और दूसरा और मतलब एक हाँ एक चीज़ और है कि फिर उसके बाद एक आजकल में एक फेमिनिस्ट सोसाइटी भी यहाँ पे चलना शुरू हुआ है। वो फेमिनिस्ट चीज़ों के बारे में चर्चा करते हैं, वुमेंस के राइट के बारे में, वुमेंस के बारे में जो बुक्स हैं। तो इससे ये हो रहा है कि फिर से यहाँ के कुछ लोग ऐसे हैं जो वो चाहते हैं कि एकेडमिया में कंट्रीब्यूट करें और फिर से JNU करना। जैसे कि मेरे जैसा अभी नया स्टूडेंट जो कि अभी फ़र्स्ट ईयर में है, उसको भी लग रहा है कि मैं तो हमेशा इस बात को जब जिस समय में ये क्वेश्चन भी हो रहा था तो मैं ये बोल रहा था कि ये क्वेश्चन पूछना ज़रूरी था, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछते हैं किसी इंस्टीट्यूशन तो इंस्टीट्यूशन स्टेबलाइज हो जाता है एक जगह पे, उसमें बदलाव नहीं आता। जैसे कि हम JNU में हम लोग को सिखाया जाता है ना कि आप सवाल कीजिए सोसाइटी से, क्योंकि अगर आप सवाल करेंगे सोसाइटी से तभी सोसाइटी में बदलाव होगा। तो सेम चीज़ अप्लाई होता है JNU पर भी। अगर आप JNU से सवाल करते हैं तब JNU कम्युनिटी अब फिर से जैसे कि आ, जैसे कि एसआईएस में अभी हो रहा है, तो अब JNU कम्युनिटी उसके बारे में फिर सोचना शुरू किया और चाहता है कुछ एडिशन करे। अब वो नहीं चाहता कि मैं बैठ के रहूँ। कुछ न्यू स्टूडेंट जैसे मेरे साथ आ रहे हैं, वो लोग ऐसे ही सोच रहे हैं।
तो काफ़ी अच्छा लगा चंदन जी आपसे बात करके। अ, अभी हम कहाँ जाने वाले हैं प्रियंक भाई?
अभी हम ट्रिपल एस की तरफ़ रुख करते हैं। अभी तक हम S I S school of social science अभी तक हम एस I S की बातें ज़्यादा की हैं तो थोड़ा समाज के बारे में बात
School of social sciences. हम्म। सबसे इंटरेस्टिंग स्कूल JNU का।
हाँ।
कहेंगे आप जैन है ऐसा?
कौन सा?
triple S
S S S
triple S सब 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 स्कूल अच्छा है।
हमारे लिए तो एस I S हमारे लिए एस I S सबसे बेस्ट।
हम हम कैसे बोलें उसको? मतलब मेरे लिए है कि सब अच्छा है सब अच्छा कर रहे हैं।
और
अच्छा अगर आपका इशारा कहीं और है तो ठीक है उसको आप एक्सप्लोर खुद से कीजिए।
एक्चुअली मैं जब यहाँ पे
मैं आपको हाँ तो उसके लिए आपको
वही करने आए हैं।
और एक्चुअली मैं बोलूँगा आप थोड़ा सा साफ पे भी जाइए, क्योंकि मैं यहाँ पे आया,
ऑल द बेस्ट
कहाँ पे?
यहाँ पे school of arts and aesthetic है।
अच्छा।
मतलब मैं जब बाहर में था तो हमको पता भी नहीं था कोई school of arts and aesthetic होता है। जब मैं यहाँ
और उसका एक लड़का अभी Cannes festival Cannes film festival में उसका कोई मूवी डॉक्यूमेंट्री बनाया था जो वहाँ अवार्ड भी हुआ है उसको अभी अभी वो प्रेजेंटली स्टूडेंट है अभी और उसको अवार्ड मिला। आज ही न्यूज़ देख रहे थे अभी जस्ट न्यूज़ आई है कुछ देर पहले तो।
चलिए वहाँ पे चलते हैं कुछ और लोगों से बात करेंगे।
वहाँ पे आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ मिलेगी।
ये अच्छी conspiracy theory है भाई इसको पढ़ लेते हैं।
Conspiracy theory ले लीजिए एक।
तो अभी हम एग्जिंग एग्जिम बैंक लाइब्रेरी यहाँ पे हैं। इतनी धूप है बाहर पर यहाँ पे आके थोड़ा अच्छा लग रहा है। तो एक बात तो है JNU की कि इतने सारे पेड़ हैं तो टेम्परेचर जो दिल्ली का है उससे थोड़ा सा मेरे ख्याल से तीन डिग्री।
हाँ तीन डिग्री तो आराम से। बिल्कुल नीचे रहता है।
तो अगर कोई सुन रहा है सरकार में तो पेड़ लगाइए ताकि दिल्ली का टेम्परेचर चार पाँच डिग्री कम हो।
राइट
तो प्रियांक जी अभी हम आ, क्या बात करने वाले हैं? आप इंट्रोडक्शन देने वाले थे।
अभी हम अखिलेश भैया के साथ हैं और अखिलेश भैया की स्टोरी थोड़ी सी मेरे जैसी है कि पहले इंजीनियरिंग किया, उसके बाद अंतरात्मा की आवाज़ सुनी और फिर थोड़ा ब्रांच शिफ्ट किया, सोशल साइंस पढ़ने लगे। अखिलेश भैया JNU में काफ़ी समय से हैं, मेरे से तो लगभग मतलब पाँच छः साल पहले से हैं और मुझे लगता है कि JNU में अखिलेश भैया को भीष्म पितामह का दर्जा दिया जाना चाहिए। <laughs> उनको आ, हम सभी लोग जो हैं हम काफ़ी we look up to him and we take a lot of motivation from him और हम उनको प्यार से सब लोग बाबा संबोधित करते हैं तो उनको हम लोग भी मतलब बाबा भी बोल सकते हैं।
बाबा बोलने का क्या ज्ञान बहुत भंडार है इनके पास।
हाँ बाबा कहने का मतलब मोस्टली ज्ञान के बारे में ही है। जैसा मैंने बोला यहाँ के भीष्म पितामह हैं तो काफ़ी सारा ज्ञान है और ज्ञान देने में तत्पर भी हैं बाबा तो <laughs> इनसे बातचीत की जा सकती है अच्छे से।
आ, तो मैं बोल सकता हूँ आपको बाबा?
अरे नहीं आप जो मर्ज़ी है वो बोल सकते हैं बाबा बोलेंगे तो अच्छा ही लगेगा सारे लोग वही बोलते हैं कोई बात नहीं।
आ, तो आप काफ़ी जैसे प्रियांक ने बताया कि काफ़ी सालों से आप यहाँ पे हैं।
हाँ।
आ, तो आपने काफ़ी देखा है कि कई फेजेस जो हैं पिछले कम से कम सात साल में तो बहुत ही बदलाव सा देखने को मिला है काफ़ी घटनाएँ घटित हुई हैं।
हम्म। हम्म।
तो कैसे आप इस ट्रांजिशन को देखते हैं कि पहले ये जो JNU था और अब का JNU कितना फ़र्क है?
हम्म। देखिए मैं सिर्फ़ सात सालों वाली बात पे नहीं जाऊँगा मैं ओवरऑल देखता हूँ क्योंकि अगर वैसे देखें तो जैसे बोलते हैं ना change is the only permanent तो उसमें क्या होता है चेंज तो कंटिन्यूअस है। तो आ, कई फेजेस रहे जैसे जहाँ से मैं देखता हूँ JNU को मतलब JNU में जो चेंज आए एकेडमिक साइड अलग है लेकिन जो यहाँ पे स्टूडेंट कम्युनिटी था उसका एक लाइफ था उसके कुछ एस्पिरेशंस थे एज ए कलेक्टिव उसका एक मीनिंग हुआ करता था उसमें भी काफ़ी चेंज आया। तो जहाँ से मैं देखता हूँ वो है 2008 मैं तब नहीं था यहाँ पे उसके थोड़े बाद आया। लेकिन वहाँ जब कि लिंगदोह कमेटी के रिकमेंडेशंस JNU में आते हैं और उसके बाद से क्या होता है कि जो ओवरऑल स्टूडेंट पॉलिटिक्स थी वो कमज़ोर पड़ने लगती है। और वो एक मेजर एक वाटरशेड मूवमेंट रहेगा पूरे JNU के हिस्ट्री में, जहाँ पे कि कहीं ना कहीं एंटिसिपेटेड था कि five years down the line ten years down the line आपको ऐसी सिचुएशन ज़रूर दिखेगी जहाँ पे चीज़ें जो है केओटिक हो जाएँगी। क्या होता है कि इंस्टीट्यूशन जब बनता है तो सब इंस्टीट्यूशन का आप देखेंगे मतलब कुछ भी हो मतलब किसी की भी वेबसाइट खोल लीजिए सीबीआई की या मतलब किसी भी ऐसे मतलब रॉ की खोल लीजिए, उसमें हमेशा एक रहेगा ना मिशन एंड ऑब्जेक्टिव्स है ना, एक विजन एक रहता है, तो किसी भी चीज़ का एक मिशन रहता है। तो JNU का भी मिशन था। अब मिशन एक तरह से तो यही था कि एकेडमिक एक्सेलेंस हो और ऑक्सफोर्ड के मॉडल का कुछ बने, और वो सारी बातें थी जब शुरू हुआ। और अगर वैसे मॉडल का कुछ बने तो फिर एक चीज़ और होता है कि समाज को क्या दे रहे हैं। तो एक ये भी था कि भाई एक मॉडर्न रेवोल्यूशन आए, एक सोशल चेंज आए जो कि लोगों की लाइफ को बेटर करे, इंडिविजुअल फ्रीडम को बढ़ाए, और वो सारी बातें थी। उस लाइन पे चल रहा था और उस लाइन पे चलने में जो भी JNU या यहाँ के स्टूडेंट पॉलिटिक्स का रोल था वो एक समय तक रहता था कि चलो उसमें सकारात्मक कुछ करो, ठीक है। लेफ़्ट राइट की डिबेट तो हमेशा थी और ये था कि भाई दोनों अपने स्पेस के लिए लड़ते थे, जितना लड़ते थे, जितना कामयाब होते थे, जितना जिस जिस आ, क्या बोलते हैं कि अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को लुभा पाते थे उतने वोट्स मिलते थे और उतना पावर में रहते थे। वो तो अलग कहानी है कि जो वोट वोट और इलेक्टोरल डायनेमिक्स था, लेकिन वो बात चल रही थी। सडनली एक फ़ेज़ आता है जो कि 2008 के बाद मेरे हिसाब से 15-16 तक तो कुछ करके सस्टेन कर रहा था। उसके बाद जो चेंज आता है उसमें यही होता है कि आप स्टूडेंट लीडर्स ढूँढने निकलते हैं, आपके पास ऐसे लोग नहीं रह जाते हैं जो कि किसी बात को कोहेरेंस के साथ बता ले जाएं। उनका डिक्शन ख़राब हो चुका है। और एक चीज़ और हो चुका है कि ज़्यादातर पहले क्या होता था, ऐसा बोला जाता था कि what JNU thinks today India thinks tomorrow. ये कहानी थी कि JNU पहले सोचता था और यहाँ से डिस्कोर्स निकल के कहीं बाहर जाता था। अब क्या हो गया है कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स कमज़ोर हो गई, जो मेंटोर्स थे जो टीचर्स के रूप में या प्रोफेसर्स के रूप में, उनकी भी पोजीशन थोड़ी कमज़ोर हो गई। अच्छा, जो ओल्ड ब्रास था वो रिटायर भी हो गया बहुत सारा। अब ये एक ऐसा क्राइसिस का दौर आया कि यहाँ के लीडर्स, क्योंकि अपने में कोई ख़ास ऐसा मतलब बोलते हैं कि किसी फाउंडेशन पे वो बेस्ड नहीं थे, कोई स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन नहीं थी, तो एक ऐसा दौर आया कि यहाँ से बात बाहर जाती थी, अब यहाँ के लोग बाहर से लेने लगे, बाहर का डिस्कोर्स यहाँ आने लगा।
जैसे?
जैसे जैसे यहाँ से डिस्कोर्स बाहर जाता था कि पहले मतलब एक चर्निंग होती थी इंटेलेक्चुअल लेवल पे।
लेकिन मैं जैसे पूछ रहा हूँ कि बाहर का क्या इम्पोर्ट जो नैरेटिव इम्पोर्ट हो रहा है वो क्या है?
हाँ, नैरेटिव इम्पोर्ट, देखिए सबसे पहली बात तो ये नैरेटिव इम्पोर्ट जो था, JNU में एक अलग सा कल्चर था जो कि जिसका कि डायलेक्टिक्स को तो मानते थे, और डायलेक्टिक्स तो रहेगा ही, जहाँ एकेडमिक्स है डायलेक्टिक्स रहेगा, लेकिन डायलेक्टिक्स जो था नेसेसरीली एनिमोसिटी में नहीं बदलता था। धीरे धीरे क्या हुआ कि सिक्सटीन सेवनटीन के, अच्छा एनिमोसिटी का जो एक तरह से जन्मदाता होता है वो क्या होता है, अज्ञानता। अज्ञानता में डूबा हुआ आदमी ही किसी को एनिमी मानने लगता है। क्यों? क्योंकि फिर वो आर्ग्यू नहीं कर सकता, वो किसी बात को आर्ग्यूमेंट पे बेस नहीं कर सकता। इस वजह से क्या हुआ है कि एक लंबे समय से क्या हुआ कि बाहर से जो डायलेक्टिक्स थे और जो भी लेफ्ट राइट की समझ थी वो यहाँ इंपोर्ट हो गई। पहले उल्टा था, लेफ्ट राइट की समझ जो बाहर जानी थी या जो मीडिया में छपती थी, जो प्रणय रॉय बोलते थे, जो विनोद दुआ बोलते थे, वो यहाँ से ले जाके कुछ बोलते थे।
हम्म।
अब क्या हो गया है कि जो रवीश कुमार बोल रहे हैं उसको लेफ्ट बोल रहा है, जो अर्नब गोस्वामी बोल रहे हैं उसको यहाँ का राइट बोल रहा है, दोनों उनसे नॉलेज ले रहे हैं, उल्टा नहीं हो रहा है।
हम्म।
ये एक बहुत मेजर चेंज है और ये मेरे को लगता है कि काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण चेंज है।
काफ़ी दुर्भाग्य है इसमें। क्यों? क्योंकि आपकी यूनिवर्सिटी स्पेसेस होने चाहिए जो टॉर्च बेरर्स हों, जो फ्रंट रनर्स हों। आपके जो भी सोसाइटी के साथ संवाद हो रहा है, सोशल चेंज लाना है या नहीं लाना है, किस टाइप का सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि सोसाइटी में किसी भी पॉइंट पे आप देखेंगे तो फैक्टर्स तो इतने हैं कि एक साथ में उनको सही नहीं किया जा सकता, एक साथ में सब गलत भी नहीं होते हैं, सही कई कई फैक्टर्स होते हैं, केओस तो चल रहा होता है, उसमें एक रैंडमनेस होता है, बहुत सारी बातें। लेकिन हमेशा एक सपना तो होता है कि जो एकदम आखिरी लेवल का आदमी, अंत्योदय जिसको कहते हैं, उसकी भी लाइफ बेटर हो, कुछ बेटर तो हो। ये करने की, ये करने का जो एक गोल था, उसके रास्ते में जो ये क्राइसिस है कि अब नॉलेज यहाँ बिल्ड नहीं हो रहा है, बाहर से नॉलेज यहाँ आ रहा है, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
भैया क्वेश्चन है, एक मैं पूछ लेता हूँ हाँ।
इस
कि क्या ये JNU की ही परेशानी है या इसको आप ऐसा देखते हैं कि इंडिया में जो सोशल साइंस का पूरा वाइडर कंटेक्स्ट है उसमें ही कोई क्राइसिस आ गया है?
है है। ये ओवरऑल वाइडर कॉन्टेक्स्ट जो है सोशल साइंस का, उसकी एक, उसका एक रिफ्लेक्शन है। मुझे लगता है कि बहुत सारे बाहर की यूनिवर्सिटीज़ में ये प्रॉब्लम ऑलरेडी थी, JNU ही एक बचा हुआ था जो सबसे लास्ट में एक तरह से जो है ना कि सोशल साइंसेस की क्राइसिस। बिकॉज़ क्या होता है कि जो आपके एस्पिरेशंस होते हैं, बचपन से एस्पिरेशंस कैसे बनते हैं, स्कूल से बनते हैं। अब इसमें देखिए एक हिस्ट्री में जाना चाहूँगा मैं, इसमें थोड़ा जो नेहरू जी की पॉलिसी थी उसको भी थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ करेंगे, बिकॉज़ ये पर्सिवल स्पीयर के थॉट में भी है। पर्सिवल स्पीयर में आप अगर पढ़िएगा तो उसमें वो स्पेशल एक सेक्शन में इसको एड्रेस करते हैं, पर्सिवल स्पीयर।
क्या?
हाँ, तो इसमें क्या है कि देखिए नेहरू जी ने हायर एजुकेशन के लिए बहुत कुछ किया, ये आता है, है ना, आईएम्स बनवा दिया, आईआईटीज़ बनवा दिए, सो कॉल्ड JNU भी उनका सपना था, सब कुछ था, सब कुछ था, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे, करना ही था, ठीक है, अच्छी बात है। जो प्राइमरी एजुकेशन था उसको पूरी तरह से निगलेक्ट किया। अब एक क्या हुआ इसमें प्रॉब्लम आप देखिएगा कि गांव में प्राइमरी एजुकेशन के नाम पे वही पेड़ के नीचे वाला वो रह गया, मास्टर जी एक पंडित जी रहेंगे, वो डंडा मारेंगे, यही पढ़ाई होती रही लंबे समय, आज भी होती है गाँव में, आज भी यही सिचुएशन है। शिक्षा मित्र वित्र बहुत सारी चीज़ें की गई, बट जो ओवरऑल प्राइमरी एजुकेशन का सेक्टर है वो कोई बहुत उछाल नहीं ले पाया। अब इसमें क्या हुआ कि एक बड़ा डिवाइड आ गया। डिवाइड कैसे आया कि जो कुछ एक ये था कि इंटरनेशनल स्कूल, मॉडल स्कूल या क्रिश्चियन मिशनरी के सेंट मैरी, सेंट जोसेफ, ये जो थे ये एक मॉडर्न एजुकेशन देते थे और गांव में पेड़ के नीचे वाली पढ़ाई होती थी। तो क्या हुआ कि जो एस्पिरेशंस बनने लगे ना, क्योंकि वो तो पहले पाँच साल में ही बन जाते हैं, दस साल में बन जाते हैं, वो एस्पिरेशंस ये हुए कि नॉलेज, लिबरल थॉट और बहुत लॉफ्टी आइडियाज़, उसके पीछे मत जाओ, पकड़ो, कुछ करो, कुछ ट्रेड सीखो, नौकरी करो। मैं खुद उसका एक विक्टिम हूँ, क्योंकि मैं जब सेंट स्टीफेंस आया मैथ्स ऑनर्स लेके, तो ये था क्या मैथ्स ऑनर्स करना है और मैथमेटिक्स में कुछ एक इक्वेशन तो मेरे नाम से होगा एक दिन, मतलब ऐसे सब तो ट्वेल्थ के समय मैथमेटिक्स ही एक मतलब वो था, एक मतलब क्या कहते हैं, मतलब आ, सपना था कि हाँ कुछ करना है, नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि वही पेरेंट्स का सेम वही मिडिल क्लास थिंकिंग, नहीं नहीं वो छोड़, बीटेक कर और अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा, बढ़िया लाइफ हो जाएगा। किया, दो चार साल पाँच साल उसमें बर्बाद किया, फिर आया JNU. तो ये ये चीज़ होती है, एस्पिरेशंस वहाँ बिल्ड हो जाते हैं। जब एस्पिरेशंस वहाँ बिल्ड हो जाते हैं तो सोशल साइंसेस के लिए जो लोगों के मन में एक वो होना चाहिए कि मतलब आगे जाके इसको क्रिटिकली हम देखेंगे, इस प्रॉब्लम का क्या एनालिसिस हो सकता है, क्या सोल्यूशन हो सकता है, उस चीज़ को सोचने वाले जो यंग माइंड्स होते हैं, पंद्रह की, सोलह की, अट्ठारह की उम्र में जो बात लोगों को हिट करनी चाहिए, उसका जो टोटल नंबर है, तादाद है, वो एकदम घटा हुआ है। क्यों? क्योंकि आप दे ही नहीं पा रहे ना। अगर प्राइमरी एजुकेशन पे खर्च करके उस समय उसको कहीं पे कुछ एक आप स्टार्ट मतलब कुछ एक वो दिया होता, क्या कहते हैं,
इन्वेस्टमेंट उसमें।
इन्वेस्टमेंट किया होता, हाँ, तो अगर वो चीज़ किया होता ना, तो मुझे लगता है कि आज भारत पूरा कम्प्लीटली देश देश ही अलग होता। वो चीज़ किया ही नहीं।
हम्म।
आपके जो एस्पिरेशंस थे एक तीन जनरेशन तक यही बिल्ड होते रहे कि हाँ कुछ करके कुछ एक जॉब पकड़ लो, प्लम्बर फिटर का भी काम सीख लिया तो आगे लाइफ तो चली जाएगी। ये जो एक एस्पिरेशन दे दिया। और कुछ एक होता है जो दून स्कूल में पढ़ते हैं, कुछ एक होता है जो बड़े किसी मिशनरी स्कूल में पढ़ते हैं, एकदम एक्सेंट लगा के इंग्लिश बोलना जानते हैं, उनके पल्ले पड़ता है कि हाँ ठीक है, आपके पास सारी रिसोर्सेज भी हैं, घर वाले तैयार हैं, थोड़ा स्ट्रगल आप करेंगे भी तो फ़र्क नहीं पड़ता, खाने पीने को तो घटेगा नहीं, अब आप चलिए आगे बढ़िए और सोशल साइंसेज में कुछ कीजिए। इसमें दूसरी प्रॉब्लम भी आती है कि सोशल साइंसेज के पूरे ऑपरेट करने का जो डायनामिक है, या जो एक बोलते हैं ना कि सो कॉल्ड डिस्कर्सिव लॉजिक जिसको कहते हैं, तो जो डिस्कर्सिव लॉजिक है उसमें भी एक क्लास बेस्ड बायस रही जाता है। क्यों? क्योंकि आ ही रहे हैं एक क्लास से लोग। ये भी एक प्रॉब्लम है उसी जिसका रूट वही है कि प्राइमरी एजुकेशन को आपने थ्रस्ट नहीं दिया, और पहले कुछ फाइव ईयर प्लान्स में तो बिल्कुल भी नहीं दिया, और जब देना शुरू किया तब पॉपुलेशन इतनी हो चुकी थी कि मतलब एक दिन में तो कोई चमत्कार होगा नहीं। और अभी तो कंडीशन क्या है, मतलब उस पर कुछ स्पेशल कमेंट नहीं रहेगा, ये तो पूरे पचास साल की बात है। तो मुझे लगता है कि जो प्रॉब्लम है डीप रूटेड है, सात साल में इतना कुछ नहीं है। हाँ, सात साल में उसका इफेक्ट हम देख रहे हैं क्योंकि हम JNU में हैं, तो यही है मेजर।
अच्छा एक क्वेश्चन और है। आपने बोला कि ये सब प्रॉब्लम्स थी। मान लीजिए अभी सोशल साइंस का एक कोई स्पेशल लॉजिक होता है एक सोसाइटी में अभी सोशल साइंस इंडिया के लिए क्या कर सकता है?
हम्म। मुझे लगता है कि देखिए क्या होता है, जब बोलते हैं ना कि एक इसमें एक सुभाषित होते हैं ना संस्कृत में, तो सुभाषित भी है एक ऐसा कि मतलब जब प्यास लगे तब कुआँ मत खोदो, उसकी तैयारी पहले रखो। <laughs> तो ये जो है इसमें ये है कि आज मेरे को जहाँ तक लगता है कि जो एक क्राइसिस है ना, वो हिस्टोरिक क्राइसिस है। मतलब इसको हम देखते हैं ना, नॉर्मली क्राइसिस हम किसको मानते हैं, जब वॉर हो या कोई बहुत बड़ा इकोनॉमिक स्लो डाउन हो जाए या कुछ हो जाए। मुझे लगता है कि आज के डेट में जो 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 मुझे दिखता है, क्योंकि कहीं ट्रैवल करते हैं तो किसी से इंटरेक्शन होता है। कल ही बस में ट्रैवल कर रहे थे, किसी ने पी रखी थी, वो ज़बरदस्ती आके उलझ गए। उनसे निकलने के लिए हमें बोलना पड़ा कि भाई हम आ, सोशल साइंसेज़ के ये हैं और अब पढ़ाने का काम भी करते हैं दिल्ली विश्वविद्यालय में, और एक आ, मतलब हमको समझ है, आप इस बात को समझिए, उनको बड़ा एक्सप्लेन करना पड़ा। तो जो मेरे को दिखता है यहाँ पे वो ये है कि क्राइसिस जो है ना, आपके वैल्यू सिस्टम का बहुत बड़ा क्राइसिस है।
और आपका जो एक मेजर जो लोगों में पेशेंस होना चाहिए, आइडियाज़ के पीछे भागने की मतलब एक वो होनी चाहिए कि भाई आइडियाज़ पे हमको काम करना, आइडियाज़ के बारे में सीरियस रहना। सारे लोग इतना ज़्यादा उसमें चले गए कि कहीं से भी पैसा कमाओ, सही बोलो झूठ बोलो, थोड़ी सी बात में गुस्सा हो जाए, किसी भी बात में किसी को मार दो, कोई बात नहीं, खून बह गया तो क्या हुआ, मतलब ये जो चीज़ हो गई ना, इस पर काम करने की ज़रूरत है। अब ये वही है कि यहाँ तक बात जब नीचे आई है, अब कुआँ खोदने की तैयारी हम लोग कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ऑलरेडी ठीक ठाक टाइम जा चुका है, लेकिन फिर भी देर आए दुरुस्त है वाली बात है, जब आँख खुले तभी सवेरा वाली बात है। तो इसमें वही है कि आज के डेट में मुझे लगता है सोशल साइंसेस का सबसे पहला रोल तो यही है भारत में कि जो वैल्यू सिस्टम है उसको दोबारा रीइंफोर्स करना पड़ेगा। लोगों में ये सारी बातें तो जगानी ही पड़ेंगी। जो अच्छा, जो ऐसा हो गया ना, किसी को लगता है महाराष्ट्र सिर्फ मराठियों के लिए है, किसी को लगता है दिल्ली सिर्फ किसी के लिए है, ये सारी जो बातें हैं, इतना ज़्यादा जो डिसइंटीग्रेट हुआ पड़ा है ना सिस्टम, वो भी उसके पीछे भी यही है, क्योंकि आपके वैल्यूज़ और आइडियाज़ जो है उसके बीच में जो सिंक होना चाहिए वही नहीं।
तो ये जो नेशन बिल्डिंग का जो काम है वो एक सोशल साइंसेस की बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है एकेडमिया की, वो नहीं कर पा रहा है।
हाँ। बिल्कुल। राइट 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 नहीं कर पा रहा।
अच्छा, जो JNU का आपने कहा कि जो वो भी एक पतन की तरफ है, वो दिखता भी है, क्या उसमें 2015 में जो घटनाएँ हुई उसमें आप भी साक्षी थे?
हाँ। हम्म। सोलह में, हाँ हाँ।
हाँ, तो उसमें आ, कितना बड़ा रोल?
हाँ बिल्कुल रोल है उसका। आप देखिए, सबसे मेजर बात क्या हुआ कि मैं उसका विटनेस हूँ। नौ फरवरी को साबरमती में नारे तो लगे थे और मेरा 164 में उसमें गवाही भी है कि ये ये नारे लगे थे। मैं शायद 20 नारे उसमें लिखवाया था, जितना मुझे याद है वो तो स्टेटमेंट दिए भी एक लंबा समय हो गया। 20 नारे शायद मैंने याद किए थे और बाद में मुझे पता चला कि पुलिस ने टोटल 40 कुछ नारे आ, उसमें रखे हैं। तो यानी नारे तो लगे थे ये तो, और बहुत लंबी संख्या में। ज़्यादातर यही लगे थे कि मतलब भारत को या भारतीय समाज को कैसे तोड़ा जाए, ख़राब किया जाए, वो तो था। अब इसका जो रोल था वो यही था कि एक जो मतलब आप देखिए जब दौर ऐसा हो रहा हो, जैसे ये जो मैंने वैल्यू सिस्टम का एक क्रम्बल करने का एक एग्जांपल दिया, ये आज नहीं हुआ है, ये पंद्रह में भी था और कहीं 2005 में भी था ये, तो ये तो नया नहीं है। तो इसमें क्या था कि जिस पॉइंट पे JNU एक हेल्पिंग हैंड दे सकता था, एक जगह बन सकता था जहाँ से कि अच्छा थॉट निकल के बाहर जाता, इस टाइप के इंसिडेंट्स ने JNU को और भी बैकफुट पे डाल दिया। क्यों?
क्योंकि जो लोग आ रहे हैं वो एक उनके मन में भी ये है कि जाना चाहिए कि नहीं है, जो अच्छे लोग हैं।
हाँ। हाँ। नहीं जाना चाहिए। हाँ राइट। अच्छा, इसमें क्या हुआ, पेरेंट्स के मन में चला गया कि अपने बच्चों को भेजना है नहीं भेजना है। वो जो इमेज हो गई कि JNU में एंटी नेशनल्स रहते हैं, JNU में एंटी नेशनल्स नहीं रहते हैं, JNU में नेशनल मतलब जो भी नेशन बिल्डिंग है या देश का जो भी संरचना है या जो भी मतलब स्तरीकरण है या वर्ग संघर्ष, जो भी जिस पे भी बात होती है उस पर एक डिबेट होती है, तो उसको एंटी नेशनल होना नहीं बोलते हैं, लेकिन इमेज ऐसी बनी। और इसमें वो बात जुड़ी हुई है जो मैं अभी कह रहा था कि पहले ये होता था कि JNU में थॉट बनता था, बाहर जाता था। अब क्या हो गया कि बाहर का जो वो है, जो रिफ्लेक्शन है वो JNU पे आ रहा है और इससे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है।
कॉपी पेस्ट हो रहा है।
क्यों? बाहर के लोग सोचने लगे कि JNU में एंटी नेशनल्स रहते हैं। तो एक तरह से क्या हुआ कि JNU के पास, और वो वाली जो बात मैंने बोली कि स्टूडेंट पॉलिटिक्स क्रम्बल कर चुकी है, एकदम जीरो हो चुकी है। अब यहाँ पे JNU में फेस ही नहीं रहा ऐसा जो ये उठ के उनसे बोल सके कि नहीं भाई एंटी नेशनल नहीं रहते हैं। ये एक चर्चा का विषय है और यूनिवर्सिटी स्पेस में नहीं होगा तो कहाँ होगा। हम ना नेशन को ख़राब करने के फेवर में है और ना ही ज़बरदस्ती अगर कुछ बुरा है तो यूलोजाइज करने के फेवर में। हम तो बोलते हैं कि सीधी सीधी बात रखो। क्यों? क्योंकि गांधी जी भी यही कहते थे, स्वामी जी भी यही कहते थे कि मतलब एक्स्ट्रा यूलोजाइज करके जबकि बात हो ही ना, ये तो फिर फेनेटिसिज्म होता है ना। तो फेनेटिक्स से भी हम दूर रहते हैं JNU में और चर्चा करते हैं। ये चीज़ बोलने के लिए फेस ही नहीं बचा। क्यों? स्टूडेंट पॉलिटिक्स को आपने वो कर दिया, लिंगदोह ला दिया। अब उसमें ढूंढना पड़ता है कि भाई आ, किसी की उम्र इतनी नहीं होनी चाहिए, कोई केस नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, कोई फाइन नहीं लगा होना चाहिए, तो इसको चलो लीडर बना दो, इसको चुनाव लड़ा दो। ऐसे तो कोई लीडर ही नहीं निकल रहा है। जो ऑर्गेनिक लीडर निकलते वो तो ख़त्म हो चुके हैं। और इसलिए क्या हो रहा है कि बाहर के लोगों की जो मानसिकता बन गई वो तो भाई मीडिया देखते हैं, वो पेपर पढ़ते हैं, चैनल्स देखते हैं, तो उनको भाई उनकी गलती नहीं है, उनको वो परोसा गया। मीडिया की भी थोड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसमें कि बात को कैसे ट्विस्ट किया जाता है, कैसा रूप देना था। बट कोई नहीं, ठीक है, मीडिया का लॉजिक एक अलग है, उस पर अलग चर्चा हो सकती है।
ये सवाल मैंने इसलिए भी पूछा क्योंकि जब कन्हैया कुमार यहाँ से निकल के लीडर बन गया, टिकट भी मिल गया और अब तो कांग्रेस में चला गया है, मेन स्ट्रीम हो गया है, उस तरीके से एक अटेम्प्ट हो रहा है कि हम भी कोई जो लोकल पॉलिटिक्स कर रहे हैं कि हम जितना उपद्रव मचाएँगे यहाँ पे तो हम भी हम भी मीडिया में आएँगे तो हमारे को भी टिकट मिल सकता है कल को।
हम्म हम्म हाँ। राइट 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 हाँ।
क्या ये भी एक प्रवृत्ति आ गई है?
हम्म। हाँ, ये बिल्कुल आ गई है। ये बहुत अच्छा हुआ जो आपने पूछा, हो सकता है मैं मिस कर जाता इस पॉइंट को। बहुत अच्छा है क्योंकि स्टूडेंट लीडर्स को जब ढूंढना पड़ता है ना, तो एक चीज़ और होती है कि जैसे पहले क्या था ना, कन्हैया कुमार या जितने भी लोग एस्पायरिंग लीडर थे, एक समय था कि आपको ऑर्गेनिकली कुछ कुछ मतलब आ, क्या कहते हैं, स्ट्रगल करके या कहीं पे खुद को प्रूव करके या किसी सोशल अरीना में खुद का कोई काम करके उससे आना पड़ता था, जिसको बोलते हैं ना एकदम ग्रास रूट्स के लेवल पे। नहीं तो JNU में पीएचडी फोर्थ ईयर क्रॉस हो जाता था, आप पर्चा ही लगाते रह जाते थे।
हम्म।
ऐसा नहीं था कि आपको मतलब आप पीएचडी में हैं और इस साल आपको लड़ना ही है, आपका तीस साल ख़त्म हो रहा है या वो लिंगदोह वाली एज ख़त्म है तो आपको लड़वा देना, ऐसा कुछ नहीं था। बहुत लोग यहाँ पे अच्छे लीडर्स थे, अच्छी थॉट रखते थे, अच्छा लिख लेते थे, अच्छा बोल लेते थे, बट उनका समय निकल गया क्योंकि कुछ और लोग उनसे बेटर थे।
हम्म।
अब क्या हुए, कन्हैया वाले समय पे एक चीज़ तो ये हुआ कि if Kanhaiya Kumar why not me, ये एक क्वेश्चन सबके दिल में आया।
हम्म।
सबको लगता है कि कन्हैया कुमार तो ठीक है, एक एवरेज ऑर्डिनरी लड़का था और कोई बहुत हाई प्रोफाइल नहीं था, हम तो साथ भी रहे हैं, तो कोई हाई प्रोफाइल लड़का नहीं था, कोई बहुत अच्छा ब्रिलियंट नहीं बोलता था, कोई बहुत ब्रिलियंट तरह से नहीं लिखता था, जब वो बन सकता है मैं क्यों नहीं। ये जब जब वो एटीज़ में नाइन्टीज़ में जूलियो रिबेरो वाला जो ज़माना था बॉम्बे में, अंडरवर्ल्ड वाला, तो उसमें कैसे था कि अंडरवर्ल्ड में अगर नाम बनाना है तो पहले किसी का सुपारी लेके खून कर दो, जितने बड़े आदमी का खून करोगे उतना ज़्यादा नोटिस में आओगे, तो फिर भाई के पंटर्स वाले उसमें आ जाओगे, तो आप भी एक दिन भाई बन जाओगे। वही चीज़ हुआ कि जब एवरेज काम करके एवरेज सोच रख के, और उसमें कुछ बहुत हाई फ्लाइंग सी चीज़ नहीं चाहिए, कोई आपको बहुत अच्छा वोकैब भी नहीं चाहिए, कोई बहुत अच्छी नॉलेज की डेप्थ भी नहीं चाहिए, और फिर भी आप कन्हैया कुमार बन सकते हैं और दो तीन पार्टी चेंज कर लेते हैं दो तीन सालों में। वाह, क्या मतलब ये तो बना हुआ ग्राउंड है। हाँ, जाहिर सी बात है, लोगों के मन में ये बात आई है और यहाँ पे वो चीज़ है। बहुत सारे लोग उसके बाद भी यार किसी तरह से कुछ करो, कोई एक जेल में तो डाल दे, कुछ दो दिन भी, हाँ एक बार हम दो दिन भी किसी एफ I R में जेल में चले जाएं बस, तो बस हो गया, हम नेता बन जाएंगे। बहुतों ने कोशिश की, कुछ लोग गए भी, कुछ लोग क्या पता नहीं उसके बाद कितना लोग नेता बने, मेरा कंसर्न नहीं है, मेरा क...
कुछ लोग खाली चोटिल होके रह गए।
खाली चोटिल होके रह गए कुछ। हाँ अच्छा, एक चीज़ है, ये ऐसी बीमारी है जो दोनों साइड है, इक्वली है।
अच्छा।
हाँ ये दोनों साइड है, मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें कोई नैरेटिव या कोई आइडियोलॉजिकल डिवाइड है, कोई डिवाइड नहीं दिखता मुझे। सब साइड के लोगों को लगता है कि एक रिचुअलिस्टिक रूप में एक बोलते हैं ना, एक प्रॉब्लम को इग्नाइट कर दो। जब प्रॉब्लम को इग्नाइट कर दोगे तो कहीं ना कहीं तुम्हारा नाम आएगा, कहीं ना कहीं तुम मीडिया में आओगे, भले फंबल करो, भले वहाँ पे थोड़ा सा अजीब अजीब सा बोलो, भले तुम्हारा ये साफ पता चल जाए कि इससे पहले कभी बोला नहीं था, लिखा नहीं था। हाँ ऐसे ऐसे लोग हैं, आपने देखा ही होगा मीडिया में बहुत लोग जाते हैं JNU से सो कॉल्ड रिप्रेजेंट करते हैं, ना वो कोई विचारधारा को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, ना वो किसी बात पे कुछ बोल पाते हैं, ना हिस्ट्री पे, ना किसी बात पे। लेकिन हाँ जाएंगे ज़रूर, क्योंकि उनको मालूम है कुछ एक चर्निंग दो, बातों को ऐसे ट्विस्ट करो, घुमाओ, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो इंटरव्यू लेने आएगा ही। और कहीं भाई चलो पवन नाराजी आ गया या कोई आ गया तो हो गया, चलो जी न्यूज़ पे तो छप ही जाएंगे या रिपब्लिक पे चली जाएंगे, या फिर रवीश कुमार तो हैं ही, लेफ्ट वाला पर्सपेक्टिव दिखा, तो बस यही कहानी है। सबको लगता है कि हाँ भाई हम दिखेंगे, भले गंदे दिखें, दिखेंगे ना थोड़ा सा मतलब वो करके, वो फाउंडेशन लगा के या जैसे भी। <laughs> हाँ यही होता है, यही होता है। क्योंकि क्योंकि एक चीज़ एक चीज़ नहीं भूलना है ना कि जो भी है, हैं तो लोग वही ट्वेंटीज़ वाले या अर्ली थर्टीज़ वाले, वो सब जो बोलते हैं ना कि मतलब एक वो डॉल खेला हुआ, एक गुड्डे गुड़ियों का खेल खेला हुआ, एक सोच रहता है कि मतलब वो झिलमिल सितारों का आंगन होगा और ऐसा लाइफ होगा, वो सब अभी भी सोचते हैं लोग। और इसी से ये बात निकल के आती है कि हाँ चलो कन्हैया कुमार ये करके यार, अच्छा बहुत लोग बोलते हैं इस चीज़ को, अरे यार बेकार उसको जेल में डाला, वो नेता ही नहीं बनता। अरे तुम क्यों जल रहे हो यार? अब लोगों के अंदर ये बात आ रही है, इसका मतलब यही है कि उसको डाला, यार हमको भी डाल दो यार प्लीज़, कोई तो जेल में डाल दो। इसलिए हाँ उपद्रव करते हैं। कुछ बातें बहुत ही नॉन इश्यूज रही हैं यहाँ पे। अभी पिछले ही दिन रामनवमी को जो झगड़ा हुआ, मैं था वहाँ पे, बिल्कुल एमिकेबली बैठ के सुलझाया जा सकता था। रामनवमी के इशू में कोई बहुत मेजर इशू नहीं था उसमें कि नॉनवेज बनना है नहीं बनना है, इस पर तो कभी भी बात की जा सकती है। लेकिन वही था, सारे पक्षों को <laughs> लगता है कि थोड़ा सा दो उसमें आग डालो, थोड़ा सा घी डालो, थोड़ा तो आएगा, फिर जाएंगे मीडिया में, केस बनेगा, ये बातें होती हैं। तो बहुतों को ऐसा लगता है। अच्छा इसमें क्या होता है ना कि पार्टीज़ की गलती नहीं है, ना ही जो विचारधारा को लीड कर रहे हैं उनकी गलती, उनको पता भी नहीं रहता। जो सो कॉल्ड उसमें है मतलब लीडरशिप पोजीशंस पे, बहुतों को पता नहीं होता। इसमें कई बार होता है ना कि इंडिविजुअल जो अप्रोच होता है, इंडिविजुअल एफर्ट होता है, वही होता है। किसी इंडिविजुअल को लगेगा यार इसको उछाल देता हूँ, इस बार मैं नेता बनूंगा, ये है, ये बड़ा उससे चल रहा है। बहुत सारे लोग मेस में थोड़ी सी बात हो जाती है तो उसमें चले जाते हैं कि हाँ चलो प्रोटेस्ट कर देते हैं, कुछ कर देते हैं, थोड़ा सा मतलब हल्ला गुल्ला कर देते हैं, कुछ हो जाएगा, गार्ड से ही झगड़ा कर लो कम से कम। हाँ वो तो कोई ये हो गया कि हर एक छोटी चीज़ करो कि कुछ तो एफ आई आर बने, कहीं तो जेल जाएँ, कहीं तो नेता बने, और फिर जाके बोलेंगे JNU वाले, और फिर वो वाली चीज़ मतलब बोल पाएँ या ना पाएँ, भले बेइज्जती करवाएंगे लेकिन बोलेंगे ज़रूर। <laughs>
तो इसका सुधार कैसे हो सकता है?
देखिए सुधार तो जो मेरा देखा हुआ है वो सिंपल है। आपको पहले तो ये वाली चीज़ को वापस लाना पड़ेगा कि अगर आप JNU में हैं तो नेता बनने का मत सोचिए। नेता आप तभी बनेंगे जब आपके पास नॉलेज होगा, जब आप समाज को कुछ कंट्रीब्यूट कर पाएंगे। जब आप कंट्रीब्यूट ही नहीं कर पा रहे हैं तो नेता बन के भी क्या करेंगे। नेता बनने की जो डेफिनेशन है भारत में, ये भी देखा जाए तो इन्वर्ट हो गई है। पहले क्या थी कि नेता वो होता था जो समाज के लिए कुछ करता था। आज नेता का डेफिनेशन वो हो गया है जो एक टिपिकल वो उसमें बोलते हैं ना ट्राइबलिस्टिक जो टेंडेंसी होती है कि अपनी टीम बना ली कबीले वालों की।
अपनी टीम बना ली है सबने।
मतलब वो कबीलाई जो तरीका होता है ना कि मेरे चालीस फॉलोअर्स अली बाबा चालीस चोर, चुनाव तो मैं जीतूंगा ही, उसके बाद करूंगा क्या, कभी जवाब नहीं दूंगा।
हम्म।
किसी से पूछ लीजिए कि भाई तुमने किया क्या, जीते तो थे तुम पिछली बार, पाँच साल दस साल से यहाँ पे एम पी हो एम एल ए हो, किया क्या, किसी को कुछ नहीं बताना है। बहुत कम लोग होते हैं जो करना भी चाहते हैं। तो बात है कि JNU में अगर आप आए हैं तो सबसे पहला चीज़ है कि एकेडमिक्स। आपको अगर अभी कहीं कोई उठा के पूछे कि भाई एजुकेशन पे एमिल डरखाइम क्या बोलते हैं, तो बिना सांस रोके आपको दोनों बात उसका बोलना आना चाहिए कि भाई इंडिविजुअल डेवलपमेंट की और दूसरे समाज के लिए आपको काम आना चाहिए कलेक्टिव लेवल पे। ये अगर ऐसे बिना सांस रोके आप चीज़ों को नहीं जान रहे हैं तो फिर यहाँ पढ़ी क्यों रहे हैं? और अगर जिस दिन ये चीज़ जान जाएंगे आप उपयोगी हो जाएंगे अपने ही समाज के लिए, और जब हो जाएंगे अपने आप आपको लीडरशिप पोजीशन मिलेगा। इसको सही करने का एक ही तरीका है, मैं अगर यहाँ प्रोफेसर होता या हो जाऊँ कभी तो मैं तो यही कोशिश करूँगा कि students को पहली क्लास में ये इंट्रोडक्शन दिया जाएगी। आप यहाँ नेता बनने नहीं आए हैं, आप यहाँ नॉलेज के लिए आए हैं। जितना समय हो खटिए मरिए, लाइब्रेरी में समय गंवा दीजिए, जो भी करना है करिए, रात रात को जग के पढ़िए, लेकिन जो मिनिमम समय मिला है उसको पढ़ने में लाइए। जिस दिन नॉलेज हो जाएगी नेता भी बन जाएंगे, अपने लिए भी एक अच्छा फील आएगा कि हाँ हमको चीज़ें पता हैं। डिफरेंट लेंस से आप देखेंगे। क्या ज़रूरी है कि आप भी वैसे ही देखें जैसे बाहर में लोग देख रहे हैं? क्या ज़रूरी है कि जो दस पंद्रह परसेंट क्रिमिनल बैकग्राउंड के लोग अभी भी पार्लियामेंट पहुँचते हैं, आप उनका एक पार्ट बनना चाह रहे हैं? लोग तो पार्लियामेंट वैसे भी पहुँच रहे हैं, क्राइम करके भी पहुँच रहे हैं, आपको उनको रिप्रेजेंट थोड़ी करना है, आपको तो उनको रिप्रेजेंट करना है ना जो नॉलेज लेके पहुँच रहे हैं, जो समाज के लिए कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। ये एक मेजर चेंज है जो आपको मतलब जो देखिए चेंज मैं ये देख रहा हूँ, जैसे आपने कहा सात साल में चीज़ें, अगर सात साल में चीज़ें इतनी ख़राब हो सकती हैं तो पाँच साल में अच्छी भी हो सकती हैं, लेकिन स्टार्ट लेना पड़ेगा। पहली बात ये है कि हर बच्चे को एक ओपन सेशन करके ये बोलना होगा कि आप यहाँ नेता बनने नहीं आए हैं, आपको पढ़ना है और उस एक्सेलेंस पे जाना है जो कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड में बैठा लड़का कर रहा है, क्योंकि आज हर चीज़ अवेलेबल है।
मैं खुद पढ़ा हूँ, किसी कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड वाले से ख़राब नहीं हूँ। आप चाहें तो अभी ये पूरी बात उसी एक्सेंट में भी हो जाएगी, कोई बात नहीं है। हाँ अगर आप चाहें, क्योंकि अभी तो दो घंटा रोज़ लेक्चर देना होता है उसी मोड में, तो ये पूरी बात उसमें भी की जा सकती है। तो मैं ये कह रहा हूँ, ये तो खैर देखा है, क्लास में भी देखा है।
लेकिन ये तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है JNU का एक तो मीडिया को मत आने दो इंटरेक्शन मत कराने दो वो ऑक्सीजन बन गई है मेरे ख्याल से लीडर बनने के लिए।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ नहीं राइट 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 राइट।
तो वो भी एक बहुत बड़ा ज़रूरी है कि
हाँ देखिए इसमें थोड़ा सा अलग आ, मैं लूँगा। बिकॉज़ क्या होता है कि कहीं पे भी मीडिया को मना तो नहीं कर सकते, थोड़ा तो वो तो है मतलब क्योंकि मैं खुद अब इसमें अलग व्यूज़ हो सकते हैं, लेकिन मैं इंडिविजुअल फ्रीडम का बहुत बड़ा सपोर्टर हूँ, थोड़ा सा एडमंड बर्क से अगेंस्ट भी हूँ इस बारे में।
हम भी मीडिया में काउंट होते हैं क्या?
हाँ हाँ एक तरह से तो है ही, आज के डेट में हर कोई मीडिया है।
अच्छा।
तो मुझे लगता है कि व्यूज़ जाने चाहिए, मीडिया को आने दो, वो सारी बातें तो अपनी जगह पे। और देखिए मीडिया बिना कारण आएगी भी नहीं। मैं यही कह रहा हूँ कि वो जो कारण बनते हैं ना, जिस वजह से मीडिया आती है, वो एडमिनिस्ट्रेशन कंट्रोल कर सकता है। अगर हर एक लड़ाई, हर एक झगड़ा, हर एक बात कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन की जानकारी में ही होता है। रामनवमी वाला झगड़ा भी रेक्टर को पता था या कुछ ऑफिसर्स को पता था इस JNU के।
हम्म।
अगर इंटरवीन सही समय पे हो जाता और उसका सोल्यूशन दे दिया जाता तो मुझे लगता है वहाँ तक बात ही नहीं जाती और फिर लड़ाई नहीं होती। ये तो एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है। मीडिया को रोको या सेंसरशिप कंप्लीट नो रहता है मेरा उसके लिए, क्योंकि मैं जानता हूँ एक नॉर्मल दबा हुआ आदमी जहाँ पे उसको कुछ बोलना ही सब कुछ है, वो कुछ कर नहीं पा रहा है। वसंत कुंज में कोई 1500 करोड़ की प्रॉपर्टी उसकी नहीं है, लैम्बोर्गिनी जगुआर में वो घूम नहीं पा रहा है, उसके लिए कुछ बोलना ही सब कुछ है। और वो इतना दबा हुआ महसूस करता है कि मेस में खाना खाने, एक एक बुक है इस पे सोशली चैलेंज्ड, बहुत सारे लोग ऐसे बैकग्राउंड से भी आते हैं, सोशली चैलेंज्ड है वो, उनको मेस में खाना खाना भी बहुत अजीब सा लगता है क्योंकि बाकी लोग बहुत अजीब बात कर रहे होते हैं, वो यूटेंसिल्स भी उस टाइप के पहले देख रहे होते हैं, ऐसे बैकग्राउंड से आए होते हैं, इस टाइप का मतलब वाटर कूलर पहली बार देख रहे होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे बैकग्राउंड से। तो ऐसे किसी के लिए बोलना ही या कुछ अपनी राय रखना ही बहुत कुछ होता है। वो काम तो मीडिया कराती है, वो तो ठीक है, मीडिया आए ही क्यों, उस पॉइंट को तो आप रोक सकते हैं, है ना।
हाँ ये बात सही है ये बात सही है।
आप इस पॉइंट को रोक सकते हैं कि एफआईआर बन जाती है, मीडिया आ जाती है, एक मतलब ऐसा होता है ना कि एडमिनिस्ट्रेशन नॉन एग्जिस्टेंट है, ये दिखने लगता है, ये नहीं होना, राइट, बिल्कुल लगता है।
काफ़ी वीक लगता है।
अच्छा एक बात बताइए, जैसे
यहाँ पे तो गार्डों को भी पीट देते हैं क्या?
पीट देते हैं, हाँ मतलब पास्ट में हुए ऐसे इंसिडेंट कि पहली बात पीट देते हैं, दूसरा बात ये होता है,
और प्रोफेसर्स को भी जैसे कमरों में नहीं जाने देते अपनी लैब्स में नहीं जाने देते।
हाँ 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 इस टाइप का, हाँ बहुत सारा चीज़ होता है जिसको बोलते हैं ना सो कॉल्ड जो स्कूल लेवल पे लॉकडाउन्स हो जाते हैं। मतलब अभी तो लॉकडाउन बड़ा शब्द है, लेकिन JNU वालों को पहले से पता था, यहाँ कई लॉकडाउन्स होते थे, हाँ हाँ नाइनटीन में यहाँ लॉकडाउन था, तो हाँ इस टाइप के जो लॉकडाउन इम्पोज किए जाते हैं, तो ये है गलत है कि मतलब पिकेटिंग नहीं होनी चाहिए। और प्रोफेसर, एक चीज़ तो है कि एकेडमिक सफ़र तभी करता है जब आपका फोकस एकेडमिक्स नहीं रह जाता है, आपका फोकस लॉकडाउन हो गया, आपका फोकस, अच्छा प्रोटेस्ट क्या होगा कि कहीं किसी गाँव में किसी के साथ कुछ बुरा हुआ या मतलब किसी कम्युनिटीज़ में क्लैश हुआ उसके प्रोटेस्ट में आप फिजिक्स के एक प्रोफेसर को अपने लैब जाने से रोक रहे हैं या मोलिकुलर मेडिसिन में रोक रहे हैं तो इससे इसका क्या मतलब है?
हम्म।
कोई मतलब नहीं एकेडमिक्स कभी भी सफ़र नहीं करनी। और JNU का ये कल्चर था, चाहे कुछ हो जाता था, चाहे आसमान गिर जाए, बिजली गिर जाए, धरती फट जाए, लेकिन JNU में एकेडमिक सफ़र नहीं करता था। ये रीसेंट ट्रेंड है कि JNU में अब लोगों ने ये भी सोच लिया है कि ठीक है एकेडमिक्स भी सफ़र करने दो, सब बंद करके बैठ जाओ, लेकिन हमको अपनी पॉलिटिक्स चलानी है। वही Kanhaiya Kumar effect, उसको इस पर एक प्रॉपर बुक भी हो सकती है, the Kanhaiya Kumar effect. ये बिल्कुल है कि लोगों को ये लगने लगा है कि कुछ भी बकवास करो, कहीं पे भी कुछ थोड़ा सा मतलब एक प्रॉब्लम इंट्रोड्यूस करो, काश एफ I R बन जाए, हम जेल चले जाएं तो बहुत कुछ हो सकता है। हाँ, इसके लिए ये सब करते हैं, क्यों किसी प्रोफेसर से क्लैश हो जाएगा, उसने उसको थप्पड़ चला दिया, उसने उसको वो कर दिया, बन गए एफ I R, आप भी जेल चले गए, हाँ हाँ ठीक है।
हम्म।
तो फिर वहाँ से बोलना शुरू करेंगे, ये गरीब तबके के लोगों को, दलित वंचित लोगों को पढ़ने नहीं दिया जाता है, प्रोफेसर फलाना कास्ट से आते हैं, फलाना बैकग्राउंड से आते हैं, सारा नैरेटिव फिर बन जाएगा। इसीलिए करते हैं।
क्या ये ऐसा होना चाहिए कि जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स है उसमें कहीं ना कहीं एक लिमिटेशन होना चाहिए कि जो स्टूडेंट से रिलेटेड इश्यूज हैं कैंपस में या हॉस्टल में, मेस में, क्या वो ही उठाने के, वही चीज़ें उठानी चाहिए रादर देन कि पूरे देश में क्या हो रहा है या गाज़ा में क्या हो रहा है, इसराइल में क्या हो रहा है?
हम्म। हम्म हम्म। ओ, फिर से मतलब मैं एकेडमिक स्पेस में रह के तो ये नहीं कहूँगा, because क्या होता है कि हम तो सोशियोलॉजिस्ट हैं तो सारी चीज़ बहुत ज़्यादा रिलेटेड होती है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें आ गई ना, विजुअल इफेक्ट होता है, है ना, और कहीं ना कहीं से जो कॉग्निटिव इफेक्ट होता है। अब ये है कि मान लीजिए कि आप किसी को ये नहीं बोल सकते कि वर्ल्ड न्यूज़ मत पढ़ो, है ना, और वर्ल्ड न्यूज़ पढ़ने के बाद किसी के मन में क्या विचार जनरेट हो रहे हैं या उसका कंसर्न क्या बन जा रहा है, उस पर भी हम रोक नहीं लगा सकते। फिर इसको बोलेंगे ना, मतलब एक तरह से कॉग्निटिव या इंटेलेक्चुअल सेंसरशिप, वो नहीं करना है।
हम्म।
मुद्दा आप कैसा भी उठाइए,
उसको उठाने का तरीका है,
तरीका तरीका। दूसरी बात, सबसे पहली बात तो यही है ना कि इस बात को समझिए कि आप एक एकेडमिक स्पेस में डिबेट के लिए हैं, मारपीट करने के लिए नहीं है। राजा भैया वाली पॉलिटिक्स यहाँ नहीं करना है, मुख्तार अंसारी वाली पॉलिटिक्स यहाँ नहीं करना है, या हरिशंकर तिवारी वाली पॉलिटिक्स यहाँ नहीं करना है कि हाँ हम मुखिया हैं, हम भैया जी हैं, तो कैसे बोला भाई अपना एरिया है ये, ये सब वाली पॉलिटिक्स नहीं करना। हाँ कि अरे किसके आदमी थे, अरे वो चार गाँव तो अपना है, हाँ जाओ तू राइफल निकाल रहे, ये वाली पॉलिटिक्स जो है ये वहाँ चलने दीजिए। यहाँ पे वो हो गया है, लोग एरिया के लिए लड़ रहे हैं, टेरिटरी के लिए, वर्चस्व के लिए। अरे वर्चस्व की लड़ाई नहीं है ये, वो जो कौन पिक्चर आई थी वो शहर, श्री प्रकाश शुक्ल वाली, तो उस टाइप की लड़ाई यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। मेन बात है, आप गाजा पे ही चलिए बहस कीजिए, ये तो आईआर का स्टूडेंट है, ये बहुत अच्छी पकड़ है आईआर पे, तो गाज़ा का टॉपिक या कोई भी मतलब मिडल ईस्ट में कुछ हुआ या यूक्रेन में क्राइसिस है, बिल्कुल हो सकता है उस, बिल्कुल उस दोनों चीज़ पे हो सकता है राय भी आपकी बंटी हो, कोई बोलता है यूक्रेन सही है, कोई बोलता है रशिया का वो सही है, बिल्कुल हो सकता है।
मंथन होना चाहिए।
और ये बात इस इस हीटेड डिबेट तक भी जा सकती है कि भाई आप में एकदम वैमनस्य हो गया, झगड़े की कंडीशन आ गई, वहाँ तक भी ले जाइए, बट झगड़ा मत कीजिए।
डिबेट की जगह है, एकेडमिक स्पेस है, आपको अपनी बात आर्ग्यूमेंट से जीतनी है या हारनी है। एक बार आप हार गए तो अगली में जीत जाएँगे।
हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ फाइनैलिटी है, लास्ट है आज दुनिया खत्म हो जाएगी, ये डिबेट में हार गया कल से कैसे मुंह दिखाऊंगा। <laughs> क्योंकि ये जो, ये जो सोच है ना, ये जो इस टाइप की सोच है ना, ये भी उसी से आती है। क्यों समाज ने आपको गलत सिखाया पहले से, हर चीज़ में कॉम्पिटिटिव रहो, हायरार्की में सोचो, ये छोटा वो बड़ा, इससे एक, एक स्टेप आगे जाना है, one up man one, one up ऊपर जाना है, वन अपमैनशिप की जो स्पिरिट है बचपन से सिखाई जाती है।
हाँ।
आप भी क्लास में पढ़े होंगे, पिताजी मम्मी हमेशा तू टॉपर नहीं बना, तू सेकंड क्यों आया, फर्स्ट आना चाहिए, यही करते थे।
वो एक ज़रूरी भी है एस्पेक्ट, बट वो एक बैलेंस वाली बात है।
हाँ, बैलेंस होना चाहिए कि इस चीज़ के पीछे इतने अंधे मत हो जाओ कि हर चीज़ में इतना कॉम्पिटिटिव हो जाओ कि किसी दूसरे व्यू पॉइंट के लिए आपके पास कोई फ्लेक्सिबिलिटी परमिएबिलिटी ना हो, आप झगड़ा कर लें।
हम्म।
झगड़ा नहीं करना है, एकेडमिक डिबेट करनी है। आप पढ़िए ना भाई। देखिए एक बात बताइए, किसी भी डिबेट को कैसे जीतेंगे? इतनी देर से ये जो बात चल रही है कैसे चल रही है, कुछ पॉइंट्स है ना मन में, तो पॉइंट्स मन में आएंगे कैसे जब आप अध्ययन में ही नहीं जाएंगे। पहला पॉइंट तो अध्ययन है, फिर मंथन है, तब जाके कुछ आगे बात बढ़ती है।
हम्म।
और इससे क्या होता है कि इससे वो प्रोसेस जो है पूरी तरह से अपनी जगह पे आता है कि अध्ययन हुआ, मंथन हुआ, ये बातें छन के आई। अब क्या होगा कि JNU उस जगह पे दोबारा आ पाएगा कि हाँ JNU से थॉट निकला, अभी इसको आप समाज में अगर लेके जाएंगे तो कहीं ना कहीं एक्सेप्ट होगा। अगर उस जगह पे आप आएंगे नहीं, क्योंकि पढ़ ही नहीं रहे तो आएंगे कैसे। अब तो वही हो गया है कि उधर वो राइफल निकालो वाली पॉलिटिक्स कर रहे हैं, आप भी वही पॉलिटिक्स कर रहे हैं, तो फिर राजा भैया का थॉट ही बेटर है, फिर क्या राज ठाकरे का थॉट ही बेटर है, डिवाइड वाला, डिवाइसिव वाला, तो फिर JNU की जरूरत ही क्या है फिर।
हम्म, सही बात है। हम्म। बहुत अच्छी चर्चा है हुई। अभी हमको सोशल साइंसेस का तो काफ़ी लोगों से बात हुआ है, तो साइंसेस की तरफ चलते हैं।
हम्म, हम्म।
School of Molecular medicine.
molecular medicine.
बहुत बहुत धन्यवाद बाबा, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके।
Thank you, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद, अच्छा लगा बात करके।
जी चलते हैं। तो अभी हम डॉक्टर शैलजा मैम हैं, उनकी लैब में हैं। सोशल साइंसेस पे अभी तक बात हुई है, JNU में क्या होता है, अ, किस कैसे कैसे चेंजेस हैं, क्या उनका आइडिया है स्टूडेंट्स का। अभी हम साइंस डिपार्टमेंट में हैं, सेंटर फॉर मॉलिक्यूलर मेडिसिन, और डॉक्टर शैलजा यहाँ पे साइंटिस्ट हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं मलेरिया कैसे ख़त्म हो अ, देश से, उसके ऊपर। अ, मैम क्या इसमें इन्वॉल्वमेंट है, क्या चैलेंजेस हैं, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
ठीक है। So, uh, first of all thank you and it's a real pleasure to have you and you have and to know that you have a interest. आपका JNU में इंटरेस्ट है, JNU के स्टूडेंटों को आप कवर करना चाहते हैं, itself is a good idea. तो मलेरिया पे आने में, uh, ये स्पेशली आपको पता है कि malaria still is a very deadly disease और हमारे, uh, बच्चे स्पेशली जो ट्रॉपिकल एरियाज़ में हैं, जैसे उड़ीसा हुआ और even some places in Gujarat, Rajasthan में और ईस्ट नॉर्थ ईस्ट एरिया में अभी भी हमारे यहाँ पे काफ़ी मलेरिया की प्रॉब्लम है। और हम भी उस
उसका क्या कारण है? जैसे आप बता रहे थे कि चाइना में ख़त्म हो गया, इतना बड़ा देश है, श्रीलंका ने ख़त्म कर दिया, तो हमारे इधर अभी भी क्यों?
हाँ, आपको ये भी पता है कि हमारा देश काफ़ी डाइवर्स है और मलेरिया सिर्फ ह्यूमन की वजह से नहीं होता है, इसका वेक्टर है जो कि मॉस्किटो है। सो मॉस्किटो का प्रेवलेंस जब तक हम ख़त्म ना करें तो जो स्वच्छ भारत अभियान भी इसमें हेल्प करेगा, क्योंकि हमारे पास जो आसपास हमारा गंदे पानी का जो जमावाड़ा है, अर्बन मलेरिया भी होता है, जहाँ पे गंदगी है वहाँ पे मॉस्किटो है, मॉस्किटो ही मलेरिया को स्प्रेड करता है। जैसे आपको मलेरिया है और मुझे तब होगा जब आपको मॉस्किटो ने बाइट किया और वो मुझे बाइट करता है।
जी।
So spread of mosquito that is the transmission season. हम अक्सर देखते हैं कि जून जुलाई के बाद से अक्टूबर तक हमारे का हमारे को मलेरिया का मैनिफेस्टेशन ज़्यादा रहता है, क्योंकि उस टाइम में मॉस्किटो ज़्यादा है। तो मॉस्किटो पे भी रिसर्च हो रहा है, जहाँ पे आप चाहते हैं कि मॉस्किटो को ही आप इंसेक्टिसाइड से मार दें, तो जब वो मर जाएंगे तो ऑफकोर्स मलेरिया का, लेकिन इटसेल्फ मलेरिया को ख़त्म करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं।
हम्म।
आप या तो वेक्टर रिसर्च करें, मॉस्किटो को एलिमिनेट करें, या फिर आप दूसरी तरीके से ये कर सकते हैं कि वैक्सीन बना दें। तो मलेरिया का वैक्सीन आज तक नहीं है। आपने पोलियो का वैक्सीन देखा है, आपने चिकन पॉक्स का वैक्सीन देखा है, बट मलेरिया का वैक्सीन है नहीं, जबकि ये सौ साल से ये बीमारी हमारे साथ है।
इसका क्या कारण है कि इसका वैक्सीन नहीं बन पाया?
वैक्सीन के नहीं बनने का कारण भी साइंटिफिकली बहुत सारे हैं, जैसे मलेरिया जो पैरासाइट है वो बहुत क्लेवर है। वैक्सीन किसके अगेंस्ट बनता है? वैक्सीन एक प्रोटीन के अगेंस्ट बनता है कि कोई एक, जैसे कोविड का वैक्सीन है, स्पाइक प्रोटीन आपने सुना होगा, उसके अगेंस्ट हम एंटीबॉडी बना रहे हैं और हम that we are proposing as a vaccine, right.
जी।
Malaria के पास ऐसे भी प्रोटीन है जिसके अगेंस्ट आप वैक्सीन बना सकते हैं, लेकिन इट्स पैरासाइट बहुत क्लेवर है, वो एक टाइम में एक प्रोटीन को बाहर दिखाता है और उसके पास एक वार जीन, सिक्सटी जीन्स की फैमिली है, वो हर बार चेंज करता रहता है।
ओके।
आप किसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाएंगे?
हम्म।
So that is it is becoming very difficult. तो फिर आपको जो एलिमिनेशन प्रोग्राम है, it can be both ways. आप वैक्सीन एफिकेसियस नहीं होगी क्योंकि हर दिन पैरासाइट चेंज कर रहा है, आज इस प्रोटीन को आगे रख के वो ग्रो कर रहा है, दूसरे दिन दूसरे प्रोटीन को आगे कर रहा है, और आपका वैक्सीन तो एक ही प्रोटीन के अगेंस्ट है।
जी।
So it will not be that sustained solution. तो इसीलिए हम लोग का ये कहना है कि एलिमिनेशन प्रोग्राम में vaccine research, drug research as well as the mosquito research, इन सबको और सोशल अवेयरनेस। जैसे फॉर एग्जांपल आप गवर्नमेंट ने बता दिया कि आप मॉस्किटो बेड नेट यूज़ करें, लेकिन वो गांव-गांव तक कौन पहुंचाएगा? वो अवेयरनेस ही तो होना चाहिए। जैसे अभी हम अवेयर करा रहे हैं कि how to sanitize, how to use mask, तो मलेरिया एलिमिनेशन प्रोग्राम के लिए भी वो ज़रूर से चाहिए।
अवेयरनेस
अवेयरनेस कैंप चाहिए और सब, लेकिन साथ साथ रिसर्च भी चाहिए, क्योंकि जो ड्रग ऑलरेडी हैं वो ड्रग के लिए सारे मलेरिया पैरासाइट रेजिस्टेंट बन गए। तो जब वो रेजिस्टेंट हैं तो आपको नया चाहिए ताकि आप नए मेडिसिन से ट्रीट कर सकें, पर वो मेडिसिन भी एक्सपेंसिव नहीं होना चाहिए, क्योंकि you are talking about the poor country disease, so then you need to एक है कि वन डॉलर वैक्सीन या वन डॉलर ड्रग से ही आपको ट्रीट करना होगा मलेरिया के एलिमिनेशन के लिए।
जी। जी।
दूसरी कंट्री क्यों कर पाए? दूसरी कंट्री के सक्सेस के लिए ये हो सकता है, श्रीलंका छोटा है, हो सकता है उनका वो भी एक वो हो और अवेयरनेस था, उन्होंने वेक्टर को अच्छा कंट्रोल कर पाए और साथ के साथ सेम सिमिलर एग्जिस्टिंग ड्रग के साथ उन्होंने उस एलिमिनेशन प्रोग्राम को सक्सेसफुल होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
हम ये हम भी बहुत ही ज़्यादा ट्वेंटी थर्टी तक हम भी चाहते हैं हमारा भी एलिमिनेट हो जाए मलेरिया।
हम्म।
सो, हम भी बहुत होपफुल हैं, हमारा हमारे नेशनल प्रोग्राम्स भी ऐसे हैं जो हम कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है, डिपेंड्स कि एक के बाद एक उनसे कुछ सीख के अपना कुछ नया करके हम भी कर सकते हैं। तो ये
तो अभी आप इस लैब में के थ्रू क्या क्या कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं रिसेंटली।
जी, तो सबसे बहुत ही रिसेंट डेवलपमेंट जो मैं आपको बताना चाहती हूँ and I am really happy about it कि हमने एक स्वीट कैंडी का डिस्कवरी किया है। तो बेसिकली क्या होता है कि जब मलेरिया के जो ड्रग हैं वो बहुत बिटर होते हैं। शायद बचपन में आपको भी मलेरिया हुआ होगा, तो जो क्लोरोक्विन आप खाते हैं वो इट्स सो बिटर, बहुत ही कड़वी होती है, I should से कि कुछ ज़्यादा ही कड़वी होती है।
हम्म। खट्टी होती है काफ़ी। हम्म।
तो एलिमिनेशन प्रोग्राम में आप हर गांव में जाके हर बच्चे को प्रोफाइलेक्टिक के लिए, माने पहले से रोकने के लिए वो दवाई देंगे, कोई नहीं खाएगा, क्योंकि जब वो सफ़र करेगा तब वो मेडिसिन खाएगा।
हम्म।
लेकिन मेरी लैब का जो अभी एक रिसर्च है, ये हमने एक शुगर अल्कोहल होता है जो फोर कार्बन शुगर है, वो double the sweet of the normal sucrose है, मतलब उसका मिठास डबल है, और वो बिकॉज इट्स अ कंपाउंड, और वो कंपाउंड इवन जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं जो मीठा नहीं खा सकते उनके लिए यूज़ होता है, तो वो ऑलरेडी वो उसको खाते हैं, तो ये सेफ़ है।
हम्म।
और साथ के साथ व्हेन हम लोग ने जब टेस्ट किया उस कंपाउंड को लेके, हमने मलेरिया पैरासाइट जो हम लैब में ग्रो करते हैं, ह्यूमन मलेरिया पैरासाइट, उसमें उसमें टेस्ट किया तो वो it was killing the parasite.
हम्म।
फिर हमने फर्दर चूहों को भी मलेरिया होता है, उनके लिए चूहों का मलेरिया पैरासाइट होता है, उस पर हमने जब टेस्ट किया तो वो चूहों के भी पैरासाइट को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया।
हम्म।
और फिर हमने, क्योंकि मलेरिया जब आपको इन्फेक्शन होता है तो ब्रेन में भी चला जाता है, तो उसको हम कहते हैं सेरिब्रल मलेरिया, तो इवन सेरिब्रल मलेरिया भी ख़त्म हो गया।
हम्म।
So basically I just want to be saying in this matter कि आप कभी किसी को चॉकलेट देते हैं तो क्या आप अप्रूवल लेते हैं? इसका मतलब मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि ये जो हमारी डिस्कवरी है ये रियल फील्ड की डिस्कवरी है। I just want to plead and request कि ये जो कैंडी बनाकर जो कि सेफ़ है, जो बच्चों के लिए भी सेफ़ है और उतनी ही इफ़ेक्टिव भी है, फील्ड में हम दे दें और सिर्फ पहले हम ये देखें कि क्या हम इसी से मलेरिया को कंट्रोल कर सकते हैं।
और उतनी ही इफ़ेक्टिव भी है। हम्म।
मैं दूसरी बात इसमें और ऐड करना चाहूँगी कि एक और स्टडी है जो कि दूसरी कंट्री ने किया है। उन्होंने देखा कि ये जो कैंडी है, ये कैंडी आपके डेंटल प्लेक्स भी नहीं बनाती।
अच्छा।
तो आप बच्चों को हमेशा मेडिसिन, बच्चों से आप कैंडी दूर रखते हैं। मेरा भी बेटा था बचपन में, वो माँगता था टॉफ़ी, तो हमेशा चिंता है कि कहीं उसके कैविटी ना हो जाए, डेंटल कोई प्रॉब्लम ना हो।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन ये तो अपोजिट है, आप कैंडी भी दे रहे हैं, आपका कोई डेंटल नहीं है, बल्कि it will protect the dental caries and cavity उससे।
hmm.
ये मेरी स्टडी नहीं है, ये एक और स्टडी है। So I am adding on top of it. बच्चे वैसे ही पसंद करते हैं, बट ये ऐसा नहीं है कि बच्चों के ही ट्रीटमेंट के लिए है, ये सभी के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होगा, बड़ों के लिए भी।
हम्म।
बट बिकॉज हमारा कंसर्न बच्चे का इसलिए है क्योंकि जो मलेरिया से डेथ होती है वो बच्चों की होती है।
हम्म।
सो, हम चाहते हैं कि ये मेरा एक बहुत ही मतलब मैं शायद बहुत बड़े बड़े पेपर पब्लिश कर चुकी हूँ, पी एन एस में है मेरे पेपर, नेचर कम्युनिकेशन में है, and I am really the one who publishes a lot because of my student and motivation. लेकिन ये डिस्कवरी मेरी सबसे अच्छी डिस्कवरी मैं मानूँगी क्योंकि ये फील्ड पे जाएगा।
हम्म।
और बाकी तो ये है कि अब मुझे नहीं पता, I am trying, I talk to the higher authorities कि how it can go, but I am pretty much sure कि by this way if will just even drop the infection level, आपको थोड़ा इन्फेक्शन होना अच्छा है क्योंकि वो आपको इम्यून प्रोटेक्शन देगा।
हम्म।
मतलब आप पूरी तरह से ना ख़त्म करें, फिर देन सेकेंड साइकिल में आई एम प्रोटेक्टेड। अब फिर से मॉस्किटो बाइट होगा तो nobody can meaning I can not be infected much.
जी।
तो इस तरीके से uh, है। और द बेसिकली मेरा जो एम है यहाँ पे JNU में आने के बाद, जो मुझे लगता है कि बच्चों में बहुत पोटेंशियल है, जो students हैं they are really very motivated and dedicated, और उनके साथ मिलके जो हम कर सकते हैं, शायद हम आ, मैं किसी और इंस्टीट्यूट में होती तो उतना कुछ कर नहीं पाती।
तो जो लैब फैसिलिटीज़ हैं वो काफ़ी अच्छी हैं यहाँ पे।
हाँ, सो लैब फैसिलिटी के लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि देखिए हमारे पास एडवांस इंस्ट्रूमेंट रिसर्च फैसिलिटी है, पहले मैं वहाँ की डायरेक्टर भी थी। So that is a like a twenty five thirty sophisticated instruments are there, जो सभी के लिए, पूरी ऑल ओवर कंट्री के लिए भी है और हमारे लिए भी है। JNU के जो बच्चे हैं, जो students हैं, वो उसके लिए बेनिफिट हो जाते हैं क्योंकि it is just nearby. Then we are also surrounded by the good institute like N I I and I C G B. I worked in I C G B earlier, तो हम उनके साथ भी कोलेबरेट करके कर सकते हैं। Everywhere if will just demand कि हमारे पास फैसिलिटी नहीं है, बड़ी बड़ी डिस्कवरी कई बार आपके ब्रेन से होती है जहाँ पे आपका जील है तो इतना उसके लिए ब्रैग करने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरी नज़रों में।
जी।
I have also worked at I C G B I was in Institute Pasteur where the facility was too good but हो सकता है मेरा तो यहीं पे अच्छा काम हुआ ना।
हम्म।
क्योंकि जो शायद मेरे students का डेडिकेशन और जो वो मेरे साथ मिलके करे वो मुझे ज़्यादा मोटिवेट करता है और उनके साथ मिलके काम करना शायद मेरे को और यही हमारी कंट्री का प्लस पॉइंट है I feel कि हमको हार्नेस करना है students का पोटेंशियल।
जी।
तो उनको मैं मोटिवेट कर पाऊँगी तो एक शैलजा की जगह पचास शैलजा निकलेंगे ऐसा मैं सोचती
वी होप सो मैम. तो students से बात कर सकते हैं।
हाँ जी अब आप बात कर सकते।
तो आप सभी लोग मलेरिया पे ही काम कर रहे हैं? अच्छा, तो आप कहाँ कहाँ से क्या क्या बैकग्राउंड है? सारे दिल्ली से ही हैं या अलग अलग जगह से?
अलग अलग जगह से भी हैं और दिल्ली से भी हैं यहाँ पे। जैसे मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ।
अच्छा, आप कहाँ से हैं? अच्छा, आप?
मैं मध्य प्रदेश ग्वालियर से हूँ।
दिल्ली।
कोलकाता।
झारखंड।
राजस्थान।
काफ़ी डाइवर्स।
But I am from Delhi only.
UP.
UP. तो आप लोग इतनी दूर दूर से यहाँ पे आए हैं पढ़ाई के लिए और रिसेंटली चार पाँच साल हो गए होंगे शायद सभी को, दो तीन साल, तो मतलब 2015 का के बाद का बैच है।
यस यस
ठीक है। तो आप इतने अलग अलग जगह से आए हैं, आपका क्या आइडिया था JNU का, क्या वो मीट हो पा रहा है?
यस यहाँ ज़रूर लोग अलग अलग जगह से आए हैं बट जो एक मोटिव है रिलेटेड टू द साइंस वो सबका सेम है। तो यही चीज़ आई थिंक मुझे लगता है कि JNU की तरफ बढ़ावा दे रही है इस चीज़ के लिए, क्योंकि जो एक मोटिव है साइंस को लेके वो क्लियर है। Although we are from the different places, different region, different religion, but the motive is science that is common. So ये चीज़ हमें JNU की तरफ ला रही है, बिकॉज एक JNU जो एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम स्टार्टिंग से भी हमेशा न्यूज़पेपर में और कहीं भी सुनते हैं कि JNU ने ये पब्लिश किया, JNU ने ये रिसर्च में अच्छा किया, तो वो चीज़ मोटिवेट करती है। And when you have a good organization in the country then definitely उस जगह पे आप ज़रूर जाना चाहेंगे, क्योंकि आपका मोटिव यही है, एस्पिरेशन हो जाता है।
एस्पिरेशन हो जाता है।
यस।
तो ये जो रिसेंट इवेंट्स होते रहते हैं JNU जो सोशल साइंसेस की वजह से न्यूज़ में आता है, आपको लगता है कि जो आप लोग काम कर रहे हैं वो ज़्यादा बाहर नहीं आता है निकल के? कोई भी अगर बात करना चाहे।
एक नेगेटिव इम्पैक्ट तो ज़रूर पड़ता है उसका बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमारे जब मेरी भी एडमिशन हुई थी तो घर वालों को यही चिंता थी कि वहाँ पे तो ऐसे होते हैं, मतलब दंगे वंगे होते हैं।
हम्म,
पर यहाँ आके एक्चुअली मुझे फ़ील हुआ कि साइंस में मतलब इतना काम है यहाँ पे, इतना एक्सपोज़र है और इतनी अच्छी रिसर्च होती है, स्पेसिफिकली मैम के वजह से मतलब इतना मोटिवेशन फ़ील होता है हमें।
हम्म।
तो आई थिंक कि लोगों को पता चलनी चाहिए कि सिर्फ JNU का ये एंटी नेशनल वाला टैग नहीं लगना चाहिए, यहाँ पे बहुत काम है, मतलब अपने ड्रीम्स को फुलफ़िल कर सकते हैं यहाँ पे।
और किसी के पेरेंट्स ने भी बोला था?
और लाइक पेरेंट्स को ये था कि वहाँ पे तो हमेशा दंगे की ही खबर आती है न्यूज़ में। बट यहाँ आके देखा कि जितना students वहाँ एक्टिव है पॉलिटिकली, उतना वो फोकस्ड है अपने करियर की तरफ भी, और एकेडमिकली वो बहुत फोकस्ड है। और जिस तरह से वो दिन में या रात में पॉलिटिक्स के लिए करते हैं, और रात में वो लाइब्रेरी भी हमारी पूरी भरी रहती है। हमने देखा सेंट्रल लाइब्रेरी रात रात भर भरी रहती है, सीट नहीं मिलती थे।
हम्म।
जब मैंने, मेरा एमएससी भी यहीं से है, और हम लोग जब पढ़ने जाते थे लाइब्रेरी में सीट नहीं मिलती थी, तो यही लगता था कि लोग पॉलिटिकली एक्टिव तो ज़रूर है, बट वो साइंस के प्रति भी या अपने करियर में जो भी है उनका फील्ड, उसके प्रति भी वो डेडिकेटेड है उतना ही।
हम्म। अच्छा। आपकी क्या एस्पिरेशंस आप लोग भी मैम की तरह साइंटिस्ट ही बनना चाहते हैं?
हाँ, इसमें जब हम स्टार्टिंग में आते हैं यहाँ पे, जब आज मेरा पीएचडी हो गया है and only the credit goes to the ma'am, because एक साइंस में आगे परस्यू करने के लिए आपको एक गाइड और सुपरवाइज़र और एक uh, ऐसा पर्सन ज़रूर चाहिए होता है जो आपको मोटिवेट करे ऑल द टाइम एंड वो thinking they, because you are not going to finish this thing after, if you you are finishing your PhD, so thing is not going to be stop here, you have to further go and to be a scientist.
आपका तो पीएचडी हो गया लगभग।
तो एक आपको ऐसा लाइफ में uh, क्या बोलेंगे पर्सन और एक गाइड चाहिए होता है जो आपको एक्चुअली मोटिवेट करके आपको सही ट्रैक पे लाए और आगे तक विजन दिखाए। तो वो मुझे लगता है कि यहाँ पे एस सी एम में मेरे को जो मैं लैब में हूँ, डॉक्टर शैलजा सिंह की लैब में, इन्होंने वो पूरा इनपुट दिया मेरे में जो एक पीएचडी स्टूडेंट को आगे करियर तक मोटिवेट कर सकता है और एक अच्छा साइंटिस्ट बनाने के लिए जो पॉइंट्स होते हैं।
हम्म। अभी आप मलेरिया पे सब लोग काम कर रहे हैं, किसी का कोई और इंटरेस्ट है कि मैं इस पे काम करूँ यहाँ इसके बाद, ये प्रॉब्लम सॉल्व होने के बाद?
मलेरिया पे ही आगे कंटिन्यू करना है क्योंकि
मलेरिया मान लीजिए 2030 में ख़त्म हो गया, उसके बाद क्या करेंगे?
मतलब मुझे आगे इंटरेस्ट है कि जैसे मैं जिस प्रोटीन पे काम कर रही हूँ उसका डाइवर्स रोल है, तो उसको कैंसर में भी देखा गया कि काफ़ी ज़्यादा रोल है, तो इन फ्यूचर इंटरेस्ट मतलब आई कैन स्विच इफ़ मेरा इंटरेस्ट आया तो।
ओके। और?
और दूसरी चीज़ ये है कि जो मलेरिया है वो आगे परस्यू करना भी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जो डेथ रेट है one of the top three disease में वो मलेरिया का हाईएस्ट है। So per year it is around 247 million cases all over the world, right?
hmm.
And the death rate is 2 to 4 million per year. So it mean 30-40 lakh per year in every minute, uh, one person die.
Somebody is dying.
Yes. और after COVID it impact a lot because the cases which were around 212 million, it is coming around 247.
तो इसका क्या कारण है बढ़ने का?
Yes. कोविड की वजह से क्या हुआ कि बहुत सारी चीज़ें हॉल्ट पे पड़ गई। For example, if if in developing country some country is sending the uh, like net, bed, right, medicine, so it all halted during the Covid. So वो चीज़ ना पहुंचने की वजह से क्या हुआ कि मलेरिया केसेस राइज हो गए। एंड मलेरिया केसेस राइजेस होने के एक और रीज़न ये भी है कि जो टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है कंटिन्यूसली, सो टेम्परेचर जहाँ जहाँ राइज हो रहा है वहाँ वहाँ again malaria is going to be spread. तो ऐसा नहीं कह सकते हैं कि इतनी जल्दी इरेडिकेट हो जाएगा, इरेडिकेट करना मुश्किल है इस चीज़ को, बट येस कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तो मलेरिया एक बहुत अच्छा फील्ड है इस वे में, क्योंकि एक तो टॉप लिस्ट में आता है जो डेथ रेट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, आफ्टर ट्यूबरक्लोसिस और malaria, these all are like top three listed disease.
हम्म। Ma'am तो शायद कोलैबोरेट भी करते हैं मैम आप तो दूसरी लैब्स के साथ JNU में ही, टीबी पे भी शायद कुछ हुआ था डॉक्टर आनंद रंगनाथन जी के साथ।
Yes. Yeah. Yes. So Anand and me, we both work on, uh, like an infectious disease. His interest was in tuberculosis and mine is in malaria. But we found a mutual interest in terms of the mechanism. जो ट्यूबरकुलोसिस में जैसे उन, उन्होंने जो दो प्रोटीन, uh, पे काम कर रहे थे कि, uh, that was a toxin antitoxin pair, that exactly mechanism was also working for malaria infection.
ओके। hmm.
So when we talked to each other and we shared our interest on science, then I thought ki, uh, it should be tested for malaria as well. And, uh, so his part was on tuberculosis and mine was on malaria, and we published together as a me- mechanism. And then after that we, we thought of that having a proper collaboration in terms of mechanism. So he is working more on the, um, uh, novel peptide for, uh, anti-infection, uh, के लिए जो वो बनाते हैं. So then I do in on malaria, leishmaniasis, and also on the, yeah, yes.
लीशमैनिया पे भी अभी कुछ आपने काम किया था कुछ लैब में।
So leishmania में, as I said कि now we are also,
पहले तो ये बता दीजिए कि है क्या लीशमैनिया।
so leishmania आपने सुना होगा, it is a dum-dum fever या, uh, kala azar.
हम्म हम्म।
So basically it is also been caused by the parasite, uh, Leishmania donovani, वो हमारे, uh, इंडिया में प्रेवलेंट है। और इसकी वजह से दो तरीके का लिशमैनिया होता है, एक होता है स्किन में क्यूटेनियस लिशमैनियासिस जिससे लीजन्स बन जाते हैं, और एक होता है विसरल लिशमैनियासिस।
अच्छा।
आपने देखा होगा बच्चों का, अ, बेली काफ़ी बड़ा हो जाता है क्योंकि विसरल ऑर्गन्स में स्वेलिंग है, पैरासाइट का लोड ज़्यादा है, इससे भी डेथ होती है।
हम्म। हम्म।
विसरल और, अ, लिशमैनियासिस काफ़ी डेथ कॉज करता है, और जो क्यूटेनियस लिशमैनियासिस है वो सोशल, अ, स्टिग्मा है, प्रॉब्लम करता है, वो अलग बात है। सो, अ, हमने सोचा ये नेग्लेक्टेड डिजीज़ है। आपको पता होगा कि लिशमैनिया का आज तक अपने रिसर्च से कोई ड्रग नहीं आया, मतलब कि ये नेग्लेक्टेड है।
हम्म।
सो, हमारे कंट्री में नेग्लेक्टेड डिजीज़ की लिस्ट है, तो पहले मलेरिया भी नेग्लेक्टेड डिजीज़ में आता था, लेकिन हमने इतना रिसर्च किया उस पर और हमने बस कमर कस लिया कि इसको एलिमिनेट करना है, तो अभी ये मेन फोकस में आ गया। लेकिन लिशमैनियासिस अभी भी नेग्लेक्टेड डिजीज़ की लिस्ट में है।
तो किसी और चीज़ पे अगर रिसर्च करते हैं तब इसमें निकल के आया है, वरना इस पे
निकल के आया और फिर हम टेस्ट कर लेते हैं कि चलो ये मलेरिया पे भी है तो लिशमैनिया पे देख लें।
जी।
तो हमने सोचा कि क्यों ना हम इसको भी आगे बढ़ाएं। अभी लिशमैनियासिस पे रिसर्च काफ़ी कम हो गया इंडिया में, तो then we both came together, we put up a project with DST, Department of Science and Technology, and we got that uh, approval for that project and we worked for a new drug development for leishmaniasis. So यही हमारा एक नया काम आया था कि जिसमें हमने नया ड्रग निकाला है जो ग्लाइकोसाइड uh, है और वो लिशमैनिया को काफ़ी एम्फोटेरेसिन जो कि नोन ड्रग है जो कि फंगस से आया है, जो पहले एंटी फंगल था अब लिशमैनियासिस के लिए वो यूज़ हुआ है, उससे भी अच्छा इफेक्टिव है।
हम्म।
So the research was more focused on Leishmania, but we'll be continuing for next three years and we feel that we'll be able to do something out of our research for that also.
चलिए मैम, आशा करते हैं कि सक्सेसफुल हो आपका और आप ऐसे ही अच्छा काम करते रहें। आप लोग भी आगे जाके इंस्पिरेशन लें मैम से और अच्छा काम करें, JNU का नाम रोशन करें। ये तो एक लैब का है, दिखाया है जो हमने, लेकिन मैं आशा करता हूँ कि सभी लैब्स में जो साइंस लैब्स हैं उसमें ऐसा ही काम हो रहा होगा, आपको तो पता ही है।
हाँ जी हाँ, मतलब मैं ओवरऑल चार, हमारे पास चार साइंस स्कूल है JNU में, school of biotechnology, school of life science, हमारा है molecular medicine and environmental science.
जी।
उन चारों स्कूल के बारे में I can say कि they are also very much motivated, labs are working towards special cause, like for example environmental science में भी आपने देखा होगा काफ़ी अच्छे रिसर्च हो रहे हैं, और एस बी टी में बायोटेक्नोलॉजी रिलेटेड रिसर्च है, लाइफ साइंस, तो काफ़ी अच्छा मोटिवेशन है आजकल साइंस के प्रति। और मुझे लगता है कि JNU would be really one of the premier institute very soon for research, I am saying for science and technology.
Ji.
Like we rank for humanities, we rank for history, but we will, I feel that we should rank for the uh, science as well.
Research Also.
And that's what uh, I feel it, it is possible.
अच्छा, आप लोग जब बताते हैं कि JNU में पढ़ रहे हैं अपने दोस्तों से, जो जिनको आइडिया नहीं है JNU का, जो सिर्फ न्यूज़ में पढ़ते हैं, तो उनको कुछ कहना चाहेंगे कि जो जिस तरीके की वो बातें करते हैं सोशल मीडिया पे भी, अगर आप आपने डाल रखा है JNU, अरे ये तो JNU वाला है, तो वो उस उन लोगों को कुछ कहना चाहेंगे?
Geeta, yeah. Uh,
So actually we work in a collaboration no, तो one friend from mine from the IGIB, तो जब वो आए थे तो उन्होंने कहा था यहाँ तो दंगे ही होते रहते होंगे ना, आप वहाँ पे साइंस होती है नहीं होती। तो मैं बस ये कहना चाहूँगी कि दंगे बेशक अगर आपको लगता है कि वो लोग वहाँ पे अपना 24 आवर्स दे रहे हैं, तो हम यहाँ पे in the world of science we are giving 24 hours for the betterment of the world.
hmm. Ji.
So yeah तो हमें ये मतलब चीज़ें उन लोगों को बोलनी पड़ती हैं तो वो समझ पाते हैं, बट अगर जितने ज़्यादा लोगों को ये समझ आ पाए उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा।
और इनका इंटरनेशनल भी कोलैबोरेशन है, कोलैबोरेशन है, जैसे मेडिसिन फॉर मलेरिया वेंचर के साथ, स्विट्ज़रलैंड के साथ गीता का कोलैबोरेशन है मेरे साथ।
ओके। आपको ही अवार्ड मिला था शायद अभी 2018-19 में, जो आपने डाला था स्टूडेंट का।
आ, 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 वो आ, वो वो स्टूडेंट जो हैं उनको प्रेसिडेंट अवार्ड मिला था, दो स्टूडेंटों को मिला है मेरे।
ओके।
वो एक तो उनकी पीएचडी हो गई, वो चली गई, और एक उन, वो अभी यहाँ पर नहीं है।
अच्छा। तो इनका कोलेब्रेशन वो क्या एग्जैक्टली?
हाँ हाँ, सो आई थिंक वही बताएँगे।
हाँ, आप बताइए।
So this, this is MMV, which is Medicine for Malaria Venture. This is a organization from the Switzerland.
Okay.
So basically it's a non-profitable organization जो कि, uh, आपको एक नया प्लेटफॉर्म देती है। They have a open source for the, uh, drug molecules. So इनकी कोलैबोरेशन अलग-अलग स्टेट में, अलग-अलग वर्ल्ड में है। तो what they do, they, uh, distribute their drug molecules which they have synthesized to the different labs to see, uh, how it, it is going to improve the, uh, you know, uh, the, the drug discovery part in the field of malaria, because we are facing the resistance, uh, the current anti-malarial therapy which is artemisinin. So we are facing the resistance, uh, in this field. So जितनी ज़्यादा और जितनी जल्दी कोई ऐसा ड्रग मॉलिक्यूल हम उस पाइपलाइन में ले जाएं जहाँ पे हम फेसिस ट्रायल तक पहुँच पाएँ to combat the resistant part of this malaria, तो वो बहुत अच्छा होगा।
हम्म।
तो this platform basically, uh, distribute many of the drug, मतलब they continuously synthesize many of the drug molecules, various research labs in the, in the world.
They have collaboration with various research centers. Okay.
So yeah.
Great. I think uh, इतना फैंटास्टिक काम जो हो रहा है।
एक इनका थोड़ा जी सिक्स पी डी जो है उनसे भी वो मले एक्चुअली मलेरिया के एलिमिनेशन प्रोग्राम में क्या होता है कि when you are distributing the drug randomly, so depends upon the human body, like I can have an enzyme called G six P D, उसकी एक डेफिशिएंसी है और आपने वो मुझे वो ड्रग दे दिया, so I will react very differently.
कौन सा? जी। hmm. ओके। Yes.
तो हमें वो भी जानना पड़ेगा कि जो ह्यूमन को हम ड्रग दे रहे हैं वो क्या उसमें वो स्टेटस कैसा है।
हम्म।
एलिमिनेशन प्रोग्राम का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट ये है कि आपको पहले एनालाइज करना होगा मास को आपके वेलबीइंग के लिए कि आप डायबिटिक तो नहीं हो, आप ये तो नहीं हो, क्योंकि हम रैंडम ड्रग दे रहे हैं, हम सबको दे रहे हैं ड्रग।
टारगेटेड थेरेपी नहीं है।
हाँ, तो उस केस में इन्होंने glucose six phosphate dehydrogenase, doctor Nutan, doctor
इन्होंने
सो बेसिकली मैं जी सिक्स पी डेफिशिएंसी पे काम करती हूँ। What the G six P deficiency is actually, जैसे कि जो गवर्नमेंट के प्लान्स होते हैं to eradicate the malaria, so उसमें क्या होता है, प्रिकॉशनरी बेसिस पे वो पूरे मास को, uh, जैसे ड्रग है प्राइमाक्वीन, वो पूरे मास को देता है। अगर हम उस मास को एनालाइज नहीं करेंगे, बिकॉज उस मास में एक्चुअली, uh, इफेक्टेड पीपल भी हैं जो मल-, जिनको मलेरिया हो रखा है और जिनको नहीं भी हो रखा है, बट एक डेफिशिएंसी, एक एंजाइम होता है ह्यूमन बॉडी के अंदर G six P D. So, uh, molecular mechanism के बारे में मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगी अभी, बट एक्चुअली अगर जी सिक्स पी डी डेफिशिएंट जो पर्सन है वो पूरी life without any clinical symptom रह सकता है। मतलब maybe a person is a G six P D deficient, बस उसे कोई क्लिनिकल सिम्टम नहीं होगा, तो उसे खुद को नहीं पता कि मुझे कुछ प्रॉब्लम है।
हम्म।
बट अगर उसे प्राइमाक्वीन या कोई और ड्रग हो गया, जैसे कुछ और फूड्स भी होते हैं, नॉट जस्ट द प्राइमाक्वीन, कुछ फूड्स भी होते हैं जैसे फावा बीन्स हुआ, उसने वो खा लिया या ड्रग ले लिया। अब गवर्नमेंट तो अच्छे के लिए कर रही थी कि मलेरिया नहीं हो या मलेरिया इरेडिकेट हो, बट चूंकि वो इंसान जी सिक्स पी डेफिशिएंट था, उसके अंदर हीमोलाइसिस होगा and which may cause the death of a person too.
हम्म।
So it's a very important, uh, for a government और फॉर द, uh, मतलब जो इरेडिकेशन प्रोग्राम में इन्वॉल्व हैं, टू एनालाइज द पॉपुलेशन कि उस, उनके अंदर जी सिक्स पी डी डेफिशिएंट कोई तो नहीं है। And, uh, the most important about this disease is कि ना तो इसका क्योर के लिए कुछ अभी तक कुछ मॉलिक्यूल है या कुछ ड्रग है, और ना ही इसको डायग्नोस करने के लिए एक प्रॉपर, uh, uh, मैकेनिज्म है अभी।
हम्म।
So it's a very under studied area. So one of our project is focusing on to, uh, develop a ki-, diagnostic kit for the G six P D deficient pe-, uh, pe-, people. And, uh, one of our project is, uh, uh, focusing on to, uh, develop a drug molecule if we can increase the activity of a G six P D deficiency, uh, G six P D enzyme.
तो इसमें कितना काम बचा है अभी, कितना काम हो चुका है?
Uh, in our lab?
हाँ जी, इसी टॉपिक पे।
Uh, हाँ, मतलब कि हम लोग अभी actually, uh, we are working on, uh, uh, maybe 50-60% work we have already done. So in terms of developing the kit also, and in terms of the, uh, developing a cure too. So, uh, maybe in, uh, next 2-3 years we will be able to, uh, like, uh, uh, put something into this field too, maybe.
Well, hope for the best.
Thank you so much.
एक वैक्सीन वाला एरिया है।
जी,
So as we all know कि मलेरिया की कोई एफिकेशियस अक्षय या and I am in fourth year PhD.
आपका नाम क्या है? अक्षय।
So हमको पता है कि मलेरिया की कोई इफेक्टिव वैक्सीन नहीं है। अभी एक वैक्सीन आई है बट उसकी भी एफिकेसी बहुत लो है, 75%। सो मैं I am working on a protein which is a C two domain containing protein.
हम्म।
हम इसको पहली बार करेक्टराइज कर रहे हैं मलेरिया में। एंड uh, जब हमने देखा कि जब हम इसकी एंटीबॉडी डालते हैं पैरासाइट में तो वो पैरासाइट के इन्वेजन को ब्लॉक करती है और बहुत अच्छे से ब्लॉक करती है, विच इज़ 80-90%।
सो हम इस स्टडी को अभी पब्लिश भी करना चाह रहे हैं। So we can call it as a vaccine candidate and it can help the मतलब in future as a vaccine candidate.
तो कितने साल में हो सकता है वहाँ तक पहुँच सकते हैं हम स्टेज पे? कि वैक्सीन मतलब सबको लगने का मास वैक्सीन का प्रोग्राम हम चला सकें दो साल तीन साल।
अगर वो तो बहुत लॉन्ग प्रोसीजर है, बहुत क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं, बहुत ज़्यादा उसको वैलिडेट किया जाता है मल्टीपल, पहले माइस मॉडल में, देन उस प्राइमेट मॉडल में, देन ह्यूमन मॉडल में। बट हम फर्स्ट स्टेप ले रहे हैं प्रपोज करने का, that's also a big thing I guess.
या या वंडरफुल। मैम बहुत अच्छा लगा सबसे बात करके एंड uh, मुझे लगता है कि इन सबसे अलग से uh, होगा कि कुछ चार पाँच साल में ये लोग ऐसा काम करेंगे कि हम इनको इंडिविजुअली इंटरव्यू करेंगे।
बिल्कुल।
uh, तो आप ऐसा ही काम करते रहें। Wish you the best. Thank you ma'am, thank you for talking to us.
Thank you very much, very nice, thanks.
और होप uh, करते हैं कि JNU का जो ये इमेज है, जो अच्छा काम हो रहा है, वो भी बाहर लोगों तक जाए, थोड़ा परसेप्शन चेंज हो।
हाँ, ये बहुत ज़रूरी भी है।
हाँ, क्योंकि काफ़ी जो शोर शराबा है वही बाहर जाता है। आ, मीडिया भी कोई आता नहीं यहाँ पे बात करने के लिए कि क्या आप काम कर रहे हैं। जो थोड़ी बहुत डिस्कवरी होती है मैम, वो शायद प्रेस रिलीज़ में ही उन्हीं को कन्वर्ट कर देते हैं आर्टिकल्स में।
खैर JNU की इमेज को लेकर तो ऐसा है कि अ, मतलब ऐसा लोगों को बाहर लगता है, मुझे नहीं पता कि क्यों सिर्फ नेगेटिव चीज़ों को ही प्रोजेक्ट किया जाता है। बट मैं बेसिकली शिव नादर यूनिवर्सिटी से हूँ, मैम के साथ कोलेबोरेशन प्रोजेक्ट में हूँ। तो मैं जब से यहाँ पर आया हूँ, इवन हमारी यूनिवर्सिटी में भी सारी फैसिलिटीज़ थे, बट यहाँ पर आने के बाद मुझे पता चला कि ठीक है कि हम ज़्यादा काम कैसे कर सकते हैं, एक अच्छा डायरेक्शन कैसे मिलता है, यहाँ की साइंटिफिक फ्रेटर्निटी, उनका माइंडसेट, वो सब कुछ इतना अच्छा है। नॉट even the scientific fraternity,
तो वर्क एथिक भी काफ़ी अलग है।
वर्क एथिक्स भी अलग हैं, क्योंकि लोग अपने आप में इतना मोटिवेटेड है कि वो खुद से ही काम करने आना चाहते हैं। लाइक ऐसा नहीं है कि कोई डे हॉलीडे है या कोई जाना नहीं चाहता, बट लोग खुद से इतना मोटिवेटेड है कि वो आगे से आगे बढ़ के काम करना चाहते हैं। I think this will in long term will benefit the country <laughs> and I think these kind of positive things should be projected.
Definitely.
Moreover, actually basically जो मुझे लगता है, वाई ओनली पॉलिटिकल थिंग्स और या ये जो दंगे वगैरह है ये ही क्यों बाहर आ रहे हैं, इसका एक मेजर रीज़न ये भी हो सकता है कि साइंस एंड टेक के students ना मतलब मीडिया ओरिएंटेड नहीं होते हैं, वो थोड़ा सा बेंच वर्क या they use to stay away from these kind of things. Maybe शायद ये भी एक रीज़न है कि uh, जो हमारे इंस्टीट्यूट uh, में जो पॉजिटिव चीज़ें हैं वो बाहर नहीं आ पा रही हैं। और बट uh, इनका आना बहुत ज़रूरी है बिकॉज uh, uh, जब हम कहीं, इनफैक्ट हम, हमारे खुद के फील्ड में जब हम कहीं बाहर बात करते हैं अपने दोस्तों से या uh, किसी और अच्छे इंस्टीट्यूट के कैंडिडेट से, so they do not want to apply in the JNU.
क्यों नहीं करना चाहते हैं? Because recently I came across one of my friend who was like applying for the post doc I am also post doc here so मैंने बोला यार JNU के एक्स वाई जेड लैब में डालो।
हम्म। हम्म।
नहीं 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 द आंसर वाज नहीं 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 यार यहाँ पे दंगे बहुत होते हैं। तो आई वाज लाइक नहीं नहीं you you come here and I मैं तुम्हें घुमाती हूँ JNU.
हम्म।
सो दो तीन दिन तक खूब घुमाया and the person was like यार the image is really bad I mean wrong actually मैंने कहा या ऑफ कोर्स तो this is the thing because maybe शायद साइंस एंड टेक के students बाहर मतलब मीडिया से थोड़ा दूर रहते हैं। This could be a reason why the positive image of J, JNU is not highlighting. It's not that कि पॉजिटिव चीज़ें हो नहीं रही हैं, इट्स जस्ट दैट कि वो हाईलाइट नहीं हो रही हैं।
हम्म। अभी हम वही बात कर रहे थे बाहर, सोशल साइंसेस के एक स्टूडेंट रहे हैं यहाँ पे काफ़ी सालों से, तो यही बता रहे थे कि ऐसा सिचुएशन हो गया है कि आप लोग नेता बनने यहाँ पे आ रहे हैं, तो आप लोगों को तो नेता नहीं बनना है, आप लोगों को तो काम करना है, इसलिए आपको मीडिया से ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं है और मीडिया वही कवर करता है, तो ये एक प्रॉब्लमेटिक एस्पेक्ट है। बट हमारी एक छोटी सी कोशिश थी ये कि इससे कुछ हो तो बेहतर होगा।
और आई थिंक परसेप्शन भी चेंज होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आप जिनसे बात कर रहे थे या सारे मेरे स्टूडेंट, इनके पास बहुत ऑप्शन थे, ऐसा नहीं है, they are all really brilliant student, good academic record, all of are having fellowships, so they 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 can go anywhere, but then they have chosen this place, so that means we have some positivity around, otherwise how it is possible.
जी। true. yes.
तो जैसे कि नूतन है, वो she is the topper of C S I R, जो एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, इंडिया लेवल की सेकंड रैंकर हैं।
हम्म।
पोस्ट डॉक वो कहीं भी कर सकते थे, but she has chosen this place. Akshay हैं, राज हैं, गीता हैं, they are already D U से, साक्षी, ये जो हम मेरे सारे स्टूडेंट हैं, इनके पास बहुत ऑप्शंस थे, लेकिन ऑप्शन होने के बावजूद भी अच्छे इंस्टीट्यूट के ऑप्शन होते हुए भी इन्होंने यूनिवर्सिटी को चुना, क्योंकि रिसर्च ओरिएंटेड है। आप सोच सकते हैं कि क्यों नहीं एन आई आई गए, क्यों नहीं आई सी जी बी गए, तो कई लोगों, कई किन्हीं किन्हीं बच्चों को तो वहाँ भी ऑफ़र मिला, but then they have chosen here, क्योंकि शायद उनको लगता है कि यहाँ पर वो ज़्यादा फ्रीडम से फोकस होके भी रिसर्च कर सकते हैं और फैसिलिटी उतनी ही है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि कैंपस भी अच्छा है,
कैंपस भी काफ़ी अच्छा है,
कैंपस लाइफ बहुत अच्छी है।
कैंपस लाइफ अच्छी है।
थोड़ा टेम्परेचर का भी फ़र्क है मैम बाहर से, है ना?
यहाँ पे डाउन रहता है एक दो डिग्री टेम्परेचर।
हाँ, एक दो डिग्री डाउन रहता है और they are then in their own world.
हाँ फ़र्क है।
Scientist को यही होना चाहिए, they are just in their own world, thinking, working, such a happiness around, it's just just do it.
चलो बहुत कमेंट्स आने वाले हैं JNU एजेंट के। Thank you ma'am, thank you everyone.
तो हमारा JNU का टूर कंप्लीट हो चुका है। प्रियंक भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका घुमाने के लिए JNU में अच्छे लोगों से बात कराने के लिए। तो अभी आपका क्या कंक्लूजन है? आ, क्या हमारा जो ऑब्जेक्टिव था मुझे तो लगता है कि सफल हुआ लेकिन आपको क्या लगता है क्या आपका भी साइंस डिपार्टमेंट में आप कह रहे थे पहली बार आए हैं आप इस इसमें S S C M M molecular medicine वाले में तो टोटल क्या सोचते हैं?
एक्चुअली साइंस डिपार्टमेंट में जब भी जाता हूँ मुझे अपने पूर्व जन्म की याद आ जाती है, क्योंकि पहले मैंने भी साइंस और इंजीनियरिंग की पढ़ाई की थी। बट uh, मैं यहाँ आया था JNU में uh, कुछ विचारों को लेके, और मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जैसे मतलब यहाँ पे मैंने काफ़ी समय बिता लिया है, काफ़ी अपने जैसे लोग मिले हैं यहाँ पे। तो जैसे आज आपका संवाद हुआ काफ़ी लोगों से और काफ़ी डिफरेंट लोग थे, इससे मतलब मेरे दिमाग में तो वही आइडिया उभरता है जिसको लेके मैं आया था कि कोई अगर यूनिवर्सिटी है तो यूनिवर्सिटी को किस तरीके से सोचना चाहिए कि उसका मतलब प्लेस क्या है सोसाइटी में, यूनिवर्सिटी किस काम के लिए बनी है। पहला तो हमें ये देखना चाहिए कि यूनिवर्सिटी के अंदर, जैसा आपने महसूस किया होगा आज, डाइवर्सिटी है बहुत ज़्यादा। ये डाइवर्सिटी फिज़िकल है, कल्चरल है, इंटेलेक्चुअल है, इवन मतलब डिसिप्लिन वाली डाइवर्सिटी है कि साइंस वाले लोग भी साथ में हैं और सोशल साइंस भी यहीं पे है। तो university as a place of diversity जिसके अंदर नए तरह के डायलॉग इमर्ज कर सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके बाद यूनिवर्सिटी में स्पेशली एक आइडिएशनल रोल जो है, ये मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है। और मुझे आज के ये जो संवाद हुआ हमारा इतने लोगों से, मुझे ये दोबारा से मतलब उभर के मेरे दिमाग में आया कि यहाँ पे काफ़ी लोग ऐसे हैं जिनसे हम मिले, वो यहाँ पे कुछ मतलब दंगा फसाद करने नहीं आए थे। They came here because they were animated and motivated by a set of ideas and they came here to seek resolution. तो कोई भी अगर एक गतिशील समाज है, जड़ नहीं हुआ है अभी, उसके अंदर मतलब क्रिया शक्ति है, इच्छा शक्ति है, उसके अंदर नेचुरली नए आइडियाज़ आते हैं, पुराने आइडियाज़ आते हैं और हलचल होती है कुछ। वो हलचल कहाँ रिजॉल्व होगी? हमारे यहाँ नेचुरली ऐसा देखने को मिलता है, काफ़ी लोग ऐसा समझते हैं कि राजनीति ऐसा क्षेत्र है जहाँ पे सारा जो रिजोल्यूशन सीख किया जाता है कि सब तरह के जो मतलब डिबेट्स हैं वो सब पॉलिटिक्स में फुलफिल होंगे। बट पॉलिटिक्स एक्चुअली सुपरफिशियल है एक लेवल पे। पॉलिटिक्स में डेप्थ की कमी है, क्योंकि जो राजनेता है उसका जो मोटिवेशन है वो सेम नहीं है जैसा एकेडमिया में होता है। एकेडमिया में आप अपने आइडिया को एक मतलब एक चरम सीमा तक ले जा सकते हैं, उसकी पूरी पॉसिबिलिटी जो है वो खोल सकते हैं, अच्छे से खोल के सर्जिकल एनालिसिस कर सकते हैं। तो इसके लिए एकेडमिया बहुत ज़रूरी है कि डिफरेंट आइडियाज़ साथ में आएँ and people who are moved by those ideas they come together, they think about them together and they try to seek resolutions. अब इंडिया मतलब हम सभी लोग जानते हैं कि बहुत ट्रांसफॉर्मेटिव पीरियड में है।
तो इस तरह के ट्रांसफॉर्मेटिव पीरियड में एकेडमिया का रोल क्या हो, ये एक क्वेश्चन बहुत बड़ा है, इसके बारे में कम लोग सोचते हैं। बट जैसे आज का ये जो संवाद हुआ, मुझे लगता है ये बहुत अच्छा इस तरीके से है कि it can be an invitation to think about our universities, our higher education और even social science, to think about all of these things in a very new and creative way. तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि जैसे आप आए तो आपने ये स्पेस को मतलब नए तरीके से महसूस किया होगा, नए लोगों से बातचीत की। तो all of this is like an invitation to think in new ways about all of these things. जैसा हमारी एक बातचीत में उभर के आया भी था कि सोशल साइंस का क्या रोल रहेगा, यूनिवर्सिटी का क्या रोल रहेगा इंडिया के लिए, तो इसका इसका इंडिया के लिए यही रोल रहेगा कि बहुत सारे नए आइडियाज़ प्रोड्यूस हों और नए आइडियाज़ प्रोड्यूस हों और जो पुराने आइडियाज़ हैं उनका रिजोल्यूशन सीखो। बहुत सारी प्रॉब्लम्स मतलब ऐसे ही सुलझाई जा सकती हैं। वो पॉलिटिक्स का एक इनेबलिंग रोल हो सकता है, बट अल्टीमेटली एक रोल जो अकेडमिया का है उसको भूलना नहीं चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है उसके लिए दोनों तरफ से प्रयास होना चाहिए, समाज को कोशिश करनी चाहिए रीच आउट करने की, और यूनिवर्सिटीज़ जो ये खुद स्पेसेस हैं, जो भी आइलैंड्स बने हुए हैं, द्वीप बने हुए हैं, उनको भी रीच आउट करने की कोशिश करनी चाहिए। वो जो ब्रिजिंग एक्टिविटी है बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो शायद इसी तरीके से हो सकती है जैसा आज आपने किया है। आप यहाँ आए हैं, आपने कुछ नई बातें की हैं, नई बातें सुनी हैं। मुझे लगता है इसी तरीके से ये संवाद की श्रृंखला जो है, इन्हीं श्रृंखलाओं से ये बात आगे जा पाएगी।
आशा तो यही है कि जो रेजोल्यूशन है वो हों अकेडमिया के थ्रू और एक वाइब्रेंट स्पेस क्रिएट हो। JNU में भी काफ़ी लोगों का परसेप्शन जो रहा है वो भी थोड़ा आशा करते हैं कि बदलेगा कि यहाँ पे भी अच्छा काम हो रहा है, सिर्फ लड़ाइयाँ नहीं होती हैं, काफ़ी अच्छे लोग हैं जो काम करते रहते हैं। तो जो भी JNU से है उसको आप ऐसे दरकिनार ना करें कि ये JNU से है, ये JNU वाला है, तो शायद अच्छा रहेगा। उसको समझने की कोशिश करें, उसका पर्सपेक्टिव समझने की कोशिश करेंगे तो काफ़ी अच्छे लोगों से आपको भी मिलने का मौका मिलेगा। और यही एक हमारा भी प्रयास था कि दूसरी जो साइड है JNU की, The Good साइड, वो भी लोगों के सामने आए। तो बताइएगा कैसा प्रयास हमारा सफल हुआ या नहीं, वो तो लोग बताएंगे कमेंट्स में। तो आशा करते हैं कि आप ऐसे ही Vaad को देखते रहें। ये एक नया प्रयास था, दूसरे तरीके का संवाद था, स्टूडियो से बाहर निकल के ग्राउंड पे जाके लोगों से बात करना, छात्रों से, टीचर से, प्रोफेसर से, और उनके students कितना अच्छा काम कर रहे हैं। मेरे को बहुत अच्छा लगा साइंस डिपार्टमेंट में जो काम हो रहा है। प्रोफेसर आनंद रंगनाथन जी ने डॉक्टर शैलजा जो बहुत ब्रिलियंट साइंटिस्ट हैं उनके काम के उन उनसे कनेक्ट करवाया। प्रोफेसर आनंद अभी है नहीं यहाँ पे, वरना हम उनसे भी बात करते, उनकी लैब में भी जाते, उनसे भी समझने का प्रयास करते कि वो टीबी पे कितना अच्छा रिसर्च कर रहे हैं। और ऐसे ही बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं जो ऐसा काम कर रहे हैं। सोशल साइंसेज में भी अच्छे प्रोफेसर्स हैं, जिनसे हम आज मिल नहीं पाए क्योंकि आज संडे भी है। लेकिन ये पहला ही संवाद है, ऐसा होता रहेगा, किसी और यूनिवर्सिटी में भी जाने का प्रयास करेंगे। जो यूथ है आज का, उसका एस्पिरेशन क्या है, वो भी एक समझना ज़रूरी है क्योंकि ऐसा कोई प्लेटफॉर्म है नहीं जहाँ पे यूथ की ज़्यादा एस्पिरेशंस जो कोई पूछ रहा हो। तो ऐसा आशा है कि जो नेता हैं या पॉलिटिक्स में जो लोग हैं वो भी इस इस एस्पेक्ट को समझे, क्योंकि डेमोग्राफिक डिविडेंड तो ठीक है तो आपकी वोट्स के लिए भी अच्छा है कि आप उनको समझें कि लोग क्या चाहते हैं, अगली जनरेशन जो है वो कैसे सोचती है। तो सबके लिए फ़ायदा होगा अगर हम ये देखने का प्रयास कर सकें तो। चलिए तो हम ऐसे ही श्रृंखला जारी रखेंगे। अगला तो स्टूडियो में ही करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद प्रियंक भाई। Thank you.
Thank you.
Okay.